Hello and welcome to let's crack UPSC CSE. In fact हम लोग बात कर रहे हैं the largest YouTube platform for UPSC civil service preparation Unacademy के प्लेटफॉर्म के ऊपर से ही। मेरा नाम Pratik Nayak है और जैसे कि हम लोग बहुत लंबे दिनों के बाद मिल रहे हैं, मुझे पता है आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स की क्वेरीज हुआ कर रही थी कि सर हम लोग कैसे शुरू करेंगे, सर हम लोग किस तरह से चलेंगे। Don't worry about that, I am once again back on the let's crack UPSC CSE Unacademy Studios channel के ऊपर और मैं आज का सेशन आपके लिए एक स्पेशल सेशन के रूप में लेके आया हूँ to discuss about ancient India. ये Ancient India का बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जो मैं आज के सेशन के अंदर आपको कराने वाला हूँ, जहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे how to deal ancient India in an overview. तो ये सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। जो जो स्टूडेंट्स जिन लोग को थोड़ा बहुत भी डाउट हो रहा है कि सर हमको Ancient India में समझ में नहीं आ रहा है, तो उनको कहूँगा कि you please watch this session, आपको बिल्कुल एकदम क्लियर कट क्लैरिटी आ जाएगी विथ इंक्लूडिंग फैक्चुअल एनालिसिस। जिन जिन लोगों को मेरे बारे में थोड़ा बहुत नहीं पता है उनको बता देता हूँ कि I been teaching on the offline and online platform since last six years, used to work with the state services and अभी unacademy की let's crack UPSC CSE channel के साथ जुड़ा हुआ हूँ, जहाँ पे मैं आप लोग के साथ हिस्ट्री पढ़ा रहा हूँ। मैं Unacademy Plus के ऊपर भी इनफैक्ट अगर आप देखेगा तो मैं पढ़ा रहा हूँ और Unacademy Plus का प्लेटफॉर्म जो है वो बहुत ही सिग्निफिकेंट है क्योंकि यहाँ पे मैं Ancient Indian history का कोर्स लॉन्च कर रहा हूँ। Very important, very significant. This course uh, mainly uh, deals uh, with the ancient Indian history. It's a very comprehensive course. बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट था कि सर हम लोग कैसे डील करेंगे Ancient India में। मिनिमम uh, अगर आप देखेगा तो सेवन टू टेन क्वेश्चंस यहाँ से Ancient India से आते हैं। This will also include the topic in and around art and culture as well, क्योंकि आर्ट एंड कल्चर इसी का ही एक सब पार्ट के रूप में हम लोग थोड़ा बहुत गिन सकते हैं, तो उसको भी मैं इसके अंदर डील करने वाला हूँ। तो जो जो स्टूडेंट्स जिनको थोड़ा बहुत डाउट लग रहा है कि सर हमको समझ में नहीं आ रहा है, तो आई विल सजेस्ट कि you please join this course. This course will be live on 28 January 2020। आपको Unacademy Plus के ऊपर एडवांटेज ये रहता है कि आपको लाइव क्लासेस मिलते हैं। लाइव क्लासेस के साथ साथ अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो आपको दूसरा एडवांटेज इसके अंदर से ये मिलता है कि आपको डाउट क्लियरिंग सेशंस भी मिल जाते हैं। डाउट क्लियरिंग सेशंस के साथ साथ साइमल्टेनियसली अगर आप देखिएगा तो आपको एक रेगुलर टेस्ट सीरीज मिल जाती है। और दूसरा इम्पोर्टेंस आपको Unacademy Plus के ऊपर यही मिलेगा कि आपको ऑल एजुकेटर्स के क्लासेस का एक्सेस मिलेगा। ऑल एजुकेटर्स का मतलब ये होता है कि Unacademy Plus के ऊपर आज की तारीख में देर आर 80 प्लस एजुकेटर्स जो अपने डेली क्लासेस ले रहे हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको सिर्फ मेरे लेक्चर्स अटेंड करने हैं ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप मेरे लेक्चर्स के अलावा you can also attend the classes of other educators. उनके हर एक सब्जेक्ट्स, जितने भी सब्जेक्ट्स अवेलेबल है उन सबको आप डील कर सकते हो। तो you can imagine कि एक कंप्लीट पैकेज है जो आपको घर पे बैठे बैठे हाई क्वालिटी टीचिंग आपको अवेलेबल करा रहा है। और जो भी स्टूडेंट्स जिनको थोड़ा बहुत भी थोड़ा डाउट लग रहा है उनको मैं कहूँगा कि आप प्लस के प्लेटफॉर्म के ऊपर जुड़िए। I will not disappoint you. अभी फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ फीस है Unacademy Plus के ऊपर, जो वन ईयर की Subscription पैकेज के साथ आपको इंक्लूड की जाती है। ऑल सब्जेक्ट्स मैं कहूँगा लाइव क्लासेस होते हैं हिंदी इंग्लिश के अंदर, मल्टीपल आपको टीचर्स मिल जाएंगे, एजुकेटर्स मिल जाएंगे। वन ईयर की फीस ऐसे फोर्टी थाउजेंड है, बट आप अगर मेरा कोड यूज़ करिएगा तो फीस आपकी टेन परसेंट डिस्काउंट के साथ कंप्लीट होगी and the fees will be reduce to thirty six thousand rupees. छत्तीस हज़ार रुपया फीस हो जाएगी। तो जिनको भी थोड़ा बहुत वो जो है कि सर कुछ रेफरल कोड जैसा है तो मेरा कोड हमेशा यूज़ करिएगा। जो जो स्टूडेंट्स 2022 के आसपास तैयारी कर रहे हैं, जिन लोग को टारगेट है 2021 का, 2022 का, उनको मैं कहूँगा मिनिमम टू इयर्स का Subscription लीजिए। जो लोग अभी हाई स्कूल के अंदर या अभी जस्ट कॉलेज के अंदर आए हैं या जॉब के साथ तैयारी करना हो तो उनके लिए तो यही सजेस्टफुल रहेगा कि आप टू इयर्स के कोर्स को जुड़िए, क्योंकि टू इयर्स के अंदर एडवांटेज ये रहता है कि आप अपना फाउंडेशन फर्स्ट ईयर में क्लियर करते हो और फाउंडेशन के बाद सेकेंड ईयर तक आते आते आप एडवांस लेवल तक चले जाते हो। ठीक है, तो ये आपको अच्छी तैयारी और अच्छी घर पे बैठे बैठे क्वालिटी एजुकेशन वहाँ पे अवेलेबल कराएगा। ठीक है, तो टू इयर्स ऐसे तो फीस उसकी सिक्सटी फोर थाउजेंड है, but even if you use my code PNLIVE in this session, अगर आप यहाँ पे PNLIVE को यूज़ कर रहे हो तो आपको जो फीस है वो कम हो जाएगी and the fees will be reduce to fifty seven thousand six hundred. ठीक है, तो it's up to you, हमेशा यूज़ करिएगा। PNLIVE referral code है। मेरा कोर्स शुरू हो रहा है ट्वेंटी एट्थ जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी के दिन, 2020 के दिन मैं आप लोग के साथ जुड़ रहा हूँ और डेफिनेटली बहुत हम लोग साथ में मिलके करेंगे UPSC सिविल सर्विसेज को क्रैक कैसे करना है। आप ऐप स्टोर के ऊपर भी जा सकते हो, ऐप स्टोर के ऊपर जाके, प्ले स्टोर के ऊपर जाके उसके बाद डाउनलोड कीजिए एप्लीकेशन को। मिनिमम ट्वेल्व मंथ का लीजिएगा, Subscription के ऊपर क्लिक करिएगा और उसके बाद मेनली आपका जो गोल है, the goal should be UPSC CSE। ठीक है, तो आपका गोल अगर आपने जैसे केपीएससी डाल दिया या एमपीएससी डाल दिया तो फिर उसमें ऐसा होगा कि आपको फिर उसका Subscription मिल जाएगा, तो यूपीएससी के क्लासेस आप अटेंड नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो अगर आप मेरे ही क्लासेस के लिए आ रहे हो तो या कोई और एजुकेटर के लिए भी आ रहे हो तो आपका गोल क्लियर होना चाहिए, वो यूपीएससी है। PNLIVE is the code, my code is PNLIVE, forty thousand rupees and आपको थर्टी सिक्स थाउजेंड में कंप्लीट हो जाएगा अगर आपने रेफरल कोड को यूज़ किया। खैर, हम लोग आज से शुरू कर रहे हैं Ancient India का ओवरव्यू।
Ancient India का ओवरव्यू लेने का मतलब ये होता है कि मैं आपको खाली यही समझाऊंगा Ancient India thematic वे में। बहुत ही लॉन्ग क्लास होने वाला है, it will be a quite long class और class will be very long and lengthy. तो हमेशा थोड़ा बहुत हम लोग साथ में मिलकर करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि Ancient India कैसे शुरू हुआ। अब देखिए Ancient India को कैसे पढ़ा जा सकता है। हिस्ट्री को सबसे पहले पढ़ेंगे सोर्सेज के द्वारा, ठीक है। तो Ancient India को सोर्सेज पढ़ने के लिए मेनली uh, अगर आप देखिए तो हिस्ट्री को uh, हमने दो सोर्सेज के ऊपर डिवाइड किया है। कुछ सोर्सेज को हमने कहा है कि this sources are known as literary sources. Literary sources का मतलब क्या है कि कुछ लिखा गया है, and there are other sources which are known as mainly अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो वो सोर्सेज को हम लोग क्या कहते हैं, आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज। क्या कहते हैं, आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज। ये दोनों सोर्सेज ऐसे हैं जिसके आधार के ऊपर हम पूरा का पूरा हिस्ट्री को टीच या हम लोग समझ सकते हैं, ठीक है। अब इंपॉर्टेंस क्या है, what is the significance of literary and archaeological sources, उसको थोड़ा बहुत समझा देता हूँ। हिस्ट्री को Ancient India के अंदर समझने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि जहाँ से सोर्सेस मिलने शुरू हुए हैं, जहाँ से सोर्सेस मिलने शुरू हुए हैं वहाँ से ही हिस्ट्री का शुरुआत हुआ। आज की तारीख में हम लोग जो एरा के अंदर जी रहे हैं, जिसे हम लोग कहते हैं जनवरी 2020, तो it's a very long time, हाँ it's a very long time, ठीक है। तो ये लॉन्ग टाइम को हिस्टोरियंस ने क्लासीफाई करने के लिए क्लासीफाई करने के लिए दो फेज के अंदर डिवाइड कर दिया। उन्होंने कहा कि भाई जीसस क्राइस्ट जब आ गए, जीसस क्राइस्ट जब आ गए तो उनके पहले का जो टाइम है, उनके पहले का जो टाइम है उसे बिफोर कॉमन एरा कहा जाएगा, और जीसस क्राइस्ट के बाद वाला जो टाइम है उसे हम लोग क्या कहेंगे, कॉमन एरा, ठीक है। ये बिफोर कॉमन एरा से ही हमको सोर्सेज मिलने शुरू हो गए थे, और सबसे अर्लीस्ट सोर्सेज जो मैनकाइंड के या मैं कहूँगा कि ह्यूमन रेस के ओरिजिन के जो सोर्सेज मिले, ह्यूमन रेस के ओरिजिन के जो सोर्सेज मिले हैं वो पत्थर के रूप में मिले थे। और वो पत्थर का जब हमने टेक्निकली, आपने एक टेक्निक देखा होगा, कार्बन डेटिंग टेक्निक उसे हम लोग कहते हैं, इन सब चीज़ों का उपयोग जब करना शुरू किया तो over a period of time वो एज को स्टोन एज कहा गया, ठीक है। तो स्टोन एज से धीरे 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 हम लोग जैसे जैसे आगे चले गए इतिहास के अंदर, वैसे वैसे हमको बहुत सारे इवेंट्स देखने को मिलते रहे, and based on that events and historical understanding हमारा हिस्ट्री का डेवलपमेंट होता रहा, ठीक है। तो याद रखेगा कि आपको दो प्रकार के सोर्सेज मिलते हैं, एक तो आर्कियोलॉजी और दूसरा कौन सा है, लिटरेचर सोर्सेज। और इन दोनों को हम लोग हिस्ट्री के अंदर एक स्टडी ऑफ इवेंट्स के रूप में देखते हैं, but we only study those events जहाँ पे चेंज आया होता है। हम लोग खाली उन्हीं इवेंट्स को पढ़ते हैं जहाँ पे परिवर्तन आया होता है, ठीक है। और मेनली कोई भी हिस्ट्री का जो क्वेश्चन अगर आपका थीमेटिक लाइन में देखोगे तो आपको सोसाइटी के रिलेटेड बहुत पूछेगा। जैसे अशोक के दौरान आपको पूछ सकता है कि स्लेवरी सिस्टम हुआ करती थी कि नहीं हुआ करती थी, समझे कि नहीं समझे। उसी तौर के ऊपर आपको पूछ सकता है कि गुप्ता के दौरान स्लेवरी सिस्टम हुआ करती थी कि नहीं हुआ करती थी, ठीक है। स्लेवरी सिस्टम में कोई लिटरेचर के अंदर किसी ने उसका मेंशन किया है कि नहीं किया है, ठीक है। तो आपको दोनों प्रकार की चीजें पूछ सकती है। अब थोड़ा बहुत डिटेल में चलते हैं और समझते हैं आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज क्या होते हैं। What do you mean by the word archaeological sources, ठीक है। अब देखिए आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज क्या सोर्सेज होते हैं, आप समझने की कोशिश करो। आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज वो सोर्सेज होते हैं जहाँ पे आपको कोई फिजिकल एविडेंस मिल रहा है। फिजिकल एविडेंस का मतलब ये होता है कि आप उसको टच कर सकते हो, उसको फील कर सकते हो। गेटिंग my point? तो जब हम लोग आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज की बात करते हैं, जब हम लोग आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज की बात करते हैं तो हमको पता होना चाहिए, हमको पता होना चाहिए कि आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज में क्या-क्या चीजें इंक्लूड की जाती है, ठीक है। अब आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज में क्या-क्या चीजें इंक्लूड की जाती है आप समझने की कोशिश करो। तो सबसे पहले आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज में आते हैं कॉइन्स। कॉइन्स की सोने के सिक्के। अब देखिए कॉइन्स Ancient India में बहुत सारे किंग्स ने इशू किए थे, ठीक है। तो जो जो स्टडी ऑफ कॉइन्स है, याद रखेगा, जो स्टडी ऑफ कॉइन्स है वो सब्जेक्ट को हम लोग कहते हैं न्यूमिस्मैटिक्स। क्या कहते हैं? न्यूमिस्मैटिक्स, ठीक है। तो ये जो कॉइन्स है उससे हमको तीन चार चीजें पता चलती है। एक तो मेटल से हमको पता चलती है कि राजा कितना पावरफुल था और राजा के पास कौन से प्रकार के कॉइन्स हुआ करते थे। उससे हमको ये भी समझ में आता है कि राजा की जो जो क्षमता थी वो कैसी हुआ करती थी। दूसरा mainly silver, metal, copper, alloys, ये सब अलग-अलग प्रकार के कॉइन्स के द्वारा हम लोग समझ सकते हैं कि आपका जो पूरा का पूरा डेवलपमेंट हुआ है, जो पूरा का पूरा डेवलपमेंट हुआ है हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव के आधार के ऊपर, तो हम लोग उसको यहाँ पे कहीं ना कहीं जुड़ सकते हैं कि जो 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 अंडरस्टैंडिंग है हिस्ट्री का वो कैसे चला होगा, ठीक है। तो you should know कि जब हम लोग स्टडी ऑफ कॉइन्स करते हैं, जब हम लोग स्टडी ऑफ कॉइन्स करते हैं तो हमको एक तो मेटल्स की क्वालिटी पता चलती है, एक तो पहले, दूसरा जो कॉइन्स है वो कॉइन्स का स्प्रेड कितना हुआ था उससे भी हम लोग हिस्ट्री समझ सकते हैं। कॉइन्स का स्प्रेड होने का मतलब क्या होता है कि जो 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 कॉइन्स कौन से एरिया में कितनी मैं कहूँगा ज्योग्राफिकल रीच रखते हैं, ठीक है। ज्योग्राफिकल रीच का मतलब क्या होगा कि से फॉर एग्जांपल ये आपका इंडिया है, this is India in fact, ठीक है हमारा, और एक एक गोल्ड कॉइन है जो यहाँ पे बनता था, या ये कोई डायनेस्टी है, से फॉर एग्जांपल यहाँ पे मगध के अंदर एक डायनेस्टी है जिसने गोल्ड कॉइन इशू किया था। ये गोल्ड कॉइन आपको यहाँ पे मिल रहा है, से for example this gold coin is been found in this region of Iran. हाँ, गेटिंग my point. तो हम लोग क्या कह सकते हैं कि सर uh, ये जो गोल्ड कॉइन्स है, ये जो गोल्ड कॉइन है, ये गोल्ड कॉइन ईरान के अंदर मिला है, उसका मतलब ये हुआ कि the people belonging to this area used to have some kind of trade, the people belonging to this area used to have some kind of commerce between themselves, ठीक है। तो ये सब चीजें हमको कॉइन्स के द्वारा ही पता चलती है, समझे आप लोग। तो इसके लिए हम लोग कॉइन्स का एक सिग्निफिकेंस, कॉइन्स का एक इंपॉर्टेंस भी कहीं ना कहीं गिनते रहते हैं। तो पहला तो कॉइन्स का आपको पता होना चाहिए।
दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है आर्कियोलॉजिकल सोर्स में समझने के लिए, वो है इंस्क्रिप्शंस। इंस्क्रिप्शंस को हम लोग एपिग्राफी के रूप में भी पहचानते हैं। जो आपके हार्ड रॉक सरफेस है, जो भी हार्ड रॉक सरफेस है, वो हार्ड रॉक सरफेस के ऊपर कुछ लिखा जाता है। एट टाइम्स आपने देखा होगा, जैसे ये आप देख पा रहे होगे तो ये अशोक की स्क्रिप्ट है, ये अशोक की स्क्रिप्ट है जो रॉक के सरफेस के ऊपर लिखी गई थी। किसने उसको डिकोड किया था? तो जेम्स प्रिंसेप नाम के एक एक ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिशियल थे, जिन्होंने ये अशोक की स्क्रिप्ट को डिकोड करके कहा था कि ये ये जो ये जो स्क्रिप्ट है ये अशोक के द्वारा बनाई गई है, ठीक है। तो ये जो इंस्क्रिप्शंस है ये अलग अलग जगह के ऊपर लिखे जाते थे, रॉक के ऊपर लिखे जाते थे, स्टोन के ऊपर लिखे जाते थे। फिर लेटर ऑन अगर आप देखोगे कॉपर प्लेट्स के ऊपर लिखे गए, जैसे हम लोग यहाँ पे उसको देख रहे हैं, उसको ताम्रपत्र भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ताम्रपत्र भी कहते हैं। ताम्रपत्र का मतलब क्या होता है सर? आ, कि वो तांबे की जो प्लेट होती है, कॉपर की प्लेट होती है, उसके ऊपर लिखे जाते हैं। एट टाइम्स अगर अगर आप देखोगे तो मॉन्यूमेंट्स के ऊपर मिल जाएंगे, बड़ा सा किसी ने दीवार के ऊपर कुछ चिपका के रखा है, ठीक है, तो वो भी आर्कियोलॉजी के रूप में हमको पता चलता है, ठीक है। तो you will find multiple things. तीसरी आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज क्या मिलती है? पॉटरी, पेंटिंग्स, स्केलेटन्स हमको मिल जाते हैं, माटी के बर्तन मिलते हैं, अलग अलग चित्र मिलते हैं आपको, जो है ना डेड बॉडीज की आपको स्केलेटल रिमेन्स मिल जाते हैं, तो उससे भी हम लोग हिस्ट्री को समझ पाते हैं, ठीक है। तो आपको पूछ सकता है which of the following can be the sources of history, आपको पता होने चाहिए। दूसरे सोर्सेज कैसे होते हैं? Literary sources. Literary sources domestic area में लिखे गए हैं, मतलब कोई यहाँ पे लोकल पर्सन ने लिखे, किसने लिखा होगा? कोई राजा है, राजा के अंदर कोर्ट के अंदर बैठने वाला कौन होगा सर? कोर्टियर। कोर्टियर समझ में आता है आपको? एक ऐसा इंसान जो राजा के कोर्ट में बैठता है, उसने लिखा हो सकता है। Getting my point. दूसरा फॉरेन सोर्सेज में होंगे, बहुत सारे फॉरेन ट्रैवलर्स इंडिया के अंदर आए। हाँ, बहुत सारे फॉरेन ट्रैवलर्स इंडिया के अंदर आए। ये जितने भी ट्रैवलर्स लोग इंडिया के अंदर जब आए तो उनके द्वारा भी कुछ ना कुछ इंडिया के बारे में मेंशन किया गया था, ठीक है। सो you will find कि जिन जिन लोगों ने ये, ये जो चीज़ें लिखी थी इंडिया के बारे में, उसके आधार के ऊपर भी हम लोग हिस्ट्री को समझ सकते हैं। Getting my point. ये लिटरेचर दो प्रकार का था, कुछ कुछ रिलीजियस था, जैसे आपने देखा होगा बुद्धिज्म के साथ जुड़ा हुआ हो सकता है, कुछ कुछ अगर आप देखोगे तो आपको जैनिज्म के साथ जुड़ा हुआ मिलेगा, ठीक है। कुछ कुछ लिटरेचर कैसा था सर? सेक्युलर लिटरेचर था। सेक्युलर लिटरेचर का मतलब ये होता है कि ये लिटरेचर कोई धर्म के आधार के ऊपर नहीं था, बट मैं कहूँगा साइंटिफिक लिटरेचर हो सकता है, या ये जो लिटरेचर का एक एग्जाम्पल अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो आपको क्या मिलेगा, there can be a possibility कि लिटरेचर के अंतर्गत we can include the literature made by the the kings in the court, okay, तो राजाओं ने कुछ कुछ चीज़ें लिखी होगी, तो ये सब भी हम लोग Ancient India में पढ़ते हैं, ठीक है। जैसे ये फॉरेन लिटरेचर है, इनका नाम है ह्यूएन सांग, अगर आपने नाम सुना होगा तो। ये चाइना से आए थे साहब और इन्होंने इंडिया के बारे में बहुत सारी चीज़ें लिखी है अपनी एक बुक के अंदर। ये बुक का नाम है सी यू की, हाँ याद रखेगा आपको ह्यूएन सांग की बुक का नाम सी यू की। तो उसके आधार के ऊपर भी हमको हिस्ट्री समझ में आती रहती है, ठीक है। अब देखिए हम लोग एक पूरा हिस्ट्री का क्रोनोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग लेंगे आज के क्लास के अंदर और समझेंगे कि क्रोनोलॉजी के बेसिस के ऊपर हिस्ट्री में क्या क्या चेंजेस हुए, कौन सी कौन सी डायनेस्टीज पावर के ऊपर कब आई और किस तरह से इंडिया में पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल और सोशल चेंजेस हुए। तो ये हमारा थोड़ा एक ओवरव्यू वाला क्लास होगा जहाँ पे मैं आपको पूरा कॉम्प्रिहेंसिव हिस्ट्री कराने की कोशिश करूँगा, बट थोड़ा बहुत समरीज फॉर्म में और एकदम आपको प्रीलिम्स के अंदर काम में आए वैसा हम लोग काम करेंगे, ठीक है। अब चलते हैं सबसे पहले आ, सबसे पहले देखते हैं कि स्टोन एज का ओरिजिन कैसे हुआ इंडिया के अंदर। अब देखो स्टोन एज कितना पुराना एज है। ये स्टोन एज को हम लोग हिस्ट्री के अंदर प्री हिस्ट्रिक इंडिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं सर? प्री हिस्ट्रिक इंडिया। क्यों कहते हैं प्री हिस्ट्रिक इंडिया? क्योंकि उसके पीछे का कारण ये है कि ये पूरा का पूरा जो पीरियड था, ये जो पूरा का पूरा पीरियड था उसको अगर आप देखोगे तो चार फेजेस के अंदर डिवाइड किया गया है। और सबसे पहला फेज जो आता है उसे हम लोग कहते हैं पैलियोलिथिक पीरियड। हाँ, पैलियोलिथिक का मतलब क्या होता है? पैलियो का मतलब होता है ओल्ड, ठीक है, और लिथिक का मतलब है होता है स्टोन। समझे कि नहीं समझे? तो Palaeolithic period is the oldest period of the stone age. याद रहेगा आपको कि it is known as the oldest period of the stone age. ये सबसे पुराना में पुराना कोई पीरियड होगा स्टोन एज के रिलेटेड तो वो पैलियोलिथिक पीरियड ही है। उसके बाद दूसरा जो आया मीसोलिथिक पीरियड, ये ट्रांजिशन पीरियड के रूप में हम लोग उसको पहचानते हैं। ट्रांजिशन पीरियड इसके लिए क्योंकि ये वो पीरियड था जब आपकी स्टोन एज के अंदर पॉलिटिकल पॉलिटिकल तो नहीं कहूंगा पर मैं थोड़ा बहुत कहूंगा सोसाइटल चेंजेस होने शुरू हो गए थे। उसके बाद थर्ड पीरियड आया नियोलिथिक पीरियड, इसे हम लोग न्यू स्टोन एज कहते हैं। न्यू स्टोन एज का मतलब क्या हो गया सर कि नियो का मतलब होता है न्यू, याद रखिएगा नियो का मतलब होता है न्यू, और लिथिक का मतलब क्या होता है मेनली अगर आप देखोगे पत्थर, ठीक है। और लेटर ऑन स्टोन एज के अंदर ही पत्थर से आप थोड़े बहुत मेटल की तरफ चले गए और मेटल के रूप में हमको क्या मिलता है सर? कॉपर मिल जाता है। कॉपर का मतलब क्या होता है मेनली अगर आप अगर आप देखोगे तो आपको जो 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 अलग अलग साइड से इंडिया के अंदर से, तो वहां से आपका एक एक कॉपर और स्टोन का मिक्सचर वाला एज की शुरुआत हो गई। कॉपर और स्टोन के मिक्सचर वाले एज की शुरुआत हो गई और कॉपर को इसके लिए चालकोलिथिक एज के रूप में भी पहचानते हैं, ठीक है। तो यू विल फाइंड कि हिस्ट्री को जब हम लोग पढ़ते हैं, जब हम लोग हिस्ट्री को पढ़ते हैं तो स्टोन एज का इंपॉर्टेंस क्या है? तो स्टोन एज को चार पीरियड के अंदर हम लोग डिवाइड करेंगे। Will divide the stone age into four periods and based on that four periods of understanding will categorize history. हम लोग समझेंगे कि ये हिस्ट्री को कैसे इनफैक्ट डील किया जा सकता है। अब ये जो स्टोन एज है ये कब शुरू हुआ याद रखेगा, तो ये फाइव लाख ईयर्स अगो के आसपास का पीरियड बोला जाता है। और फाइव लाख ईयर्स अगो के पहले उस टाइम पे लिटरेचर सोर्स तो थे नहीं, तो जो भी थे आपके पास क्या थे, आर्टिफैक्ट्स हुआ करते थे। उस समय के जो भी बोन रिमेन्स मिल गए हैं, बोन रिमेन्स मतलब क्या है कि जो स्केलेटल रिमेन्स मिले हैं उसके आधार के ऊपर जब हमने उसको कार्बन डेटिंग के अंदर जब उसको कैटेगराइज किया तो हमको पता चला कि ये इतना पुराना है, इतना पुराना है और मेनली भारत के अंदर अलग अलग जगहों से मिले हैं। They have been found from different different sites. तो आपको कभी कभी यूपीएससी वो साइट्स की लोकेशन पूछ देता है कि कौन सी साइट्स के ऊपर से क्या मिला है। At least you should know कि भाई what is the significance of the sites और कैसे इसकी शुरुआत होगी। दूसरा क्वेश्चन आपको कहाँ से पूछता है कि what are the features of the stone age, ये स्टोन एज के फीचर्स क्या क्या हुआ करते हैं, तो वो भी आपको एक एक करके समझाने की कोशिश करता हूँ। अब देखिए स्टोन एज की खासियत क्या थी। अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो सबसे पहले पैलियोलिथिक पीरियड को समझाता हूँ और पैलियोलिथिक पीरियड से हम लोग धीरे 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 मीसोलिथिक पीरियड के अंदर जाएंगे और मीसोलिथिक के बाद we will go to the Neolithic and the Chalcolithic period. ठीक है, अब पैलियोलिथिक पीरियड की खासियत क्या है याद रखिएगा। तो पैलियोलिथिक पीरियड की इंपॉर्टेंस ये है कि ये वो पीरियड था जब आदमी नोमेडिक हंटर गैदरर के रूप में चलता था। नोमेडिक हंटर गैदरर का मतलब ये होता है कि उसके दिमाग के अंदर उतना कुछ ज़्यादा वो सोच नहीं थी, उसको उतना ज़्यादा समझ में नहीं आता था कि जीवन कैसे जीना चाहिए। And this is one of the reasons कि in the Paleolithic period we do not find much significance of settlement. समझे कि नहीं समझे? तो याद रखेगा कि in the Paleolithic period we do not find settlement और मेनली काम जो था वो हंटिंग एंड गैदरिंग का था। इंडिया में तीन जगह ऐसी है जहां पे पैलियोलिथिक पीरियड से बिलोंग करने वाले आपको लोकेशंस मिले हैं। सबसे ओल्डेस्ट में ओल्डेस्ट कोई लोकेशन जो पैलियोलिथिक पीरियड से जुड़ा हुआ है वो पीरियड का, वो जगह का नाम है भीमबेटका। नाम याद रखेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है भीमबेटका का। आपको पूछ सकता है कि भीमबेटका का सिग्निफिकेंस क्या है, याद रहेगा आपको। भीमबेटका के साथ साथ जो दूसरा पैलियोलिथिक एज से जुड़ा हुआ जगह है वो है हुंसगी। क्या नाम है? हुंसगी। और तीसरा अगर आप देखोगे तो आपको कुरनूल मिलेगा। ठीक है, हुंसगी एंड कुरनूल वो आपके साउथ इंडिया के अंदर जुड़े हुए हैं। और मेनली uh, अगर आप देखें भीमबेटका, तो भीमबेटका का इंपॉर्टेंस क्या है, तो इट इज इन एमपी। ठीक है, भीमबेटका का इंपॉर्टेंस ये है कि यहाँ पे नेचुरल केव शेल्टर्स अवेलेबल है। क्या है? नेचुरल केव शेल्टर्स अवेलेबल है। अब what do mean by natural cave shelters? तो नेचुरल केव शेल्टर्स का मतलब ये होता है कि प्राकृतिक रूप से इंसान वहां पे रहा करता था। एंड यहाँ पे आपको बहुत सारे पेंटिंग्स भी मिल चुके हैं, यहाँ पे आपको बहुत सारे पेंटिंग्स भी मिल चुके हैं और यही पेंटिंग्स के बेसिस के ऊपर भीमबेटका को हम लोग कैटेगराइज कर सकते हैं। बहुत ही सिग्निफिकेंट जगह है जहां से भीमबेटका को हम लोग समझ सकते हैं from the stone age period. ठीक है, तो आपको ये पॉइंट पहले पता होना चाहिए कि पैलियोलिथिक पीरियड में हंटर गैदरर के रूप में इंसान क्या काम करता था और दूसरा आ, कौन सी कौन सी साइट्स लोकेटेड जुड़ी हुई है। ठीक है, उसके बाद फिर मीसोलिथिक और नियोलिथिक एज के अंदर भी आपको लेके जाऊंगा। By the way Bhimbetka is also UNESCO world heritage site. आप लोग मेरे साथ एक, एक काम करिएगा, मैं जो अभी लिख रहा हूँ उसके साथ साथ आप भी थोड़ा बहुत रनिंग नोट्स बना दीजिएगा, क्योंकि it will be helpful for you to revise in the exam, जब आपको एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है। ठीक है, तो यू विल फाइंड कि आर्कियोलॉजी के आधार के ऊपर जो फाइव लाख ईयर्स अगो या उसके भी पहले जो हंटर गैदरर्स की जो शुरुआत हुई वो ऐसे शुरू होती है। ये हंटर गैदरर्स मेनली अगर आप देखोगे तो पैलियोलिथिक पीरियड के अंदर रहते थे और पैलियोलिथिक पीरियड को मेनली हिस्टोरियंस ने तीन फेजेस के अंदर और डिवाइड किया है, upper, middle and the the lower Palaeolithic period, the lower Palaeolithic period and later on फिर आपका मीसोलिथिक पीरियड आ गया। अब देखो पैलियोलिथिक पीरियड में हमको क्या मिला है मेनली, तो पैलियोलिथिक पीरियड में हमको स्टोन टूल्स मिले हैं। ये स्टोन टूल्स बड़े बड़े पत्थर थे, लार्ज स्टोन्स हुआ करते थे और ये बड़ा कोई पत्थर का टुकड़ा हो गया, उससे इन लोग या हंटिंग का कामकाज किया करते थे, ठीक है। उसके बाद जब हम लोग मीसोलिथिक एज में गए, उसके बाद हम लोग जब मीसोलिथिक एज में गए करीबन आज से ट्वेल्व थाउजेंड ईयर्स अगो से टेन थाउजेंड ईयर्स अगो तक आते आते, तो वहाँ तक आते आते जो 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 सोसाइटी है, सिविलाइजेशन है, उसमें काफ़ी चेंज हुआ और स्टोन टूल्स आपके बदल गए। तो पैलियोलिथिक पीरियड में याद रखिएगा आपको लार्ज स्टोन टूल्स मिलते हैं। लार्ज स्टोन का मतलब क्या होता है, बड़े बड़े स्टोन मिलते हैं। मीसोलिथिक पीरियड के अंदर हमको क्या मिलता है, माइक्रोलिथ मिलने शुरू हो जाते हैं। माइक्रोलिथ का मतलब क्या होगा कि small size of tools, small size of stone tools मिलने शुरू हो गए, ठीक है। तो माइक्रोलिथ में थोड़ा बहुत आपका जो जो है पत्थर का जो चेंज है वो आना शुरू हो जाता है, ठीक है। अब ये स्टोन का क्या इंपॉर्टेंस था याद रखेगा, तो मेनली उस टाइम पे स्टोन का इंपॉर्टेंस ये हुआ करता था, मीट को खाने के लिए, बोन को कट करने के लिए कहीं ना कहीं एट टाइम्स उस टाइम पे थोड़ा बहुत वेजिटेशन था तो वो खाना पीने के लिए वो पत्थर का टूल का यूज़ करता था। और at time you will find कि ये लोग क्या करते थे कि पत्थर uh, जो होता है उसको एक कुल्हाड़ी के साथ, जैसे ये वुड है आपका, ये वुड है और यहाँ पे ये स्टोन है, हाँ ठीक है। तो एक प्रकार का इन्होंने एक टूल बना दिया फॉर हंटिंग एंड गैदरिंग, ठीक है। दूसरा उस टाइम पे थोड़ा बहुत यूज होता था वुड का, वुड से ये लोग फायर का वुड भी बनाते थे और हट्स और टूल्स भी कहीं ना कहीं इनफैक्ट इन्होंने क्रिएट किए हैं स्टोन एज के अंदर जो इंसान रहा करते थे, ठीक है। अब हंटिंग गैदरिंग का इंपॉर्टेंस क्या है याद रखिएगा, हंटिंग गैदरिंग में अलग अलग प्रकार के फूड इकट्ठे करते थे, जनरली फ्रूट्स को इकट्ठे करते थे, नट्स को इकट्ठे करते थे, सीड्स को इकट्ठे करते थे, लीव्स को इकट्ठे करते थे। और इंडिया में तो खासियत ये है सर कि बहुत ही ट्रॉपिकल लैंड है, तो because we are having a good tropical land तो we find multiple variety of the of the of the foods जो उस टाइम पे गैदरिंग किया करते थे, ठीक है। वाइल्ड एनिमल्स को भी हंटिंग करने की कोशिश की गई है, बर्ड्स एंड फिश को भी हंटिंग करने की कोशिश की गई है। हंटिंग का, का, का कहीं ना कहीं सिग्निफिकेंस हमको ये दर्शाता है कि उस टाइम पे ह्यूमन एंड्योरेंस जो हम लोग कहते हैं ना कैपेबिलिटी, ये एंड्योरेंस या कैपेबिलिटी काफ़ी हाई हुआ करती थी। क्यों हाई हुआ करती थी? क्योंकि जब आप जानवरों का हंटिंग करने जाते हो तो जानवर आपको भगाएंगे, समझे कि नहीं समझे? तो उसके पीछे पीछे आपको भागना पड़ता है। दूसरा इंपॉर्टेंस पॉइंट क्या है याद रखेगा कि जब आप कोई भी प्लांट को खाते हो तो आपको पता होना चाहिए प्लांट कभी-कभी पॉइजनस भी आता है। तो स्टोन एज के अंदर जो पैलियोलिथिक पीरियड था, जो आपका पैलियोलिथिक पीरियड था, पैलियोलिथिक पीरियड के अंदर इंसान को उतना पता था कि कौन सा प्लांट खाने लायक है और कौन सा प्लांट खाने लायक नहीं है, ठीक है। ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यू विल फाइंड एक ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। दूसरा, हंटर गैदरर थे तो they were constantly on the move. और कॉन्स्टेंटली ऑन द मूव का मतलब क्या होता है कि एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे। तो ये लोग वहां पे ही जाते थे जहां पे फूड का, जहां पे फूड की अवेलेबिलिटी होगी, समझे कि नहीं समझे? तो यू विल फाइंड कि फूड की अवेलेबिलिटी मतलब क्या है, तो उस टाइम पे ये लोग तो एनिमल्स को हंट किया करते थे, स्टोन एज के लोग। तो जब एनिमल्स को हंटिंग किया करते थे, when the animals hunting used to take place, तो ये लोग की भी खासियत ये हुआ करती थी कि जहां जहां एनिमल्स माइग्रेट करते थे, जहां जहां एनिमल्स माइग्रेट करते थे वहां पे ही आपका ह्यूमन रेस, मतलब जो उस टाइम का मानव था, वो भी माइग्रेट किया करता था। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, माइग्रेशन वहां पे जाया करते थे जहां पे पानी की अवेलेबिलिटी होगी, समझे कि नहीं समझे? तो source of migration will be the place where the water availability is there. अगर कहीं पे पानी की अवेलेबिलिटी नहीं है तो ये लोग माइग्रेट नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये पैलियोलिथिक पीरियड के अंदर आपको बहुत सारी केसेस मिलते रहेंगे। मेनली पैलियोलिथिक पीरियड में मैंने आपको भीमबेटका, हुंसगी एंड कुरनूल, इन तीनों जगह के बारे में बता दिया है। यहाँ पे हमको बहुत सारे एविडेंसेस मिले हैं कि जो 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 लोग रहा करते थे वो लोग अलग-अलग प्रकार की टाइप्स में और अलग-अलग जगहों में रहा करते थे। और mainly in many areas we we find sites जो जो अगर आप देखोगे तो uh, जो स्टोन मेकिंग के लिए यूज़ होती थी, और कहीं-कहीं पे ये लोग स्टोन टूल्स बनाते थे। ये स्टोन टूल्स बनाने के साथ-साथ वहाँ पे ही सेटल हो जाया करते थे, ठीक है। तो स्टोन टूल्स और सेटलमेंट का दोनों का साथ में खेल चलेगा। और एट टाइम्स इन्होंने जब स्टोन टूल्स बनाए, इस तरह से दो पत्थर को जोड़ के बनाए, तो क्या हो गया सर कि पत्थर को जोड़ने के कारण स्टोन के अंदर फ्रिक्शन क्रिएट हो गया। पत्थर को जोड़ने के कारण स्टोन के अंदर फ्रिक्शन क्रिएट हो गया, और फ्रिक्शन क्रिएट होने के कारण क्या हो जाता है, फायर। आपने वो मैन वर्सेस वाइल्ड के अंदर मिस्टर बियर ग्रिल्स को देखा होगा, तो मिस्टर बियर ग्रिल्स यही काम करते हैं, वो कभी-कभी दो पत्थर को ऐसे अथड़ाते रहते हैं। तो यहाँ पे भी आपको ये चीज मिलेगी। कुरनूल नाम की जगह है, याद रखिएगा, बिलोंगिंग टू पैलियोलिथिक पीरियड आपको पूछ सकता है। Kurnool which belongs to Palaeolithic periods, वहां पे हमको ऐश के एविडेंसेस मिले हैं। We have got the evidences of ash, याद रखिएगा, ठीक है। तो आपको पूछ सकता है कभी-कभी फैक्चुअल डेटा के अंदर कि कुरनूल में हमको क्या मिला है, स्टोन एज के अंदर ऐश के एविडेंसेस कौन सी जगह के ऊपर मिले हैं, तो आपको ये कुरनूल का इंपॉर्टेंस कहीं ना कहीं पता होना चाहिए, ठीक है। तो एक ये पॉइंट हो गया कि कैसे चलता रहता है। दूसरी पैलियोलिथिक साइट्स कहाँ पे मिली है, याद रखेगा, तो एक जगह है जिसका नाम है पटने, याद रखेगा। अब पटने कहाँ पे आया है, महाराष्ट्र के अंदर आया है। तो Patne is somewhere over here, ये हम लोग कहीं पे यहाँ कर देते हैं, चलो पटने। पटने का इंपॉर्टेंस ये है कि ये पैलियोलिथिक साइट है जहां पे ऑस्ट्रिच का कहीं ना कहीं एविडेंस मिला है। तो आपको यूपीएससी पूछ सकता है कि स्टोन एज के अंदर ऑस्ट्रिच कहीं पे मिला है कि नहीं मिला है तो याद रखेगा कि we have found the evidences of ostrich in the Palaeolithic period at Patne called as Maharashtra. वहाँ पे क्या मिला है? ऑस्ट्रिच के अंडे मिले हैं। We have found the eggs of ostrich. और दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये जो एग थे उसको डिजाइन किया जाता था और उसे बीड्स बनाए जाते थे। बीड्स क्या है? मतलब जो जो जो, जो मोती के दाने होते हैं वो भी बनाए जाते थे, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट पैलियोलिथिक पीरियड में मेनली अगर आप देखोगे तो हुंसगी करके जगह है, दिख रहा है आपको? Hunsgi is a Palaeolithic site, Hunsgi is a Palaeolithic site जो मैंने आपको ऑलरेडी अभी बता दिया है। और यहाँ पे हमको एक तो पत्थर की एक्टिविटीज मिलती है, दूसरी इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पे आपको लाइमस्टोन मिला है। लाइमस्टोन जो चूना वाला जो पत्थर होता है ना, फिर लेटर ऑन ये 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 इससे ही इनफैक्ट अगर आपने देखा होगा मार्बल की भी फिर फॉर्मेशन होती है, ठीक है। तो ये दोनों का दोनों आपको इंपॉर्टेंस पता होना चाहिए, ठीक है, कहाँ से ये चलता रहता है। ये भीमबेटका का पेंटिंग है, this is the painting belonging to Bhimbetka. बहुत ही इंपॉर्टेंट पेंटिंग आपको मिलता रहेगा जहाँ पे आपको हंटिंग के एविडेंसेस मिलते हैं और ये सब चीज़ें दर्शाती है कि स्टोन एज के अंदर आ, हमारे लोग जो इंडिया की सोसाइटी उस टाइम पे डेवलप हो रही थी स्टोन एज के अंदर, ये क्या खाया पिया करते थे, ठीक है। अब स्टोन एज के बाद थोड़ा बहुत आगे चलते हैं पैलियोलिथिक पीरियड से, उसके बाद हम लोग अब थोड़ा बहुत मीसोलिथिक और नियोलिथिक पीरियड के अंदर चलते हैं, ठीक है। अब देखने की क्या हो गया, नियोलिथिक पीरियड और मीसोलिथिक पीरियड एक ऐसा पीरियड है वहां पे थोड़ा बहुत डेवलपमेंट हुआ एनवायरनमेंट के अंदर। क्या डेवलपमेंट हुआ सर? एनवायरनमेंट चेंज हो गया, एनवायरनमेंट बदला और ग्रासलैंड डेवलप हुए। अब जब ग्रासलैंड डेवलप हुए तो बहुत सारे आपके जो है ना ग्रास ईटिंग एनिमल्स का ग्रोथ हुआ। ग्रास ईटिंग एनिमल्स का ग्रोथ हुआ, उसका मतलब ये होगा कि ग्रास का भी ग्रोथ होगा, ठीक है। तो you will find कि नियोलिथिक पीरियड तक आते आते एग्रीकल्चर का काफी ठीक ठाक डेवलपमेंट होना शुरू हो गया था, ठीक है। सो you will find कि एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट होता है, इंक्लूडिंग uh, जो इंसान है वो अपने हिसाब से थोड़ा बहुत नए प्रकार की चीज़ें भी uh, शुरू करेगा। एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट तभी पॉसिबल होगा जब आप डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स करोगे, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया कि स्टोन एज के अंदर बहुत सारे जो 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 एनिमल्स थे उसको डोमेस्टिकेट करना शुरू कर दिया, इंक्लूडिंग इन्होंने एग्रीकल्चर के अंदर ऐसे सीड्स को कहीं ना कहीं डेवलप किया जिसको ये लोग प्रिजर्व कर पाते थे और उसको खा पाते थे, ठीक है। तो इस तरह से आपका डोमेस्टिकेशन चलता है। जैसे अगर आप देखेगा तो एनिमल्स को यूज़ करते हैं एग्रीकल्चर के अंदर, और इंक्लूडिंग जब डोमेस्टिकेशन बढ़ा, जब डोमेस्टिकेशन बढ़ता है और जब एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट आपका पैरेलली हुआ तो आप एक ही जगह के ऊपर रहोगे और आपकी जो सेटलमेंट होनी शुरू होगी, जो सेटलमेंट होनी शुरू होगी वो कहाँ पे होगी? वो वाटर बॉडीज के आजू बाजू में होगी, समझे कि नहीं समझे? तो इसी के कारण जब नियोलिथिक पीरियड में हम लोग चलते हैं, किसके अंदर? नियोलिथिक पीरियड के अंदर जब हम लोग चलते हैं तो नियोलिथिक पीरियड तक आते आते डोमेस्टिकेशन की शुरुआत हो जाती है, एग्रीकल्चर बढ़ता है, सेटलमेंट होता है, वाटर बॉडीज के आजू बाजू में रहेंगे। अब क्या होगा कि जब आप सेटल्ड लाइफ जीना शुरू करोगे तो आप कुछ ना कुछ रीत रिवाज, कस्टम्स और प्रैक्टिसेस को भी फॉलो करोगे। गेटिंग my point? और जब कस्टम्स और प्रैक्टिसेस के बनने की शुरुआत होगी तो आपका एक कल्चर बनेगा। तो नियोलिथिक पीरियड के अंदर इंपॉर्टेंस ये है कि बहुत सारे कल्चर्स बनने शुरू हो गए, जिसे हम लोग कहते हैं नियोलिथिक कल्चर्स। ठीक है, याद रहेगा आपको। यहाँ पे आपको दो तीन साइट्स पता होनी चाहिए कहाँ कहाँ से डेवलप होती है। और नियोलिथिक पीरियड तक आते आते जब कल्चर बनता है तो अलग अलग लोकेशन में इन्होंने हाउसेस बनाए, ये हाउसेस की डिज़ाइन भी बदल जाती है। ठीक है, तो आपको पूछ सकता है कि नियोलिथिक पीरियड में किस प्रकार के हाउसेस की डिज़ाइन बदली, किसने बदली, कहाँ से बदली है, आपको ये सब की सब पॉइंट पता होनी चाहिए। अब एग्रीकल्चर का इंपॉर्टेंस क्या है नियोलिथिक पीरियड में, थोड़ा बहुत वो भी समझा देता हूँ। अब देखिए, एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट हुआ तो ग्रेन्स का मल्टीपल यूज शुरू हो गया। ग्रेन्स को सीड के रूप में एक तो यूज किया जाता था, मतलब उससे एक दूसरा सीड बना दिया, फूड के रूप में खाने के लिए, तीसरा गिफ्ट के रूप में लोग है ना इस प्रकार से पैक करके किसी और को देते थे। गेटिंग my point. और चौथा अगर आप देखेगा तो पॉटरी के रूप में। अब कैसे हो गया कि आज एग्रीकल्चर के अंदर सरप्लस प्रोडक्शन हुआ है, आज एग्रीकल्चर के अंदर सरप्लस प्रोडक्शन हुआ है, तो प्रश्न यहाँ से ये आता था कि स्टोरेज कहाँ किया जाए, स्टोरेज कहाँ किया जाए। तो स्टोरेज के लिए क्या किया सर, पॉटरी का डेवलपमेंट हुआ, माटी के बर्तन होने शुरू हो गए, समझे आप लोग। तो you will find कि पॉटरी का डेवलपमेंट हुआ over a period of time और जनरली क्ले के पॉट्स बनने शुरू हो गए। एट टाइम्स नियोलिथिक पीरियड में याद रखेगा, नियोलिथिक पीरियड में याद रखेगा कि आ, ये लोग जो पॉट्स बनाते थे उसको एट टाइम खड्डे में डाल के भी पॉट्स बनाया करते थे, और कभी-कभी बास्केट बनाए। बास्केट किससे बनाते हैं सर? तो बास्केट्स आपके जो, जो, जो आ, मैं कह सकता हूँ कि एक प्रकार के एक प्रकार के जो, जो मैं कहूँगा कि प्लांट के जो रिमेन्स है, जैसे बाम्बू हो गया या और कोई चीज हो गई, उससे इन लोगों ने बास्केट भी बनाने की शुरुआत हो गई। ठीक है, दूसरा एनिमल्स का भी मल्टीपर्पज यूज करना शुरू किया, मिल्क के लिए यूज किया, फार्मिंग के लिए यूज किया और मीट के लिए भी यूज होता है। ठीक है, तो एनिमल्स को भी मल्टीपल यूज करने की शुरुआत की जाती है by the the period of Neolithic age. ठीक है, तो नियोलिथिक एज में आपकी थोड़ी बहुत एग्रीकल्चर की डेवलपमेंट होगी रूडिमेंट्री फेज के अंदर। uh, आपको नियोलिथिक पीरियड के अंदर मेनली एविडेंसेस किसके किसके मिले हैं याद रखेगा। तो हमको बहुत सारे प्लांट्स के एविडेंसेस मिले। प्लांट से हमको पता चलता है कि एग्रीकल्चर का ग्रोथ हुआ होगा। एट टाइम्स हमको बर्न्ट ग्रेन्स मिले हैं। बर्न्ट ग्रेन्स का मतलब क्या है कि ये जो खाना है उसको कुक करके बनाया जाता था, मतलब ये कुक्ड किया जाता था, ये खाना जो है उसको फायर के अंदर कुक किया जाता था। अब देखो फायर तो मैंने आपको पहले ही बताया कि शायद तक पैलियोलिथिक पीरियड में मिल गया होगा, क्योंकि आपने जो, जो दो स्टोन्स को रब किया उसके बाद उसको डेवलप कर दिया होगा। ठीक है, तो ऑलवेज रिमेंबर आपको कभी-कभी एविडेंसेस का क्वेश्चन पूछता है कि कौन सी जगह से क्या-क्या मिला है, कौन से एनिमल्स के बोन्स कहाँ से मिले हैं, नियोलिथिक पीरियड तक आते आते तो आपको पॉइंट बता देता हूँ। अब नियोलिथिक की कौन सी कौन सी साइट्स है पहले वो भी समझा देता हूँ। नियोलिथिक की साइट्स कौन सी कौन सी है तो हम लोग ये पहले मैप से ही समझेंगे। नियोलिथिक की साइट है, एक है हल्लूर, दिख रही है आपको हल्लूर। दूसरी साइट नियोलिथिक की आपको कौन सी मिल रही है साउथ इंडिया में हम लोग देखेंगे, उसका नाम है पय्यमपल्ली, दिख रही है कि नहीं दिख रही है आपको? ये दोनों साइट्स याद रखेगा। उसके बाद फिर आपको लोकेशन बता देता हूँ। फिर उसके बाद थोड़ा ऊपर चले जाते हैं नियोलिथिक पीरियड में आ, आपको नॉर्थ ईस्ट के अंदर एक जगह मिल रही है जिसका नाम है दाऊजली हडिंग। उसके साथ साथ एक और जगह मिल रही है जिसका नाम है चिरंड। उसके साथ साथ अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पे दो जगह मिलती है जिसका नाम है कोल्दवा और दूसरे का नाम है महागरा। और कश्मीर के अंदर, कश्मीर के अंदर, हाँ कश्मीर बुरजाम करके जो जगह है कश्मीर में आपको मिलती है, वो भी नियोलिथिक एज से है। And last but not the least आपको मेहरगढ़ मिलता है। Mehrgarh also belongs to the Neolithic sites, ठीक है। तो ये नियोलिथिक इंपॉर्टेंट साइट्स है, इंपॉर्टेंट साइट्स नियोलिथिक पीरियड की आपको पता होनी चाहिए क्या क्या इंपॉर्टेंट लोकेशन है। आपको पूछ सकता है कि कहाँ से नियोलिथिक में क्या क्या चीज़ें मिली है, ठीक है। अब हमको क्या क्या मिलता है नियोलिथिक पीरियड में याद रखेगा। एक तो गुफक्राल और बुरजाम, ये दोनों के दोनों मेनली कश्मीर के आजू बाजू वाले जो रीजन है जम्मू कश्मीर के अंदर ही है। गुफक्राल भी आपको श्रीनगर के पास ही मिलेगा, बुरजाम भी श्रीनगर के पास ही मिलता है, ये दोनों श्रीनगर के पास है। अब वहां से हमको क्या क्या चीजें मिली है, वहां पे वीट और लेंटिल मिले है, याद रखेगा फैक्चुअल डेटा में, इंक्लूडिंग बुरजाम में हमको वीट, लेंटिल, डॉग मिला है भाई साहब, कुत्ते के हमको रिमेन्स मिले हैं, ठीक है। तो कैटल मिल गया है आपको, शिप, गोट एंड बफेलो भी मिल पाए हैं, याद रखिएगा। इसके अंदर से एक यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। दूसरा आपको मेहरगढ़ मिलता है। मेहरगढ़ आज का प्रेजेंट है बलूचिस्तान के अंदर चला गया है और ये भी आपका नियोलिथिक साइट का ही एक इंपॉर्टेंस आपको मिलेगा। अब Mehrgarh is in present है पाकिस्तान और वहां पे भी हमको वीट और बार्ले आपको इन दोनों की खेती मिल जाती है, शिप, गोट एंड कैटल भी मिल जाता है, ठीक है। तो एक ये भी फैक्चुअल पॉइंट आपको पता होना चाहिए। फिर हल्लूर मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले मार्क कराया, ये रहा हल्लूर। वहां पे मिलेट आपको cattle, sheep, goat and pig मिला है। पय्यमपल्ली वहां पे black gram, millet, cattle, sheep और पिग मिल गए हैं, ठीक है। तो ये भी आपको कभी इंपॉर्टेंस के रूप में पूछ सकता है कि भाई इसका इंपॉर्टेंस क्या है, कहाँ कहाँ पे मिले हैं। उसके बाद हमने देखा था तीन जगह, ये वाली जगह है जो चिरांड जो आज के बिहार में है, महागरा जो यूपी के अंदर है और कोल्दीवा जो आज के यूपी के अंदर है। वहां पे हमको एक जगह से इंपॉर्टेंस याद रखेगा कि आपका महागरा एंड कोल्दीवरा यहाँ पे हमको राइस का एविडेंसेस मिला है। हाँ, तो आपको पूछ सकता है कि नियोलिथिक पीरियड में राइस का एविडेंसेस कौन से सिटी से मिला है, तो ऑलवेज रिमेंबर कि the evidences of rice can be found into this area, ठीक है। तो Koldihwa and Mahagara both this regions are very important. Chirand मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया which is in present Bihar, वहां से आपको green gram, barley, buffalo, ox and wheat, ठीक है। तो आपको ये सब चीजें भी पता होनी चाहिए जो नियोलिथिक पीरियड से अंदर मिल रही थी। अब बुरजाम का इंपॉर्टेंस थोड़ा बहुत समझा देता हूँ। बुरजाम का क्या इंपॉर्टेंस है? Burzahom is a place in Kashmir and the second one is Mehrgarh. Burzahom का इंपॉर्टेंस क्या है? तो बुरजाम के अंदर हमको क्या मिले है? पिट हाउसेस मिले हैं। पिट हाउसेस समझ में आता है आपको कि ये जमीन है, जमीन के अंदर खड्डा खोद दिया है। से फॉर एग्जांपल किसी ने यूँ खड्डा खोद दिया है और फिर आपने घर बना दिया है, ठीक है। तो यूँ प्रकार के आपको सीढ़ी उतरनी है, फिर ये आपका ढक के रखा है और नीचे इंसान रहता था बिलो दी लैंड, ठीक है। तो ये आपके पिट हाउसेस है जो बुरजाम के अंदर मिलते हैं। बुरजाम में आ, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि कुछ कुछ एविडेंसेस आपको अलग अलग प्रकार से मिलते रहते हैं। यहाँ पे एग्रीकल्चर का भी इम्पोर्टेंस मिला है बुरजाम के अंदर और को बहुत सारे घरों के अंदर हमको कॉटन का डेवलपमेंट मिला है। By the way cotton is indigenous to India. Indigenous का मतलब ये होता है ये भारत का ही क्रॉप रहा है और सालों से यहाँ से कुछ ना कुछ चीज़ें बन के जा रही थी। बुरजाम में और भी चीज़ मिली है, वो है हमको अर्दन पॉट्स मिले हैं। अर्दन पॉट्स का मतलब क्या है कि आपको जो माटी के बर्तन है वो भी मिल पाए हैं और आपको जो कुकिंग के लिए मटेरियल है वो भी आपको बुरजाम के अंदर मिल रहा है। दूसरी sites Mehrgarh. Mehrgarh is in Balochistan. कहाँ पे आया है याद रखिएगा, it is in Bolan Pass, near the Bolan Pass. Near the Bolan Pass का मतलब uh, कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ कहीं पे मिल जाएगा आपको, ठीक है। और मेहरगढ़ का इंपॉर्टेंस क्या है याद रखिएगा, मेनली uh, यहाँ पे जो एक्सकेवेशन मिला है, एक्सकेवेशन के अंदर हमको तीन चार लेयर के अंदर जब एक्सकेवेशन किया तो पता चला कि मेहरगढ़ के अंदर एनिमल्स के बोन मिले हैं। सबसे पहले डियर और पिग मिला है, फिर लेटर ऑन शिप गोट मिले हैं और सबसे नीचे मतलब यहाँ कहीं पे एक्सकेवेट किया तो आपको कैटल के बोन्स भी मिले हैं। तो ये सब चीज़ें भी मेहरगढ़ के बारे में आपको पता होनी चाहिए। वहाँ पे मेहरगढ़ के अंदर आपको हाउसिंग जो मिला है वो बुरजाम से अलग है। मेहरगढ़ में जो घर मिला है वो कैसा मिला है, तो it's a rectangular, sorry it's it's a rectangular housing. ये इस प्रकार का आपको रेक्टेंगुलर हाउसिंग का पोर्शन मिलेगा जो मेहरगढ़ की इंपॉर्टेंस आपको कहीं ना कहीं दर्शाती है। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, वहाँ पे बरियल साइट्स मिली है, वहाँ पे डेड बॉडीज मिली हुई है। ये डेड बॉडीज के अंदर इंपॉर्टेंस ये है कि एट टाइम्स अगर आप देखोगे तो मेहरगढ़ के अंदर कभी-कभी एक डेड पर्सन को गोट के साथ भी दर्शाया गया है, ठीक है। तो एक ये भी पॉइंट आपको इंपॉर्टेंस दर्शाता है। ये मेहरगढ़ का एक मैप है और वहाँ पे डेड बॉडी के साथ आपको गोट को भी किसी ने बरी कर दिया था। तो ये सब चीज़ें भी दर्शाती है कि आफ्टर लाइफ, आफ्टर लाइफ का मतलब क्या है कि मृत्यु के बाद आदमी क्या जीता था उसके बारे में भी हमको दर्शाता रहता है, ठीक है। तो एक ये पॉइंट पता होना चाहिए। Last but not the least, Neolithic period से जो मेन इंपॉर्टेंस है वो साइट का नाम है दाउजली हदिंग। क्या नाम है? दाउजली हदिंग। कहाँ पे आया है? ब्रह्मपुत्रा वैली के अंदर है, आज के आसाम वाले रीजन के अंदर। और वहां पे एक स्टोन मिला है जिसका नाम है जेडेआइट। जेडेआइट का इंपॉर्टेंस ये है कि ये इंडिया में नहीं मिलता है। तो जो नियोलिथिक साइट है आपकी दाउजली हदिंग, उसके अंदर हम लोग ये कंक्लूड कर सकते हैं कि ये स्टोन चाइना से आता था and that means the people belonging to the Neolithic age.
They were aware about the China as well. तो हो सकता है कि ये साउजली दाउजली हदिंग है और इसके ऊपर ही आपका चाइना वाला रीजन आ जाता है। तो there can be a possibility कि ये दाउजली हदिंग से ऊपर की तरफ गए होंगे और यहाँ कहीं से इन्होंने व्यापार किया होगा या पत्थर वत्थर लेके आए होंगे, ठीक है। तो न्यूलिथिक पीरियड के अंदर इतना आपका कंक्लूजन होता है। अब देखो न्यूलिथिक के बाद स्टोन एज में दो इंपॉर्टेंट एजेस बनते हैं। एक तो आता है चालकोलिथिक पीरियड, कौन सा? चालकोलिथिक पीरियड, और दूसरा आता है मेगालिथिक पीरियड, ठीक है। मैं आपको यहाँ स्लाइड्स के अंदर ही लिख के समझा देता हूँ क्या क्या इंपॉर्टेंस है। चालकोलिथिक पीरियड का इंपॉर्टेंस ये है कि ये पीरियड तक आते आते कॉपर मिलना शुरू हो जाता है। क्या मिल जाता है? कॉपर और स्टोन का मिक्सचर बनना शुरू हो जाता है। अब देखिए कॉपर की डिस्कवरी कहाँ से होती है याद रखेगा, तो खेतरी करके जगह है। कौन सी जगह है? Khetri. Khetri is a place in Rajasthan जहाँ से आपको ये पूरा का पूरा चालकोलिथिक पीरियड के एविडेंसेस मिले हैं। और ये जो खेतरी करके जगह है, ये खेतरी को जब हम लोग पढ़ते हैं तो इसी के द्वारा हमको पता चलता है कि चालकोलिथिक पीरियड में कॉपर का डेवलपमेंट होना शुरू हो गया था। तो कॉपर के कारण बहुत बड़ी इंपैक्ट पड़ेगी। उसी तौर के ऊपर मेगालिथिक पीरियड ये साउथ इंडिया के अंदर शुरू हुआ था। कहाँ पे? साउथ इंडिया के अंदर। और कब शुरू होता है? तो चालकोलिथिक पीरियड शुरू होता है करीबन टेन थाउजेंड बीसी से लेके मैं कह सकता हूँ करीबन फोर थाउजेंड बीसी तक का पीरियड जो था, उस दौरान आपको कहीं ना कहीं चालकोलिथिक पीरियड मिलेगा। मेगालिथिक पीरियड की इंपॉर्टेंस क्या है? तो ये शुरू हुआ टेन थाउजेंड बीसी से, मेनली मैं कह सकता हूँ कि करीबन टू थाउजेंड बीसी तक चलता रहता है। तो मतलब ऐसी कहानी थी, या फिफ्टीन हंड्रेड बीसी मैं कह सकता हूँ, फिफ्टीन हंड्रेड बीसी के आसपास। मतलब कहानी ये थी कि मेगालिथिक पीरियड साउथ इंडिया के अंदर काफ़ी बना और यहाँ पे आयरन के टूल्स भी यूज होने शुरू हो गए, याद रखेगा। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि पोस्ट नियोलिथिक पीरियड, याद रहेगा सबको, post Neolithic period we find the development of metals. और मेटल्स के रूप में सबसे पहले कॉपर मिलता है नॉर्थ वेस्ट इंडिया या नॉर्थ इंडिया के अंदर। Khetri by the way is a place in Rajasthan, आपको समझा देता हूँ। और जो जो आयरन है वो आपको कहाँ पे मिलता है? साउथ के अंदर, ठीक है। तो ये दोनों का सिग्निफिकेंस आपको यूपीएससी कभी-कभी पूछेगा कि कहाँ से मिला है, कौन सी जगह से मिला है, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से आपका जो स्टोन है जो वो स्टोन एज के अंदर मेगालिथिक पीरियड और चालकोलिथिक पीरियड खत्म होता है। चालकोलिथिक में खेतरी मैंने आपको जगह बता दी जो राजस्थान के अंदर है। और मेगालिथिक पीरियड का इंपॉर्टेंस ये है कि आपको उसकी साइट्स मिलेगी इंडिया के अंदर, कहाँ कहाँ मिलती है। तो मेगालिथिक की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट है जिसका नाम है ब्रह्मगिरी, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है आपको? और एक और साइट है जिसका नाम है आदि चनल्लूर। क्या नाम है? ब्रह्मगिरी एंड आदि चनल्लूर। अब थोड़ा बहुत मेगालिथिक एज के बारे में समझा ही देता हूँ। अब देखिए मेगालिथिक एज का पीरियड का इंपॉर्टेंस क्या है, what is the importance of megalithic period. हाँ, तो मेगालिथिक पीरियड लिखते रहिएगा, साउथ इंडिया के अंदर डेवलप हुआ था मेनली, और साउथ इंडिया के अंदर अगर आप देखोगे तो लार्ज स्टोन बोल्डर्स को यूज किया गया था, लार्ज स्टोन बोल्डर्स को यूज किया गया था। अब लार्ज स्टोन बोल्डर्स का इंपॉर्टेंस क्या है सर, कि ये जो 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 आ, मैं कह सकता हूँ कि जो स्टोन बोल्डर्स थे हमको दो जगह से मिले हैं। एक तो ब्रह्मगिरी ब्रह्मगिरी नाम की जगह मैंने आपको अभी बताई, और दूसरी कौन सी थी, आदि चनलूर, आदि चनलूर करके जो जगह थी वहां से आपको मिलती है। ये दोनों के दोनों स्टोन बोल्डर्स का इंपॉर्टेंस ये था कि आपको बड़े से स्टोन बोल्डर्स मिले और उसके नीचे उसके नीचे आपको कहीं ना कहीं बरियल की साइट्स मिलती है। बरियल की साइट समझ में आती है आपको कि आदमी को दफनाया गया था। सो से फॉर एग्जांपल ये एक स्टोन है, ये आजू बाजू में भी उसके स्टोन के पत्थर रखे गए हैं, गेटिंग my point. तो ऑल दिस थिंग शोज, ये सब चीजें दर्शाता है, ये सब चीजें दर्शाता है कि आपके जो स्टोन बोल्डर्स थे, आपके जो स्टोन बोल्डर्स थे उसके नीचे ये जो डेड बॉडीज को दफनाया जाता था और कभी-कभी उसके अंदर आपको आयरन के टूल्स मिलते हैं, ठीक है। तो इसके लिए जो मेगालिथिक पीरियड उसका इंपॉर्टेंस ये है कि ये साउथ इंडिया के अंदर डेवलप हुआ था और बड़े स्टोन के टूल्स के नीचे डेड बॉडी को दफनाया जाता था। इसका टाइम फ्रेम हम लोग लिख सकते हैं टेन थाउजेंड बीसी ऑनवर्ड से ये शुरू हुआ और फिफ्टीन हंड्रेड बीसी तक चलता रहा, या मैं कहूँगा उससे भी थोड़ा आगे चलता रहेगा। इवन जब नॉर्थ इंडिया के अंदर उस दौरान वैदिक एज की शुरुआत हो गई थी, किसकी, वैदिक एज की शुरुआत हो गई थी, तब भी आपका मेगालिथिक एज साउथ के अंदर चलता रहा था, ठीक है। तो मेगालिथिक पीरियड के बारे में आपको इतना पॉइंट पता होना चाहिए। आयरन टूल्स का इंपॉर्टेंस बहुत बढ़ जाता है। और एक और एज मैंने आपको बता दिया, चालकोलिथिक। चालकोलिथिक में इंपॉर्टेंस क्या है सर, तो चालकोलिथिक का इंपॉर्टेंस ये है कि आपको कॉपर का एविडेंसेस मिलता है और कॉपर के टूल्स के आधार के ऊपर पूरा का पूरा डेवलपमेंट चलता रहेगा, ठीक है। तो Adichanallur and Brahmagiri two important sites of megalithic. और इस तरह से आपको मेनली जो जो पेलियोलिथिक, नियोलिथिक, मेगालिथिक और चालकोलिथिक एज था उसके साइट्स बता दिए। एक इंपॉर्टेंट साइट्स आपको मीसोलिथिक पीरियड के बारे में बता देता हूँ। मीसोलिथिक में अलग से कोई साइट अगर आपको पूछ सकता है वो है Langhnaj. Langhnaj is is a place in Gujarat. यहाँ कहीं पे अहमदाबाद के पास आया है, टुवर्ड्स गांधीनगर आया है, गांधीनगर से थोड़ा नॉर्थ की तरफ आया है, नॉर्थ गुजरात में, बट आपको ये पता होना चाहिए मीसोलिथिक एज है। बाकी Bhimbetka continued as a site for Palaeolithic, Mesolithic and the Neolithic period, ठीक है। तो भीमबेटका के अंदर जो एविडेंसेस मिले हैं वो सब एज के अंदर से मिले हैं, तो ऐसा नहीं कि खाली एक एज का इंपॉर्टेंस है भीमबेटका के अंदर, all the ages are important in Bhimbetka, ठीक है। तो ये मेहरगढ़ का इंपॉर्टेंस हो गया। अब थोड़ा बहुत स्टोन एज से आगे चलते हैं और इंडस वैली सिविलाइजेशन की तरफ जाते हैं। अब देखिए कॉपर का एज का शुरुआत हो गया टेन थाउजेंड बीसी, मैंने आपको बता दिया कौन सा एज था, चालकोलिथिक पीरियड था। वहां से थोड़ा आप आगे चलते हैं, अब इंडस वैली सिविलाइजेशन की तरफ चलते हैं। अब इंडस वैली सिविलाइजेशन की इंपॉर्टेंस क्या है, तो यहाँ पे हमको जो स्टोन के टूल्स है, स्टोन के टूल्स है वो मेनली अगर आप देखोगे हमको मिलते हैं और आर्कियोलॉजी मिलती है। आर्कियोलॉजी का मतलब क्या है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो लोग हैं उनके द्वारा जो कुछ कुछ रिमेन्स छूट गए हैं उन सब के हिस्ट्री को पढ़ के हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन को समझ पाते हैं। और ये अर्बन सिविलाइजेशन थी, ये शहरी सभ्यता थी। अब इसकी इंपॉर्टेंस क्या है थोड़ा बहुत समझा देता हूँ, ठीक है। अब इंडस वैली सिविलाइजेशन चार फेजेस के अंदर डेवलप हुआ। करीबन 2500 बीसी के आसपास डेवलपमेंट होना इसका शुरू होता है। कब होता है? तो हम लोग अज्यूम करते हैं 2500 BC and it continues up till 1600 BC। कब तक चलता है? 1600 बीसी तक चलता रहता है, ठीक है। तो Indus valley civilization mainly deals with region जो 2500 बीसी से शुरू करके 1600 बीसी तक चलता रहेगा। चार फेजेस के अंदर इसका इवोल्यूशन हुआ और इसका ज्योग्राफिकल एक्सटेंट क्या है तो पहला तो आपको ये पता होना चाहिए। ज्योग्राफिकल एक्सटेंट अगर आप कहीं ना कहीं देखोगे तो आपको यहाँ से मिलेगा। एक तो नाम है सोक्टाको करके जगह है, दिख रहा है आपको। Soktako is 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 a region mainly which is located in the in the north west part of the country, मतलब आज का तो बलूचिस्तान वाला रीजन हो गया। ऊपर अगर आप देख पा रहे होगे तो जम्मू के पास एक जगह है मंडा, ये मंडा नाम की जगह तक फैला हुआ था। नीचे साउथ में अगर आप देखोगे तो इसकी इंपॉर्टेंट साइट्स आपको मिलेगी Daimabad. Daimabad is in Maharashtra and on the on the western front, मतलब मैं कहूँगा ऑन द ईस्टर्न साइड आपको आलमगीपुर करके जगह मिलती है, आलमगीपुर करके जगह मिलती है विच इज़ नियर मेरठ। और कहा जाता है कि ये चार के रीजन्स के अंदर फैली हुई एक सिविलाइजेशन को हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन के रूप में पहचानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारी साइट्स मिले हैं। अब आपको क्वेश्चन कहाँ से आता है? इनकी साइट्स के ऊपर से ही क्वेश्चन आता है। Mainly the question is asked कि भाई ये साइड से क्या मिला, फलानी साइड से क्या मिला, हाँ, तो आपको ये एविडेंसेस था उसके ऊपर से भी कभी ना कभी क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। तो यू शुड नो कि हड़प्पन सिविलाइजेशन की इंपॉर्टेंस क्या थी। अब सबसे पहले हड़प्पन सिविलाइजेशन को अर्बन सिविलाइजेशन क्यों कहते हैं उसको समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब हड़प्पन सिविलाइजेशन क्यों कहते हैं सर हड़प्पन सिविलाइजेशन को? क्योंकि हड़प्पा के ज़्यादातर सिटीज़ थे उनको टाउन प्लानिंग सिस्टम के तहत बनाया गया था। टाउन प्लानिंग सिस्टम का मतलब क्या था कि कोई भी आपका शहर है, आपका कोई भी शहर है, उसके रास्ते एक दूसरे को 90 डिग्री के ऊपर इंटरसेक्ट करते थे। जैसे कि मैं अभी आपको ड्रॉ करके बता रहा हूँ, ये 90 डिग्री का इंटरसेक्शन हो गया। और मेनली इनके रास्तों की खासियत ये हुआ करती थी कि ये जो रास्ते इन्होंने लेआउट किए थे वो ग्रिड पैटर्न के अंदर किए थे, ठीक है। तो 90 डिग्री जो एक दूसरे को हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली क्रॉस करेंगे तो वो ग्रिड पैटर्न के अंदर आपको मिलते रहेंगे। ये आज के मॉडर्न डे सिटीज़ जैसे चंडीगढ़, गांधीनगर सिटीज़ है, वो आपको वैसे मिल जाता है। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या थी, तो इनके जो घर है, इनके जो घर है, इनके घर का लेआउट भी आपको पता होना चाहिए। इंडस वैली सिविलाइजेशन के सिटीज़ जो थे, वो सिटीज़ के जो घर थे, जैसे ये घर है, ये घर कहीं ना कहीं मेन रोड के ऊपर नहीं खुलता था और इसका घर का जो ओपनिंग था वो ओपनिंग साइड वाले दरवाजे से होता था। मतलब क्या था कि से फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक रोड जा रहा है, से फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक रोड जा रहा है, ये रोड के ऊपर अगर घर होगा तो घर की जो एंट्री होगी वो एंट्री कहीं यहाँ पे होगी। समझे कि नहीं समझे? क्यों? क्योंकि अगर मेन रोड के ऊपर एंट्री कर दी तो ट्रैफिक वाफिक का लोचा हो जाएगा। ठीक है, चलो यहाँ पे आ जाते हैं हम लोग। तो पहले ग्रिड पैटर्न पता होना चाहिए। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि इनके जो रास्ते चलते थे ना, इनके जो रास्ते चलते थे वो रास्तों की डिजाइन ऐसी हुआ करती थी, वो नॉर्थ टू साउथ स्लोप में हुआ करते थे। नॉर्थ टू साउथ स्लोप का मतलब क्या होता है कि इनके जो सिटीज का जो ढाल था वो नॉर्थ टू साउथ हुआ करता था। एक ये पॉइंट पता रहना चाहिए। तो रास्ता यूँ स्लोपिंग पैटर्न के अंदर आपका चलेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इनके सिटीज के अंदर आपको जो रोड सिस्टम है उसके अंदर ये भी पता होना चाहिए कि इसके नीचे ही ड्रेनेज लाइन भी चलती थी। तो रोड्स के नीचे ही आपकी ड्रेनेज चलती थी और रोड्स के नीचे ड्रेनेज चलती है तो उसका इंपॉर्टेंस ये समझाता है कि इन्होंने जब रास्ते बनाए, इन्होंने जब रास्ते बनाए तो रास्तों के नीचे ही इन्होंने ड्रेनेज की व्यवस्था भी कर दी। ठीक है, तो ये भी एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट होगी आपको ड्रेनेज सिस्टम के अंदर। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इनके सिटीज के अंदर हम लोग जो जो ग्रिड पैटर्न के अंदर याद रखते हैं वो आपको ये भी पता होनी चाहिए कि because of the sloping pattern of the roads, the roads used to slope from north to south direction. इनके जो रास्ते थे वो नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन में स्लोप किया करते थे। उससे इंपॉर्टेंस या उसका सिग्निफिकेंस क्या आएगा मेनली अगर आप देखेगा तो जो आपका सॉलिड वेस्ट है, सॉलिड वेस्ट का मतलब क्या होता है, मेनली uh, जो आपका uh, कचरा है मेनली uh, वो भी कहीं ना कहीं आप वो ढलान के ऊपर वो वेस्ट हो जाएगा। ठीक है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह इकट्ठा हो पाएगा और आप उसको अच्छी तरह से मेंटेन कर पाओगे शहर को। ठीक है, तो एक इतना पॉइंट आपको रास्तों के बारे में पता होना चाहिए। दूसरी इंपॉर्टेंट पार्ट क्या थी सर, तो दूसरी इंपॉर्टेंट पार्ट इनके सिटीज के अंदर ये थी कि शहर को दो पार्ट के अंदर डिवाइड किया जाता था, western part and the eastern part. Western part के अंदर एक फोर्ट बनाया जाता था, ये फोर्ट को कहा जाता था सिटाडेल, और ये सिटाडेल हमेशा अगर आप देखेगा तो थोड़े बहुत हाइट के ऊपर रहेगा। हाइट के ऊपर का मतलब क्या है कि वहाँ पे थोड़ी लोग है ना, एक प्रकार की एक ऐसी ऐसी सिचुएशन जहाँ पे थोड़ी हाइटेड एरिया में लोग रहा करते थे। ठीक है, ईस्टर्न एरिया आपका आ, मैं कहूँगा प्लेन एरिया हुआ करता था, ये फ्लैट एरिया हुआ करता था जहाँ पे कोई हाइट आपको नहीं दी जाती थी। और बहुत लोग का कहना है कि ये जो सिटाडेल है उसी के अंदर ही रूलिंग क्लास, मतलब इनका जो शासक वर्ग है वो भी रहा करता था। ठीक है, तो एक ये भी पॉइंट आपको इसके अंदर से पता होना चाहिए। दूसरी अर्बन सिविलाइजेशन की इंपॉर्टेंस क्या थी कि इनके सिटीज के अंदर बहुत बड़ा ट्रेड एंड कॉमर्स भी बना, और because the trade and commerce development is a part of the urban civilization on large scale, जब बहुत सारे बना तो बहुत सारे सिटीज़ में आपको बहुत सारी पॉलिटिकल मैं कहूँगा कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी मिलती रहेगी। ओके, तो एक आपका इतना पॉइंट हो गया। अब इसके जो सिटीज़ थे वो सिटीज़ का मैंने आपको मैप अभी थोड़ी देर पहले बताया। ये सिटीज़ के मैप के अंदर आपको पॉइंट पता होना चाहिए कि ये सिटीज़ का इंपॉर्टेंस क्या क्या था, ठीक है। अब देखिए जैसे कि मैं आपको कह सकता हूँ कि जब हम लोग ने ये सिटीज़ को पढ़ते हैं और इसको एनालिसिस करते हैं तो इनके सिटीज़ के द्वारा क्या पता चला, तो मेजोरिटी सिटीज़ जो थे वो टू एरियाज के अंदर डिवाइडेड थे। मतलब एक मैंने बताया ईस्ट और वेस्ट, बट एक एक सिटी है जिसका नाम है धोलावीरा। क्या नाम है? Dholavira. Dholavira is a place which is located in Gujarat. यहाँ कहीं पे लोकेटेड है, ये ये रहा Dholavira, it's in Kutch. And you will find कि Dholavira which a place in Gujarat which is divided into three areas. हाँ ठीक है, तो उनका ईस्ट वेस्ट और बीच में कॉमन एरिया भी आ जाता है जो एक प्लेन ग्राउंड के रूप में था। इतना पॉइंट आपको पता होना चाहिए जो सिटीज के अंदर आपके कहीं ना कहीं डेवलपमेंट हुए। दूसरे सब सिटीज के अंदर आपको टाउन प्लानिंग की यूनिफॉर्मिटी मिलती रहेगी, ठीक है। तो टाउन प्लानिंग की यूनिफॉर्मिटी आपको हर एक सिटी के अंदर मिलती है। We found uniformity in the town planning, okay, we don't have any other problem in that. वो बहुत क्लियर कट एरिया हमको मिल जाता है। दूसरा वाटर मैनेजमेंट के ऊपर चलते हैं। अब ये शहरों की खासियत क्या थी सर कि इनके शहरों के अंदर वाटर मैनेजमेंट बहुत ही अच्छा था, मतलब पानी काफ़ी अच्छा हुआ करता था। अब हड़प्पन्स पानी कहाँ से लेके आते थे? इनके जितने भी सिटीज़ थे वो याद रखेगा कि वाटर इनके जो भी सिटीज़ थे वो वाटर फ्रंट के ऊपर थे। वाटर फ्रंट का मतलब क्या है कि मेजोरिटी सिटीज़ वो located on the river banks. हाँ, इसके लिए इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन कहते हैं ना, क्योंकि इंडस नदी के किनारों के ऊपर इन लोग की ज़्यादातर शहरों की स्थापना हुई। दूसरी, इन्होंने बहुत सारे वेल्स भी बनाए और बहुत सारे स्टेप वेल्स भी बनाए। स्टेप वेल्स समझ में आता है आपको? स्टेप वेल्स का मतलब ये होता है कि हम लोग जिसे एट टाइम से आपने देखा होगा कि बहुत बड़ा पानी का एक रिजर्वायर होगा और रिजर्वायर के अंदर आप सीढ़ी से उतर सकते हो, ठीक है। तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे, स्टेप वेल के रूप में भी पहचानते हैं, है ना। तो you will find कि say for example this is your water body, this is your water body, इसमें पानी है और आप यहाँ पे खड़े हो तो you will be able to enter down, okay, आप नीचे उतर सकते हो, उसको स्टेप वेल कहते हैं, ओके। तो ये हड़प्पन्स ने बनाया था। स्टेप वेल कहाँ पे बनाया था याद रखिएगा, धोलावीरा के अंदर इन्होंने स्टेप वेल बनाया हुआ है। वेल्स सबसे ज्यादा मतलब कुआँ आपको कहाँ से मिला है, तो मोहनजोदारो करके जो जगह है वहां से आपको अच्छे खासे कुएं मिल जाते हैं, मतलब वेल्स मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट आपको पता होने चाहिए। हड़प्पा में आपको कम कुएं मिलते हैं। Harappa is located by the way on the river Ravi. Ravi नदी के किनारे आपको हड़प्पा मिल जाएगा। आपको थोड़ा बहुत सिग्निफिकेंस वाटर के बारे में पता होना चाहिए। दूसरा वाटर का इंपॉर्टेंस क्या था इनका, तो इनका वाटर का इंपॉर्टेंस था ये ड्रेनेज सिस्टम।
ड्रेनेज सिस्टम की इंपॉर्टेंस क्या थी? तो एक तो आपने जब रास्ते बनाए तो रास्तों के नीचे इन्होंने ड्रेनेज लाइंस भी बिछा दी, समझे कि नहीं समझे? और ड्रेनेज लाइंस की लोकेशन क्या थी? तो ड्रेनेज सिस्टम भी नॉर्थ टू साउथ ही फ्लो करता था। नॉर्थ टू साउथ क्यों? क्योंकि आपका जो घर है वहाँ से पानी बहता बहता नीचे चला जाएगा और पानी को ग्रेविटी के अंतर, ग्रेविटी का मतलब क्या होता है कि एक मैं कहूँगा कि ढाल देके उसको, ढलान देके उसको फ्लो कराया जाता था। So whenever the water is being flown under a gravity, जब उसको पानी को ग्रेविटी के तहत फ्लो कराया जाएगा तो उसका एक अलग ही सिग्निफिकेंस उभर के आएगा, ठीक है। तो ये आपका ड्रेनेज सिस्टम का एक सिग्निफिकेंस आपको कहीं ना कहीं मिलता रहेगा। दूसरी इंपॉर्टेंस पॉइंट क्या थी, याद रखिएगा ड्रेनेज सिस्टम में कि हर एक हाउस के साथ कनेक्टेड था, every house was connected to the drainage system, ठीक है। तो वो भी वाटर मैनेजमेंट दर्शाता है। और Harappans were the first persons, याद रखिएगा, to use the sanitation. In fact इनके बहुत सारे हाउसेस के अंदर हमको टॉयलेट भी मिले हैं, ठीक है। तो ये लोग बाहर नहीं जाया करते थे। स्वच्छ भारत का आपको एग्जाम्पल हड़प्पन्स के अंदर मिल जाएगा, ओके। तो इतना पॉइंट आपको हड़प्पन सिटीज के बारे में main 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 thematic perspective से पता होना चाहिए, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इनके शहर से क्या-क्या चीजें मिली है, what we have found in the cities, ठीक है। तो हड़प्पन सिटीज में हमको क्या-क्या मिला है, याद रखिएगा। तो एक तो आपको ग्रेट बाथ मिला है, ये दर्शाता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग आ, वो है ना कि एक, एक प्रकार से थोड़े बहुत अवेयर हुआ करते थे। ग्रेट बाथ कहाँ मिला है? तो मोहनजोदारो के अंदर मिला है। कहाँ पे मिला है? मोहनजोदारो के अंदर मिला है। दूसरा आपको सिटीज के अंदर क्या मिला है? तो आपको ग्रैनरी मिली है। ग्रैनरी अगर आप देखिएगा तो ये चीज दर्शाती है कि इनका एग्रीकल्चर के अंदर काफी बड़ा ग्रोथ हुआ होगा। क्यों? क्योंकि जब एग्रीकल्चर का ग्रोथ होता है तो सरप्लस बनती है ना चीजें, और चीजें जब सरप्लस बनेगी तो उसको स्टोर करना पड़ेगा। स्टोर कहाँ करोगे? तो उसके लिए आपने ग्रेनरी बना दी, ठीक है। ये ग्रेनरी आपको मोहनजोदारो एंड हड़प्पा इन दोनों विस्तारों के अंदर मिलती है। तो ये सब चीज भी आपको कहीं ना कहीं से दर्शाती है। ये आपका मैंने आपको स्टेपवेल बताया, ये स्टेपवेल हमको धोलावीरा के अंदर से मिला है और यहाँ से अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये सीढ़ी उतर के आप नीचे कुएं के अंदर जा सकते हो, फिर कुएं में ना गिर जाना, ठीक है। दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ पे हमको रिजर्वायर्स मिले हैं और ये रिजर्वायर्स की इंपॉर्टेंस ये है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग ने वाटर बॉडीज बना के उसको जोड़ने की भी कोशिश की थी, ठीक है। तो इतना इनका अर्बन सिविलाइजेशन या urban aspect of Indus valley civilization हो गया। अब अर्बन एस्पेक्ट के साथ साथ अब समझने की कोशिश करते हैं कि इनकी इकोनॉमिक, सोशल एंड आर्ट्स के प्रति लाइफ कैसी हुआ करती थी, ठीक है। अब इंडस वैली सिविलाइजेशन की इंपॉर्टेंस क्या है, तो मैंने आपको बता दिया कि ये अर्बन सिविलाइजेशन था। अर्बन का मतलब है कि ये लोग व्यापार करते थे और ट्रेडिंग भी किया करते थे। अब व्यापार और ट्रेडिंग कब पॉसिबल होगा? जब एग्रीकल्चर अच्छा डेवलपमेंट हुआ होगा, ठीक है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन की इंपॉर्टेंस ये है कि इनका जो इंडस्ट्री और ट्रेड था वो ट्रेडिंग, इंटरनल ट्रेडिंग तो हुआ ही करता था, Even they were the person who to trade with external areas. External areas का मतलब मतलब है कि भारत के बाहर भी ट्रेडिंग किया करते थे। जैसे लोथल से इनका ट्रेडिंग चलता था आज के ओमान की तरफ, उसी तौर के ऊपर लोथल से ही ट्रेडिंग हुआ करता था आज के दिलमुन की तरफ। Dilmun is present Bahrain I would say. And कहा जाता है कि यहाँ से ये लोग अंदर की तरफ भी जाते थे in the present day Mesopotamia. Mesopotamia जो ईरान का सिविल इराक का सिविलाइजेशन है, यूफ्रेट्स टाइग्रिस वाले रीजन में, वहाँ पे भी ये लोग जाया करते थे, ठीक है। तो आपको ये पॉपुलेशन से स्क्रिप्ट नहीं पता चली है तो जितना जल्दी पता चलेगा उतना ही आपका हिस्ट्री बदल जाएगा। खैर इनकी इंपॉर्टेंस क्या थी, इन्होंने ना बहुत सारे जो जो स्टैचूज बनाए, इन्होंने आर्ट एंड क्राफ्ट की जो अलग अलग चीज़ें बनाई, उससे इंडस वैली सिविलाइजेशन को हम लोग समझ सकते हैं कि इनके द्वारा बनाई गई जो चीज़ें थी उसका क्या कल्चरल सिग्निफिकेंस चलता है, उसका क्या इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस चलता है। जैसे आपको बहुत सारे स्टोन के स्टैचूज मिल जाएँगे, उससे भी हम लोग अज्यूम कर सकते हैं कि ये बनाने वाले जो क्राफ्टमैन थे वो अलग-अलग चीज़ें बनते थे, ठीक है। अब देखो इंडस वैली सिविलाइजेशन की इंपॉर्टेंस क्या है। यहाँ पे ब्रॉन्ज का क्राफ्ट बहुत बना, ब्रॉन्ज आर्ट को बहुत डेवलप किया गया। ब्रॉन्ज आर्ट का मतलब क्या है सर, कि इन्होंने जो भी बनाया है, जो भी चीज़ें बनाई हैं वो ब्रॉन्ज के अंदर बनाई है। मेनली अगर आप देखो कांसे की चीज़ें बनाई गई है, ठीक है। तो you will find कि ब्रॉन्ज कहाँ से आता था, तो ब्रॉन्ज मेनली अगर आप देखोगे तो कॉपर और टीन का मिक्सचर है, कॉपर और टीन। अब देखो कॉपर तो कहाँ पे मिलता था, तो मैंने आपको बताया copper we used to get at a place called as Khetri. Khetri is in Rajasthan, अभी थोड़ी देर पहले बता दिया मैंने आपको स्टोन एज के अंदर। टीन कहाँ से लेके आते थे, याद रखिए, tin used to get from Afghanistan. ये टीन कहाँ से लेके आते थे, अफगानिस्तान से लेके आते थे, ठीक है। तो ये दोनों को मिक्स करके इन्होंने ब्रॉन्ज की अलग-अलग आर्ट बनाई, अलग-अलग टेक्निक्स बनाई स्टोन स्टैचूज के रूप में। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टैचूज स्टोन के अंदर बनाई जाती है by the people belonging to the Indus Valley civilization. ये भी एक उनका सिग्निफिकेंस आपको कहीं ना कहीं मिलता रहेगा, ठीक है। तो आपको ये पॉइंट भी पता होना चाहिए कि ये कैसे इनकी डेवलपमेंट चलती है। दूसरी आपको जो जो मेन मेन स्टैचूज मिले उसको समझा देता हूँ। जैसे आपको ये स्टैचू मिला है, इसे बहुत सारे लोग कहते हैं ये बियर्डेड मैन है, और शायद इनका इंटरप्रिटेशन बहुत लोग कहते हैं कि ये उनका राजा भी होगा। This might be the priest king, ये प्रीस्ट किंग भी हो सकता है। तो there is theory in fact. Okay, ये मेनली बियर्डेड मैन जो मिला है आपको कहाँ से मिला है याद रखेगा, तो that is guy we found from Mohenjodaro. उसके साथ साथ एक मेल टॉर्सो मिला है, if you can see, आपको आधा मेल टॉर्सो है, मतलब उसमें सर नहीं है ना ही पैर है। ये मेल टॉर्सो कहाँ से मिला है याद रखेगा, ये हड़प्पा से मिला है, ये स्टोन का है। वी ऑल्सो फाउंड मेनली अगर आप देखेगा तो आपको एक ब्रॉन्ज डांसिंग गर्ल मिली है।
मोहनजोदारो से। ये डांसिंग गर्ल की इंपॉर्टेंस ये है कि ये चीज़ दर्शाती है कि ये लोग डांस वांस के अंदर भी इम्पोर्टेंस रखा करते थे और इससे भी हमको कहीं ना कहीं अजम्पशन मिलता है। एक और ब्रॉन्ज बुल मिला है। ब्रॉन्ज बुल कहाँ से मिला है? मोहनजोदारो से, ठीक है। तो ये ये जो ब्रॉन्ज बुल है, ये ब्रॉन्ज बुल भी दर्शाता है कि भाई ये जो हड़प्पन लोग हुआ करते थे, ये हड़प्पन का क्या सिग्निफिकेंस आर्ट एंड क्राफ्ट के अंदर था, ठीक है। तो आर्ट एंड क्राफ्ट को लेके इतना पॉइंट पता होना चाहिए। दूसरा हड़प्पस के अंदर हमको क्या क्या चीज़ मिले हैं? हमको सील्स मिले हैं। अब सील्स का मतलब क्या होता है कि क्ले से बने हुए हैं मेनली। अगर आप देखोगे ऑब्जेक्ट आपको मिलेंगे जो दो इंच बाय दो इंच की साइज के होंगे और उसके ऊपर कोई चीज़ें पेंट की गई होगी या किसी ना किसी को बनाया होगा। जैसे यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हो तो आपको यूनिकॉर्न सील मिला है और कुछ कुछ सील्स में आपको पशुपति मतलब शिवजी दिखे हैं, ठीक है। तो कोई कहता है कि the Harappans were the worshippers of Shiva, और ये सील्स के ऊपर आपको बहुत सारे एनिमल्स मिल जाते हैं। ये एनिमल्स कौन से कौन से मिलते हैं याद रखेगा, तो you find a bull animals के रूप में, you find an elephant, elephant elephant भी आपको इसके अंदर से मिलता है। फिर उसके साथ साथ और क्या मिलता है, तो you find a tiger, आपको एक टाइगर मिलता है। And we also find a deer, हमको डियर भी मिल जाता है, ठीक है। और एक और चीज हमको मिलती है वो है राइनोसरस। क्या मिलता है? राइनोसरस। तो हड़प्पन सिविलाइजेशन के दौरान आपके इतने सारे एनिमल्स एग्जिस्ट किया करते थे, इन सब की नॉलेज भी आपको होनी चाहिए, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट हड़प्पन्स के अंदर याद रखेगा, आ, उनके जो सील्स है उसके ऊपर हड़प्पन्स के स्क्रिप्ट पता चलती है। और ये स्क्रिप्ट क्या हुआ करती थी? इनकी स्क्रिप्ट थी बूस्ट्रोफीडन। क्या थी? बूस्ट्रोफीडन स्क्रिप्ट। हाँ, तो ये बुल लाइक चलती थी और इनकी स्क्रिप्ट में मछली का इंपॉर्टेंस बहुत है। The significance of fish can be seen in the Harappan script as well. आपको इन दोनों के बारे में पता होना चाहिए। हड़प्पन्स के अंदर जो लोग थे उनके उनके दौरान हमको ये भी पता चला कि हड़प्पन्स ने बहुत सारे बीड्स और ऑर्नामेंट्स पहनते थे। इन लोग को शौक था ज्वेलरी का। तो जैसे ये कोई इंसान है जो हड़प्पा से बिलोंग करता है, इसने कोई ज्वेलरी पहन के रखी है, ऐसा ऐसा सजा के रखा है अपने आप को, ठीक है। तो आपको बीड मेकिंग फैक्ट्री मिलती है, बीड मेकिंग फैक्ट्री मिलती है। कहाँ पे मिलती है बीड मेकिंग फैक्ट्री? याद रखेगा, एक लोथल के अंदर मिलती है और दूसरी कहाँ मिलती है? चानूदरो के अंदर। कहाँ पे? चानूदरो के अंदर। चानूदरो एंड लोथल ये दोनों जगह है which are the bead making factory places for the Indus Valley people, ठीक है। तो इंडस वैली के अंदर आपको इतना पॉइंट पता होना चाहिए when it comes to art and craft. अब आर्ट एंड क्राफ्ट के साथ साथ इंडस वैली सिविलाइजेशन को लास्ट हम लोग जो देखेंगे उनका रिलीजन क्या हुआ करता था, ठीक है। अब देखिए रिलीजन की जब हम लोग बात करते हैं ना इंडस वैली सिविलाइजेशन में, तो we are not absolutely sure कि इनका रिलीजन कैसे हुआ करता था और किसको वर्शिप किया करते थे। बट uh, इनके दौरान एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये लोग आइडल वर्शिपर्स थे। ये चीज़ बहुत क्लियर कट है। क्यों आइडल वर्शिपर्स थे? क्योंकि ड्यूरिंग दिस पीरियड जब ये लोग ने इनफैक्ट मूर्तियां बनाई तो उसमें हमको एक इमेज मिली है, एक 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 आपको टेराकोटा की इमेज मिली है। टेराकोटा अगर आप देखोगे तो एक क्ले का पत्थर, एक, एक, एक पत्थर का या क्ले का प्रकार है, वहाँ पे आपको मदर गॉडेस की इमेज मिल जाती है। लोग कहते हैं कि शायद उसको पूजते होंगे। दूसरा जो मैंने अभी आपको सील बताया ना, कौन सा था, पशुपति का सील, अभी हमने देखा जस्ट, हाँ ये वाला, हाँ। तो लोग कहते हैं कि ये जो शील है ये पशुपति का सील है, ये शिवजी को दर्शाता है और शायद हड़प्पन शिवजी के वर्शिपर भी थे। तीसरी थियरी ये भी कहती है कि ये लोग नेचर वर्शिपर्स भी थे, ठीक है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंतर्गत अगर आपको पूछता है कि इन लोगों ने कैसा डेवलपमेंट किया और किस तरह से आगे चले, तो आपको इतना पॉइंट इंडस वैली सिविलाइजेशन में पता होना चाहिए कि ये लोग नेचर वर्शिपर्स भी थे, इन्होंने आइडल वर्शिप भी किया था और इन्होंने शिवजी को भी कहीं ना कहीं मानते थे। प्रोटो शिवा जो जो पशुपति का सील है उसको भी वर्शिप किया करते थे, ये भी चीज़ें दर्शाती रहती है। अब फाइनली इंडस वैली सिविलाइजेशन में आ, हमको और क्या क्या चीज़ें मिलती है कहाँ से, तो पहले वो समझा देता हूँ मैं और उसके बाद फिर हम लोग उसको कंक्लूड करेंगे। अब हम लोग मेन मैप के ऊपर चले जाते हैं। मेन मैप से हमको बहुत सारी चीज़ें पता चल जाती है कि क्या क्या सिग्निफिकेंस कहाँ कहाँ से मिला है। अब देखिए, Harappa and Mohenjodaro, Harappa and Mohenjodaro, this are the two most important sites. Other than that which are the important sites, तो मैंने आपको बताया लोथल। अब लोथल में क्या इंपॉर्टेंस है सर? लोथल में एक तो पोर्ट मिला है आपको, ये दर्शाता है कि ये लोग यहाँ पे शिपिंग किया करते थे। दूसरी लोथल की इंपॉर्टेंस क्या है, what is the importance of Lothal? तो लोथल में आपको राइस हस्क मिले हैं। राइस हस्क, हाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। This is the only place जहाँ पे आपको राइस राइस के दाने मिल गए हैं। जैसे हमने स्टोन एज के अंदर देखे थे ना राइस के दो प्लेसेस, आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। राइस हस्क आपको लोथल के अंदर मिला है। दूसरा लोथल में आपको फायर ऑल्टर मिल गया है। फायर ऑल्टर, फायर ऑल्टर का मतलब क्या होता है? हवन कुंड, हाँ ठीक है। तो शायद हो सकता है कि ये लोग अग्नि को वर्शिप किया करते थे। एक और जगह है कालीबंगन। कालीबंगन के अंदर भी आपको फायर ऑल्टर मिलते हैं। फायर ऑल्टर का मतलब ये होता है कि हवन कुंड आपको यहाँ पे भी मिला है, यहाँ पे बैंगल्स भी मिली है, ठीक है। तो आपको बैंगल्स मिलती है, बहुत इंपॉर्टेंट केस के अंदर। एक और जगह जो राखी गढ़ी करके जगह है, अगर आप को थोड़ी बहुत जानकारी होगी, Rakhi Garhi is the biggest site, ये सबसे बिगेस्ट साइट है जो आज की तारीख में इंडस वैली सिविलाइजेशन को रिप्रेजेंट करती है। ये ये नॉर्थ इंडिया में हरियाणा वाले रीजन के अंदर आई हुई है, ठीक है। आपको ये पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ से क्या क्या चीज़ें मिली हुई है मेनली, ठीक है। बाकी तो और बहुत सारी जगह आपको मिल जाएगी, बट जो जो मुझे लग रहा है इंपॉर्टेंट आपको उसकी मेन मेन लोकेशन बता देता हूँ। ये रहा राखी गढ़ी, ठीक है। तो कालीबंगन मैंने आपको बता दिया, लोथल बता दिया, धोलावीरा बता दिया, ठीक है। तो आप आपको इतने इतने पॉइंट्स मेनली पता होने चाहिए कि कहाँ से क्या क्या चीज़ें मिल गई है। Drainage system, grid like pattern, civic system और एक पूरा जो सेटअप था वो सेटअप को हमने समझने की कोशिश की as a part of the Indus Valley civilization. Okay, अब लास्ट कंक्लूड करते हैं उनकी बरियल प्रैक्टिसेस को लेके। अब हमने बहुत सारी साइट्स को देखा, वहाँ से हमको बरियल प्रैक्टिसेस में आपको इस प्रकार के स्केलेटल रिमेन्स मिले हैं। स्केलेटल रिमेन्स का मतलब क्या होता है कि आपको हड्डियों के ढांचे मिले हैं। अब उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, उससे हमको पता चलता है कि लोथल्स के अंदर एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस ये मिला कि यहाँ पे आपको पैर ऑफ स्केलेटन मिला है। पैर ऑफ स्केलेटन का मतलब क्या है, बहुत लोग कहते हैं कि ये शायद हस्बैंड और वाइफ हुआ करते थे, ये शायद हस्बैंड और वाइफ हुआ करते थे, इन दोनों ने मिलके इनफैक्ट अपने आप को बरी कर दिया, या दोनों का साथ में डेथ हुआ होगा तो सोसाइटी ने उन सबको साथ में बरी कर दिया, there can be a possibility. तो लोथल में दूसरी हमको पॉट बरियल्स मिलते हैं। पॉट बरियल्स का मतलब क्या है, मेनली अगर आप देखोगे तो बहुत सारे बरियल प्लेसेस के अंदर आपको पॉटरी मिलती है। ये चर्च, ये चीज़ दर्शाती है कि आफ्टर लाइफ मतलब मृत्यु के बाद जो जीवन है उसको भी ये लोग मानते थे, ठीक है। क्रीमेशन कहीं कहीं पे जलाया भी जाता था और कहीं कहीं पे क्रीमेशन प्लस बरियल मतलब जलाने के बाद दफन किया जाता था। इन दोनों प्रकार की प्रक्रिया मिलेगी। इंडस वैली सिविलाइजेशन बहुत बढ़िया चल रहा था, करीबन 1600 बीसी तक आते आते ये डिक्लाइन के ऊपर चला गया। अब क्यों डिक्लाइन हुआ, why the decline took place, उसके पीछे अलग-अलग थियरीज है। There are certain historians which are of the opinion कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का डिक्लाइन के पीछे बहुत सारे लोगों ने अपने अपने ओपिनियन दिए हैं। जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन के डिक्लाइन के पीछे एक, एक महाशय है जिन्होंने कहा कि शायद फ्लड आ गया होगा क्योंकि इनके सिटीज सब नदी किनारे थे तो डूब गए होंगे। किसी ने कहा कि नो ड्रॉट की सिचुएशन हो गई होगी और फमाइन की सिचुएशन के कारण ये इंडस वैली सिविलाइजेशन का डिक्लाइन हो गया। तीसरी थियरी यहाँ से ये भी आई कि शायद कोई पेंडेमिक हो गया होगा। पेंडेमिक समझ में आता है, आ, कोई ऐसी बीमारी आ, फैल गई होगी, डिसीजेस, जिसके कारण इनकी पूरी की पूरी सिविलाइजेशन खत्म हो गई। एक और चीज़ हिस्टोरियंस इसको लेके अभी भी अपना ओपिनियन दे रहे होते हैं, जहाँ पे इन लोग का मानना यह है कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो सिटीज़ थे वहाँ पे शायद आर्यंस ने आक्रमण किया होगा और आर्यंस ने जो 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 बुक लिखी है ऋग्वेद, वो ऋग्वेद के अंदर एक थियरी दी है जहाँ पे हरियूपा नाम के शहर को, हरियूपा नाम के शहर को तोड़ा गया था, ठीक है। तो शायद बहुत लोग कहते हैं हरियूपा माइट बी हड़प्पा, जो हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन के साथ जोड़ते हैं, ठीक है। तो देयर आर मल्टीपल थियरीज, उसको लेके अभी तक क्लैरिटी नहीं आई है। एक थियरी किसी ने कहा है कि जियोलॉजिकल रीजंस भी हो सकते हैं और शायद अर्थक्वेक बर्थक्वेक का, का जो डेवलपमेंट हुआ होगा उसके कारण भी इंडस वैली सिविलाइजेशन का डिक्लाइन हो सकता है, ठीक है। तो we are not absolutely sure, but at least आपको ये थियरीज पता होनी चाहिए। उसको लेके अभी रीसेंट डिबेट बहुत सारी चल रही है, मैं रीसेंट डिबेट के अंदर नहीं जा रहा हूँ, हम लोग जो टेक्स्ट बुक के अंदर दिया हुआ है उसी के सापेक्ष में चलेंगे। चलो आगे चलते हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन का डिक्लाइन हुआ, इंडस वैली सिविलाइजेशन का डिक्लाइन हुआ, फिर कौन आ गए सर, आर्यंस आ गए, ठीक है।
आर्यंस के बारे में आ, हमको जो भी जानकारी मिलती है वो कहाँ से मिलती है? वैदिक एज से मिलती है, वैदिक काल से मिलती है। वैदिक एज को हिस्टोरियंस ने based on the study of literature, based on the study of literature दो फ़ेज़ के अंदर डिवाइड किया है, early Vedic age and later Vedic age. Study of literature मतलब आपका जो मेनली जो आर्यंस के द्वारा लिखा गया जो साहित्य था उसके बेसिस के ऊपर, उसके बेसिस के ऊपर दो पार्ट के अंदर डिवाइड किया गया है, प्रारंभिक वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल, ठीक है। अब प्रारंभिक अर्ली वैदिक एज और लेटर वैदिक एज के बीच में डिफरेंस क्या है उसको भी थोड़ा बहुत समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। अब देखिए, mainly when we see the case of the early Vedic age और द लेटर वैदिक एज, उन समय हमको जो वैदिक लिटरेचर की जानकारी मिलती है वो वैदिक लिटरेचर में सबसे पहले श्रुति लिटरेचर डेवलप होता है। श्रुति लिटरेचर जहाँ से आपका ऋग्वेद का डेवलपमेंट हुआ, क्योंकि Rigveda is in the form of shruta. श्रुत का मतलब होता है श्लोक, श्लोक या उसे कोई हम लोग क्या कहेंगे, मंत्र के रूप में भी पहचानते हैं, ठीक है। तो यू विल फाइंड कि जो अर्ली वैदिक एज है उसका डेवलपमेंट हुआ फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास, एंड लेटर और लेटर वैदिक एज के अंदर डेवलपमेंट हुआ करीबन वन थाउजेंड या, या मैं कहूँगा वन थाउजेंड ऑनवर्ड्स के uh, बाद वाले पीरियड में, ठीक है। तो ओके करके समझते हैं। अब सबसे पहले अर्ली वैदिक एज को समझते हैं। अर्ली वैदिक एज के अंदर हमको कोई भी जानकारी देता है, जो सोर्स देता है वो कौन देता है? ऋग्वेद। अब देखो वेद का मतलब होता है, ये विद नाम का शब्द है, विद का मतलब है टू नो, और इसी के कारण ऋग्वेद जो है that is a main source of book which gives us the knowledge. करीबन 1000 से 28, 1028 इसके अंदर हाइम्स है या श्लोक इसके अंदर इंक्लूड किए गए हैं। और ऋग्वेद के अंदर हमको जो आर्यंस हुआ करते थे, जो आर्य लोग हुआ करते थे, इनकी social, economical and political and also religious life के बारे में पता चला है, ठीक है। तो मेनली हम लोग ऋग्वेद को सबसे मेन सोर्स ऑफ नॉलेज बताते हैं to understand the story of the early Vedic people, ठीक है। तो अर्ली वैदिक पीपल के बारे में आपको कोई सबसे ज्यादा कोई नॉलेज देगा तो वो आपका ऋग्वेद ही हो सकता है, ठीक है। अब ऋग्वेद का इंपॉर्टेंस क्या है, 1028 श्लोक के अंदर लिखा गया है। पहला पॉइंट तो आपको ये पता होना चाहिए। दूसरा पॉइंट क्या है ऋग्वेद के अंदर, मेनली अगर आप देखोगे तो it is a book consist of ten mandals. Ten mandals का मतलब है कि ये टोटल दस किताबों का एक समूह है, कोई एक बुक नहीं है, याद रखेगा। Rigveda is not an example of one book, it's it's a book consisting of ten different different I would say books, उन सबको मर्ज करके बनाने वाली एक किताब आपको पता होनी चाहिए। uh, इनके द्वारा हमको पता चला कि आर्यन सबसे ज्यादा सप्त सिंधु वाले रीजन में स्ट्राई हुए। सप्त सिंधु मतलब इंडस और उसकी ट्रिब्यूटरीज, और मेनली इनकी जो सोसाइटी थी वो पैस्टोरल थी और कैटल बेस्ड इकोनॉमी के अंदर, कैटल बेस्ड इकोनॉमी के अंदर इनका पूरा का पूरा डेवलपमेंट चलता है, ठीक है। तो अर्ली वैदिक एज के बारे में थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करते हैं और फिर उसको आगे समझेंगे। अब देखिए, मैंने आपको ऋग्वेद के बारे में बताया जो वैदिक लिटरेचर का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट हुआ करता था, that was the most important part of the Vedic literature, ठीक है। दूसरा, उसके बाद तीन और वेद भी बने, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये लेटर वैदिक पीरियड के अंदर बना था। लेटर वैदिक पीरियड मतलब अभी टाइम है उसको डेवलप होने में। तो सबसे पहले ये बनता है ऋग्वेद इज अ बुक जो नॉलेज आपको देती है श्लोक के रूप में है। सामवेद के अंदर जो वेद को जो जो मंत्र है, जो श्रुत है, उसको कैसे गाया जाएगा, उसको कैसे प्रोनाउंस किया जाएगा, इसके लिए it's a book of music बहुत सारे लोग कहते हैं। ऋग्वेद के अंदर आपकी जो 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 हवन करने की टेक्निक्स है, जो यज्ञ करने की टेक्निक्स है, उसको कैसे कंसेप्चुअलाइज किया जाएगा, उसके लिए यजुर्वेद लिखा गया। तो Yajurveda mainly deals with the rituals और कैसे आपके uh, वैदिक जो जो रिचुअल्स है उसको कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, उसके लिए बनाया गया था। और लेटर ऑन फिर अथर्ववेद बनता है। Atharvaveda deals about the mystic sciences and also the forest knowledge. Forest knowledge इसके लिए क्योंकि जब इनिशियली uh, जो आर्यंस स्थायी हुए थे north west part of the country में, उन्होंने इनफैक्ट बहुत सारे सोसाइटी के लोगों को उस टाइम पे एक्सेप्ट नहीं किया था। तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि जब आर्यंस ने माइग्रेट किया लेटर वैदिक एज के अंदर और फिर माइग्रेट करके western part of the country में आ गए, तो उसके बाद फिर अथर्ववेद का डेवलपमेंट स्टेजेस में होगा, ठीक है। तो अभी टाइम है अथर्ववेद को लेके, हम लोग आएंगे तब उसके ऊपर मैं थोड़ा बहुत बात करूंगा। अब आर्यंस कहाँ से आए थे उसको लेके पहला तो आपको पॉइंट पता होना चाहिए। एक थियरी है वो कहता है, बोले आर्कटिक से आए थे। कौन कहते हैं सर? तिलक साहब कहते हैं, बाल गंगाधर तिलक। एक थियरी ये कहती है कि ये जर्मन से आए थे मेनली। बहुत सारे अगर आपने देखा होगा ये जो हिटलर जैसे लोग हैं जो अभी भी उसको लेके काफ़ी सारे पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा चलता रहता है। एक थियरी सेंट्रल एशिया से कहती है और एक थियरी साउदर्न रशिया से कहती है। ये साउदर्न रशिया वाली थियरी को यूरेशियन थियरी कहते हैं। यूरेशियन थियरी का मतलब क्या होता है, यूरोप और एशिया का मिक्सचर जहां से होता है वहां से शायद आए होंगे। दूसरा सेंट्रल एशिया का थियरी है जो मेनली स्टेपीज करके प्रदेश है ना, स्टेपीज। स्टेपीज कहाँ पे आया? Steppes is a region which is located I I I would say in the in the in the southern part of Russia, मतलब मंगोलिया वाला जो प्रदेश होगा वहां से। जर्मनी की थियरी नहीं है, तिलक की आर्कटिक की थियरी है। कोई एक थियरी ये भी है कि आर्यंस तिब्बत से आए थे, ये भी चीजें बहुत सारे लोग कहते रहते हैं, ठीक है। तो you will find multiple things, multiple theories जो बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर बोला गया है। uh, मैं जब uh, इसका एंशिएंट इंडिया का प्लस कोर्स डिस्कस करूंगा तो I will be talking about this theories in detail, but यहाँ पे हम लोग एक ओवरव्यू ले रहे हैं तो अभी इन डिटेल के अंदर नहीं करा पाऊंगा। बट लोग कहते हैं कि ये लोग 1500 बीसी के आसपास आए, बिफोर कॉमन एरा के अंदर आए, और उसके बाद इन्होंने इंडो आर्यन लैंग्वेज बोलना शुरू किया। ये इंडो आर्यन लैंग्वेज से ही मेनली अगर आप देखोगे किसका डेवलपमेंट हुआ, संस्कृत का, ठीक है। तो जो जो आर्यंस थे कहाँ से आए, किस तरह से आए, उसको लेके अलग अलग व्यूज सबके चलते रहते हैं, आपको पॉइंट पता होना चाहिए। अब देखिए आर्यंस के बारे में थोड़ा बहुत बता देता हूँ। ऋग्वेद का इंपॉर्टेंस ये है कि ऋग्वेद ने आर्यंस कहाँ पे लोकेटेड थे उसके बारे में हमको बताया और कहा कि अर्ली वैदिक पीरियड में 1500 से लेके 1000 तक आते आते आर्यंस यहाँ पे लोकेटेड थे। ऋग्वेद ने सात नदियों का उल्लेख किया है, सप्त सिंधु। सप्त सिंधु का मतलब क्या है? इंडस, जिसे हम लोग सिंधु कहते थे, और इंडस की जो ट्रिब्यूटरीज है उसके बारे में उल्लेख किया है। अब देखिए कि ये ट्रिब्यूटरीज का ट्रेडिशनल नाम कुछ अलग था। आज हम लोग जिसे झेलम कहते हैं उसे ऋग्वेद के अंदर वितस्ता लिखा गया है, याद रखेगा आपको। आज हम लोग जिसे चेनाब कहते हैं, दिख रहा है आपको चेनाब, उसे हम लोग अस्किनी कहा करते थे ऋग्वेद के अंदर। रवि जिसे कहा जाता है इरावती कहते थे, बियास को विपशा कहते थे, याद रहेगा आपको। और सतलुज नाम की जो जो रिवर है उसे हम लोग क्या कहते थे, शतुद्रु, ठीक है। तो ये ये मेनली आपके सात नदी है और इंडस छठी है, और सातवीं अगर आप देखोगे तो कौन सी है, सरस्वती, जो अभी एक्सटिंक्ट हो गई है, अभी लुप्त हो गई, हमको नहीं मिल रही है, ठीक है। और जो आर्यंस थे उन्होंने ऋग्वेद लिखा, वहां से उनकी political, social and cultural life के बारे में हमको पता चला। अब देखिए बात आगे चलती है, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस जब हम लोग आर्यंस का हम लोग देखते हैं तो हमको क्या क्या चीज़ें मिलती है कि as a part of political organisations ये आर्यंस छोटे छोटे एरिया में रहा करते थे और ये सबसे पहले फैमिली के अंदर यूनाइटेड हुआ करते थे। तो ऋग्वेद के अंदर फैमिली के लिए शब्द यूज किया गया है कुल। उसके बाद गांव बनता था, बहुत सारे फैमिलीज एक जगह रहते थे, तो वो गांव को इनफैक्ट कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे जो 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 हेड हुआ करता था हर एक विलेज का, उसे हम लोग कहते थे ग्रामीणी। उसके बाद बहुत सारे विलेजेस इकट्ठे होके एक डिस्ट्रिक्ट बनाते थे, एक डिस्ट्रिक्ट बनाते थे और डिस्ट्रिक्ट का हेड हुआ करता था विशपति, या उसी को ही हम लोग विश कहते हैं। Vish was the place which was used for the district. और बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट इकट्ठे होके, मतलब विलेजेस, सॉरी विलेजेस, विलेजेस के नीचे फैमिली, फैमिली के ऊपर डिस्ट्रिक्ट, और डिस्ट्रिक्ट के ऊपर आपकी क्या आएगी, पूरी की पूरी एक स्टेट बनती थी। उस टाइम पे स्टेट शाम का शब्द यूज नहीं किया करता था। ये आर्यंस अलग अलग जन में रहा करते थे, ये जन का बॉस हुआ करता था राजन, ठीक है। तो Rajan was the word which was use for the king. और मेनली ऋग्वेद के अंदर हम लोग जब पढ़ते हैं तो ऋग्वेद के अंदर हमको दस राजन के बारे में भी जानकारी मिलती है। अब दस राजन क्या थे, आ, क्या करते थे, क्या नहीं करते थे, उनको अभी हम लोग नहीं करेंगे, बट मैं डेफिनेटली ये दस राजन का पूरा का पूरा जो थियरी है उसको Unacademy Plus के अंदर समझाने की कोशिश करूंगा कि आप जब प्लस के प्लेटफॉर्म के ऊपर जुड़ोगे मेरे साथ तो will be discussing on various topics related to to the same issues, okay. तो you will find कि जब हम लोग ऋग्वेद को देखते हैं तो ऋग्वेद के अंदर हमको मेनली काम पता चलता है कि राजन को यज्ञ करने होते थे, प्रजा और पशु का रक्षा करना पड़ता था, ठीक है। तो इस तरह से आपका पॉलिटिकल डेवलपमेंट चलता है। ये पॉलिटिकल डेवलपमेंट में याद रहे राजा अकेला नहीं था, उस टाइम पे बॉडीज हुआ करती थी, सभा और एक और हुआ करती थी समिति, याद रखेगा। ये सभा और समिति नाम की बॉडी के साथ साथ एक और बॉडी हुआ करती थी जिसका नाम था विधाता। क्या नाम था? विधाता। ये विधाता सभा और समिति राजा को हेल्प किया करती थी, राजा को मैं कहूँगा सजेस्ट किया करती थी, और राजा अकेला काम नहीं करता था, राज, राजा इनकी मदद से काम करता था, ठीक है। तो ये ऋग्वेद के बारे में आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। दूसरा, ऋग्वेदिक सोसाइटी के बारे में याद रखिएगा कि ऋग्वेदिक सोसाइटी जो अर्ली वैदिक सोसाइटी थी उस टाइम पे वर्ण सिस्टम का ओरिजिन होना शुरू हुआ था और सोसाइटी तीन, तीन वर्ण के अंदर डिवाइडेड थी। तीन वर्ण कौन से कौन से थे? तो ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य। And the varnas were based on the occupation and not by the birth. समझे कि नहीं समझे? मतलब आप जो काम करोगे उसके आधार के ऊपर उसको ब्राह्मण कहा जाएगा, आपने जो काम किया उसके आधार के ऊपर आपको क्षत्रिय, और आपने अगर ट्रेडिंग वेडिंग किया तो आपको वर्ण के रूप में वैश्य वर्ण दिया जाएगा, ठीक है। व्यापारी जो होंगे वो लोग, क्षत्रिय जो प्रोटेक्ट करेंगे और ब्राह्मण जो नॉलेज गेन करके सोसाइटी को हेल्प करते रहेंगे, ठीक है। कुछ कुछ लोग वर्ण सिस्टम के बाहर भी हुआ करते थे, कुछ कुछ लोग आउटसाइड द वर्ण हुआ करते थे। वो आउटसाइड द वर्ण लोग जो हुआ करते थे उनके लिए दासा, दास्यु नाम का शब्द यूज किया गया है, और एट टाइम्स उनके, आ, उनके साथ साथ एक और शब्द यूज किया गया था पानी। Pani were also the people who were not part of the varna society. ये दासा और दास्यु ऐसे लोग हुआ करते हैं जिसे ऋग्वेद कहता है कि ये लोग डार्क स्किन लोग थे, इनकी स्किन बहुत ही डार्क हुआ करती थी, टैन लोग हुआ करते थे, और ये हमारी सोसाइटी के पार्ट नहीं थे, ठीक है। तो ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। दूसरा, ऋग्वेद के अंदर आपको कंडीशन ऑफ वुमेन भी पता होनी चाहिए कि भाई ऋग्वेदिक एरा में वुमेन की कंडीशन क्या थी। अब वुमेन की कंडीशन क्या पता चलती है, तो जब हम लोग ऋग्वेद देखते हैं तो we see the significance that the women were allowed to marry their own partner. तो उसी को ही हम लोग क्या कहेंगे, स्वयंवर भी कह सकते हैं, स्वयंवर कह सकते हैं कि नहीं कह सकते कि मैरिज को लेके उसके पास इंडिपेंडेंस थी। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, वुमेन को एजुकेट किया जाता था और उस टाइम पे जो रिचुअल्स चलते थे वो रिचुअल्स में भी वुमेन पार्टिसिपेट करती थी। तो we find the the instances of Gargi, then Lopamudra like women, जिनको uh, मैं कह सकता हूँ कि ऋग्वेदिक सोसाइटी के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए या, या ऋग्वेद के अंदर कहीं ना कहीं उन्होंने कंट्रीब्यूट भी किया था, ठीक है। दूसरी, सोसाइटी के अंदर फूड हैबिट्स भी इंपॉर्टेंट होता था। अब देखो ऋग्वेद के अंदर एग्रीकल्चर का बहुत ही डेवलपमेंट नहीं होता है। क्यों एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट नहीं हुआ? क्योंकि अभी तक आयरन का यूज़ नहीं हुआ था। आयरन का यूज़ उतना नहीं होता है, वो अर्ली वैदिक एज का पीरियड में आयरन का डेवलपमेंट नहीं होगा। तो बिकॉज आयरन का डेवलपमेंट नहीं होगा तो एग्रीकल्चर का भी डेवलपमेंट नहीं हुआ। एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट नहीं हुआ तो फूड हैबिट्स आपकी लिमिटेड रही, और फूड हैबिट्स के अंदर अगर आप देखोगे तो ज़्यादातर फ्रूट्स को कंज्यूम किया जाता था। और दूसरा अगर आप देखोगे तो आपको बार्ली मिल जाएगा, और including they were fond of I would say मैं कहूँगा कि लीजर टाइम के अंदर ये लोग रेसिंग वेसिंग किया करते थे। इन सब के बारे में भी हमको जानकारी ऋग्वेद देता रहता है, ठीक है। तो फूड हैबिट्स का एक इंपॉर्टेंस आपको ये पता होना चाहिए। फूड हैबिट्स में एक ड्रिंक है जिसका नाम है सोमरस, इसके बारे में भी हमको ऋग्वेद ने बताया है, ठीक है। तो ये सोमरस को लेके बहुत सारे श्लोक भी उनको अर्पण किए गए, उनको समर्पित किए गए हैं। तो दैट थिंग आल्सो शोज कि ये सोमरस का क्या सिग्निफिकेंस उस टाइम पे रहा करता था, ठीक है। अब आर्यंस की इकोनॉमिक कंडीशन क्या थी, तो मेनली जो था वो था कैटल रिलेटेड, और इसके लिए ऋग्वेद के अंदर गऊ का इंपॉर्टेंस बहुत है। गऊ मतलब जो काऊ कहते हैं हम लोग, उसका सिग्निफिकेंस आपको मैक्सिमम कहाँ पे मिलेगा, आपको ऋग्वेद के अंदर ही मिलेगा। अब what is the significance of cattle and cow as a part of Rigveda, तो बहुत ही लंबी कहानी है। मेनली अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो as as a part of the cow, इन इनका मानना ये था कि भाई cow is the main source, और इसके लिए गाय का इंपॉर्टेंस बहुत है। राजन को गोपति कहते थे, अमीर इंसान को गोमत कहते थे। गाय के लिए जब शोध और सब लोग उसको है ना ढूंढते रहते थे, उसके लिए गविष्ठी नाम का शब्द यूज किया गया है। उसी तौर के ऊपर डिस्टेंस के लिए गव्यूति, टाइम के लिए गोडूली, फिर later on later on daughter के लिए दुहित्री शब्द यूज किया गया है। और विद इन फैमिली अगर कोई भी इंसान एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है तो उसे कहा जाता था गोत्र। तो एट टाइम्स हम लोग आज की तारीख में भी जब शादी वादी करनी होती है तो लोग पूछते हैं कि भाई आपका गोत्र क्या है, ठीक है। तो यू विल फाइंड ये सब चीज़ें भी आपको ऋग्वैदिक सोसाइटी के अंदर मिलती रहेगी। वैदिक एज में last but not the least इनका रिलीजन क्या था। अब देखो जैसे आर्यंस का रिलीजन हमने पढ़ा था अभी थोड़ी देर पहले, और मैंने आपको आर्यंस के रिलीजन, आर्यंस का कहा हमने जो हड़प्पन्स था ना, हड़प्पन्स, ये हड़प्पन्स के बारे में मैंने आपको रिलीजन के बारे में बताया था कि हड़प्पन्स का रिलीजन क्या हुआ करता था। वैसा ही मेनली पर्सपेक्टिव अगर आप देखोगे तो आपको इनके बारे में भी थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि क्या हुआ करता था। अब देखिए when we see the case of the religion, when we see the case of the religion, तो ये लोग नेचुरल फोर्सेस को, मतलब जो प्राकृतिक परिबल थे उसको माना करते थे। They were all the worshippers of the natural forces. और ऋग्वेद के अंदर ये पांच फोर्सेस को बहुत इंपॉर्टेंट दिया गया है, earth, fire, wind, rain and thunder. तो पंच तत्व जिसे हम लोग कहते हैं आज की तारीख के अंदर, ये पंच तत्व का एक इंपॉर्टेंस आपको ऋग्वेद के अंदर मिलता रहेगा। दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट मेनली ऋग्वेद के अंदर ज़्यादातर अगर आप देखोगे तो आपको जो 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 भगवान है, जो जो गॉड्स है, उनका इंपॉर्टेंस मिलता है। सबसे हाईएस्ट जो कहीं ना कहीं डेडिकेट किए गए हैं हिम्स, जो मैं कह सकता हूँ कि सबसे largest number of mention Rigveda के अंदर कोई भगवान का है तो वो किसका है, इंद्र का है, ठीक है। इंद्र को लोग बहुत मानते थे। इंद्र है, वरुण है, वायु है, अग्नि है, पृथ्वी है, ठीक है। तो you will find
Indra used to be the main god that is known as thunder god. फिर उसके बाद अग्नि है, अग्नि को इंटरमीडियरी गॉड के रूप में भी कहा जाता था। Including we also find the goddesses who are mentioned as a part of the Rigveda. तो ये दर्शाता है कि इनकी सोसाइटी कुछ अलग प्रकार की थी। ऋग्वेद के अंदर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ये पता होना चाहिए कि इन्होंने कोई आइडल वर्शिप नहीं की। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग लोग थे, इन्होंने आइडल वर्शिप ठीक ठाक की थी, but the Aryans did not went for any kind of idol worship. इन्होंने कोई मंदिर भी नहीं बनाए। और मेनली अगर आप देखोगे तो लोग प्रजा और पशु की रक्षा हो, मतलब अपने एरिया की रक्षा हो जाए, अपने जो जानवर है, क्योंकि वही उनको खाना पीना खिलाते थे, उसका डेवलपमेंट हो जाए, उसके लिए ये लोग वर्शिप करते थे, उससे ज़्यादा कुछ नहीं करते थे। ठीक है, तो इतना आपको वैदिक एज के अंदर पता होना चाहिए। वैदिक एज के बाद क्या हो गया सर, लेटर वैदिक एज के अंदर आते आते ये आर्यंस पहले जो कहाँ पे रहते थे, तो when they used to stay in this area, ये लोग शिफ्ट होके कहाँ पे आ गए, इस तरफ आ गए। So the Aryans had to shift from one location to other location. In the early Vedic period, in the early Vedic period, याद रखिएगा, in the early Vedic period the Aryans uh, used to shift uh, in the areas called as Sapta Sindhu. But in the later Vedic period, in the later Vedic period, the same Aryan shifted to the Ganga Yamuna region. ठीक है, तो ये लोग है ना कहीं और शिफ्ट हो जाते हैं over a period of time, ये गंगा यमुना वाले रीजन के अंदर आ गए। और यहाँ पे आने के बाद एक सिग्निफिकेंस एक अलग ही प्रकार का उभर के आया, उसको थोड़ा बहुत समझाने की कोशिश करता हूँ। अब देखिए क्या होता है, लेटर वैदिक पीरियड को हम लोग अब अर्ली वैदिक पीरियड के साथ कंपेयर करेंगे। हमने अर्ली वैदिक पीरियड के अंदर क्या पढ़ा, तो मैंने आपको अर्ली वैदिक पीरियड के अंदर पॉलिटिकल कंडीशंस बताई कि जो जन था, जन का मतलब था कि जो राज्य था उसका बॉस कौन हुआ करता था, राजन। समझे कि नहीं समझे? अब in the early Vedic period आपका जो राजन था वो राजन कैसा था, वो नॉट दैट मच पावरफुल, समझे कि नहीं समझे? But in the later Vedic period, in the later Vedic period ये राजन पावरफुल होता है। तो राजन जितना पावरफुल होगा, राजन जितना पावरफुल होगा, उतनी ही सभा, समिति और विधाता नाम का जो जो इंस्टीट्यूशंस था वो कमजोर हो जाएगा। ठीक है, तो लेटर वैदिक पीरियड के अंदर सबसे पहला फटका ये पड़ गया। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा, तो यहाँ पे राजन ने इनफैक्ट बड़े बड़े स्टेट्स बनाने शुरू किए और कहते हैं कि दो जन को इकट्ठा करके, दो जन को मतलब दो स्टेट को इकट्ठा करके एक नया पॉलिटिकल यूनिट बनाया जिसे हम लोग कहते हैं जनपद। नाम याद रखिएगा, आपको पूछ सकता है कि इनमें से कौन सी जनपद का डेवलपमेंट कब हुआ था, एंड लेटर ऑन फिर यहाँ से ही महाजनपद का डेवलपमेंट भी होता है, जिसको मैं आपको थोड़ी देर के बाद समझाने की कोशिश करूंगा। ठीक है, तो राजन ने क्या किया, जनपद बनाने की शुरुआत की। जनपद का मतलब क्या होता है कि स्टेट्स बनने शुरुआत हो गई। सोसाइटी के अंदर पॉलिटिकली आपका पूरा डेवलपमेंट हो गया। सोसाइटी में क्या डेवलपमेंट हुआ, सोसाइटी आपकी बदल गई। कैसे बदल गई? The society and the social life changed over a period of time. अब कैसे सोसाइटी के अंदर चेंज आता है वो भी समझा देता हूँ।
The society got change in the later Vedic period और वर्ण सिस्टम के अंदर रिजिडिटी आ गई। वर्ण सिस्टम में रिजिडिटी का मतलब क्या होता है कि पहले ये हुआ करता था कि as a part of the social status and the social structure, as a part of the social status and the social structure, the varna system was flexible based on the occupation. अब वर्ण सिस्टम के अंदर क्या हो गया, बर्थ बेस्ड सिस्टम का डेवलपमेंट हुआ। बर्थ बेस्ड सिस्टम का मतलब ये होता है कि अब आपका जो वर्ण के अंदर जन्म हुआ है, द वर्ण that you have been inherited, जहां पे आपका जन्म हुआ है वहां पे ही आपको फाइनली uh, पूरा जिंदगी काम करना है, ठीक है। Including condition of women also got deteriorated. और स्त्रियों को जो यज्ञ के अंदर पार्ट लेने की सत्ता थी, स्त्रियों को कहीं ना कहीं मैं कह सकता हूँ कि जो पॉलिटिकल राइट्स उस टाइम पे हुआ करते थे, इंक्लूडिंग ये जो सभा समिति और विधाता है ना, इसके अंदर वुमेन पार्टिसिपेशन भी एक टाइम के अंदर हुआ करता था। अर्ली वैदिक पीरियड में women participation into the sabha samiti and vidhata used to take place, but in the later Vedic period the condition of women got deteriorated. स्त्रियों को कहा गया कि आपको इससे ज्यादा काम नहीं करना है, ठीक है। तो वर्ण खत्म हो गया, आपकी वुमेन की कंडीशन खत्म हो गई, वर्ण को एक्सपांड किया गया। अब वर्ण कैसा हो गया, चार वर्ण के अंदर सोसाइटी डेवलप हो गई। अब ब्राह्मण, अब ब्राह्मण के नीचे क्षत्रिय, क्षत्रिय के नीचे वैश्य और उसके नीचे आ गया शूद्र। समझे कि नहीं समझे? तो चार वर्ण की सिस्टम की शुरुआत हो गई। ब्राह्मण सबसे टॉप, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चारों का एक पूरा का पूरा फ्रेमवर्क बनता है। और ये फ्रेमवर्क के बेसिस के ऊपर, ये फ्रेमवर्क के बेसिस के ऊपर new social relations and new social conditions उभर के आए। New social relations and conditions का मतलब ये होगा कि अब इंडिया की जो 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 सोसाइटी है वो उसमें चेंज होगा। शूद्रस जो है उनको सबसे नीचे का काम दिया गया और उनको कहा गया कि सोसाइटी में अब आपको यही काम करना है। समझे कि नहीं समझे? तो एक आपकी सोसाइटी भी चेंज हो गई, पॉलिटिकल कंडीशन भी चेंज हो जाती है। तीसरा इसके अंदर इंपॉर्टेंट पॉइंट आएगा, वो है आपकी इकोनॉमिक कंडीशन का। किसका आएगा? इकोनॉमिक कंडीशन का पॉइंट आएगा। अब देखो इकोनॉमिक कंडीशन का क्या इंपॉर्टेंस है, तो लेटर वैदिक एज तक आते आते, लेटर वैदिक एज तक आते आते आर्थिक रूप में आपने क्या परिवर्तन लाए वो भी समझा देता हूँ। As a part of the economic conditions of the later Vedic age, as a part of the economic conditions of the later Vedic age, what changes we find, uh, what we see as a part of the economic conditions of the later Vedic ages is that कि इकोनॉमिकली uh, uh, आपकी थोड़ी बहुत आयरन की डेवलपमेंट uh, होनी शुरू हुई थी। अब क्यों हुई? तो आयरन का कैसे डेवलपमेंट होगा? तो अगर आप देखिए तो यहाँ पे आपका थोड़ा बहुत लोहा मिलना शुरू हुआ तो हो जाता है, ठीक है। So when the Aryans when they migrated in this region, तो इस दौरान तक आते आते आपके आयरन का डेवलपमेंट होता है। और जब आयरन का डेवलपमेंट हुआ तो नए टूल्स बनेंगे, टूल से क्या होगा, एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट होगा, तो एक पूरी की पूरी साइकिल चलती है, समझे आप लोग। तो यू विल फाइंड कि Because the development of the iron created the basis for the new agriculture setup और आपकी थोड़ी बहुत एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट भी शुरुआत हो जाती है। Uh, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा कि यहाँ पे अब राइस की खेती होनी शुरू हो गई है, ठीक है। अर्ली वैदिक पीरियड में we do not find the evidences of the rice, but in the later Vedic period, in the later Vedic period हमको राइस का डेवलपमेंट भी कहीं ना कहीं मिलता रहता है, ठीक है। तो एक ये भी सिग्निफिकेंस आपका लेटर वैदिक पीरियड के अंदर था। रिलीजन में भी बहुत बड़ा चेंज आया। अब रिलीजन में क्या चेंज आया, तो मैंने आपको अभी जो अर्ली वैदिक पीरियड के अंदर मैंने आपको बताया था कि जो जो मेन भगवान थे, एक का नाम था वरुण, दूसरे का नाम था इंद्र, तीसरे का नाम था हमने पढ़ा था अग्नि, ठीक है। तो ये तीन सबसे मेन भगवान हुआ करते थे। उनकी जगह अगर आप देखोगे तो आपको ब्रह्मा मिल जाएँगे, आपको विष्णु मिल जाएँगे, आपको रुद्र मिल जाएँगे, ठीक है। तो क्या होता है कि as a part of the religious practices later Vedic period के अंदर आपके जो importance of the early Vedic god है वो भी कम हो जाते हैं। So when the early Vedic god, जो आपके प्रारंभिक वैदिक काल के जो भगवान थे, उनका सिग्निफिकेंस कहीं ना कहीं कम होता है और रिलीजियस चेंजेस आपके बहुत बड़ी मात्रा में होने की शुरुआत हो जाएगी, ठीक है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि रिलीजियस चेंजेस भी होने शुरू हो गए। वरुण, इंद्र, अग्नि जैसे जो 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 गॉड है उनका इंपॉर्टेंस भी कम हो जाता है, ठीक है। एक और चेंज क्या आ गया, तो चेंज मैं आपको कह सकता हूँ कि सोसाइटी के अंदर अब आपको मिलेगा। और सोसाइटी में मेनली जब हम लोग देखते हैं, when we see the case of the the social perspectives and the social underpinnings as a part of the uh, uh, changes that took place, uh, as a part of the changes that took place, uh, uh, क्या होता है उसको थोड़ा बहुत समझाता हूँ। ये वेद कौन से थे? ऋग्वेद था, दूसरा था सामवेद था, दूसरा यजुर्वेद हुआ करता था और चौथा कौन सा था? अथर्ववेद, ठीक है। अब देखिए कि जो अथर्ववेद था वो तो सबसे लास्ट में मैं कहूँगा एडेड किया गया था। और वो किसका था कि जब जब वैदिक सोसाइटी एक्सपांड हुई, जब और भी लोगों को लिया गया, तो उनका जो भी नॉलेज था वो सब अथर्ववेद के अंदर इंक्लूड कर दिया गया, ठीक है। अब देखो वेद की इंपॉर्टेंस क्या थी। ये वेद जो भी थे they were in the form of shruta. श्रुत का मतलब क्या होता है? They were in the form of hymns, ठीक है। तो अब दिक्कत क्या थी कि जब ये श्रुत के रूप में थे, हाइम्स के रूप में थे, तो इसको समझना काफी कठिन था क्योंकि ये मंत्र के रूप में होते हैं, ये श्लोक के रूप में होते हैं, तो we are not able to understand. तो उसको एक्सप्लेन करने के लिए ब्राह्मणा को लिखा गया। ब्राह्मणा बेसिकली अगर आप देखोगे तो they were the prose explanation of the Veda. Aranyakas include the forest life और जो जंगल जीवन है उसको, और उपनिषद जो है वो फिलोसफी ऑफ वेद दर्शाता है। वो क्या दर्शाता है? It discusses and shows the philosophy of the Veda. तो टोटल श्रुति लिटरेचर जो है इन सबको इकट्ठा मिला के बनता है वेद संहिता। क्या बनता है? वेद संहिता। याद रखिएगा, आपको कभी कोई पूछ सकता है कि वेद संहिता में क्या-क्या चीजें आती हैं। उपनिषद फिलोसफी ऑफ वेद है। कोई भी वेद होगा उसके दो तीन उपनिषद मिलेंगे। आज की तारीख में the 108 Upanishad, so you can imagine कि कितने सारे उपनिषद लिखे गए which which talks about the philosophy of Veda. ये श्रुति लिटरेचर पहले डेवलप हुआ और वहाँ से डिराइव होके, वहाँ से डिराइव होके क्या बनता है, स्मृति लिटरेचर बनता है। स्मृति लिटरेचर का मतलब ये होता है कि ये वो वाला साहित्य है जो श्रुति से डिराइव होके बनता है, वहाँ से एक्सप्लेन करने के बाद आगे चलता है, समझे आप लोग। तो ये स्मृति लिटरेचर लेटर ऑन डेवलप होता है। वहाँ पे मेनली अगर आप देखोगे तो षड दर्शन बने। षड दर्शन का मतलब ये होता है कि छह फिलोसफीज डेवलप हुई जो वैदिक साहित्य से ही डेवलप होती है। उसके बाद वेदांग का डेवलपमेंट हुआ और उपवेद भी बने और एपिक्स भी बनते हैं। अब देखो उपवेद क्या होता है, what do mean by Upaveda. तो Upaveda are those Veda which are derived from the Veda only, getting my point. तो जैसे आ, मैं आपको ये कह सकता हूँ कि जैसे आ, आपका एक सामवेद है, सामवेद is a main वेद, उसका उपवेद है गांधर्व वेद। कौन सा वेद है? गांधर्व वेद। क्यों? क्योंकि Gandharva Veda is derived from the Samaveda and it it deals with the music. Samaveda also deals with the music, ठीक है। तो इस तरह से आपको उपवेद के बारे में पता होना चाहिए अलग अलग बुक्स के अंदर। षड दर्शन का डेवलपमेंट क्या है, what is the significance of the Shad Darshan in the Indian philosophy. अब षड दर्शन का डेवलपमेंट क्यों हुआ आपको वो भी समझा देता हूँ। षड दर्शन का डेवलपमेंट इसके लिए हुआ क्योंकि इंडिया के अंदर मेनली uh, इंसान को चार गोल का इंपॉर्टेंस दिया गया था, अर्थ, uh, धर्म, काम एंड मोक्ष, ठीक है। अब कहते हैं कि मोक्ष कैसे हासिल करना है, how to achieve salvation in life, उसको लेके बहुत सारी अलग अलग थियरीज चली और ये साल्वेशन के रास्तों को लेके जो जो रास्ते वेद के ऊपर से डिराइव हुए हैं उसको हम लोग आस्तिक दर्शन कहते हैं। We we call is as the orthodox philosophy and this is how the philosophical systems in the Indian way of life developed from the Vedic literature. ये छह अलग अलग फिलोसफीज है, इसके लिए शद कहा गया है, समझे कि नहीं समझे? दर्शन का मतलब ये होता है फिलोसफी, ठीक है। तो यू विल फाइंड कि ये छह दर्शन है, ये छह दर्शन अलग अलग लोगों ने दिए जो वैदिक लिटरेचर से लेटर ऑन टाइम्स के अंदर डेवलप हुए। तो जैसे एक है वैशेषिक दर्शन, वैशेषिक दर्शन वाज गिवन बाय ऋषि कनाड, याद रखिएगा कनाड का इंपॉर्टेंस आपको पूछ सकता है। दूसरा एक है न्याय दर्शन, this philosophy was given by Rishi Gautama, ठीक है। उसी तौर के ऊपर अगर आप देखोगे एक है योग दर्शन, योग दर्शन की जो फिलोसफी देने वाले लोग इंसान थे उनका नाम था ऋषि महर्षि पतंजलि। अब इन्होंने क्यों ये फिलोसफी दी? उन्होंने कहा कि योगा करोगे तो आपको मोक्ष मिलेगा। उसी तौर के ऊपर एक है सांख्य दर्शन, which is the oldest form of Indian philosophy, it was given by Rishi Kapil. हाँ, तो इन्होंने भी कहा अपनी एक फिलोसफी के द्वारा कि आपको मोक्ष कैसे मिलेगा। Vedanta which was given by Ved Vyas, या उसी को ही अगर आप देखोगे बहुत सारे लोग वेदांत दर्शन के ऊपर अभी भी क्लैरिटी नहीं लेके आ रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कहना है कि it was not Ved Vyas who gave the Vedanta Darshan, but Vedanta Darshan was given by I I would say Bhadrayana.
उसको लेके भी अभी इनफैक्ट क्लैरिटी नहीं है, पर भद्रयान के बारे में बोला गया है। उसी तौर के ऊपर एक दर्शन है मीमांसा दर्शन which was given by Rishi Jaimini, ठीक है। तो यू विल फाइंड कि सबकी अपनी अपनी फिलोसफीज थी, सबने अलग अलग रास्ते दिखाए कि आपको वेद पढ़ने से उसके बाद मोक्ष कैसे अचीव करना है, ठीक है। तो वेदांग दर्शन है। उसके बाद आपके जो दर्शन हुए, छह दर्शन हो गए, उपवेद आपके टोटल चार है। एपिक्स में क्या आती है? एपिक्स में आते हैं आपके महाभारत, एपिक्स में आते हैं रामायण, एपिक्स में आते हैं आपके पुराण, समझे कि नहीं समझे? तो विष्णु पुराण, गरुड़ पुराण, ये सब है ना आपके हिंदुइज्म की बुक्स आज की तारीख में भी लोग पढ़ते रहते हैं, वो सब एपिक्स का पार्ट है। वेदांग क्या होते हैं? वेदांग, हाँ ये फर्स्ट पॉइंट अब आपको समझा रहा हूँ। Vedangs are those books which are derived from the Ved and at times they are known as limbs of Ved. क्या कहा गया है? They are known as limbs of Ved. Limbs of Ved का मतलब क्या है कि ये वेद के पैर है, ये वेद के एक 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 ऐसे प्रकार के रूप में हम लोग इसको गिन सकते हैं जो वैदिक लिटरेचर से ही डिराइव हुए। ये टोटल वेदांग की अगर आप हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं तो आपको छह वेदांग मिलेंगे जो वेद को पढ़ने के लिए बहुत ही सिग्निफाई करते हैं, उसका इंपॉर्टेंस देते हैं। जैसे एक है व्याकरण, एक है शिक्षा, एक है ज्योतिष, एक है कल्पसूत्र, एक है छंद और एक का नाम क्या है? निरुक्त। याद रखेगा। इसके मीनिंग होता है, जैसे व्याकरण का मतलब क्या होता है कि वेद पढ़ना हो तो संस्कृत ग्रामर आना जरूरी है। शिक्षा का मतलब है कि वेद के मंत्र को कैसे बोलना चाहिए। ज्योतिष, हाँ हम लोग एस्ट्रोलॉजी, एस्ट्रोनॉमी के अंदर मानते हैं, ठीक है। एस्ट्रोनॉमी थोड़ा बहुत साइंस के ऊपर जुड़ा हुआ है, एस्ट्रोलॉजी थोड़ा बहुत फेथ एंड साइंस का मिक्सचर है, ठीक है। फिर छंद, पोइटिक स्टांजा कैसे बोले जाते हैं, और कल्पसूत्र मेनली अगर आप देखोगे तो वैदिक रिलीजन के साथ जुड़ा हुआ एक टॉपिक है, ठीक है। तो ये वेदांग के अंदर आपको मिलेगा। दूसरा वेद बहुत सारे हैं, चार वेद मैंने आपको बता दिए, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद एंड अथर्ववेद। ये चारों वेद के अपने अपने जो मैं कहूँगा ब्राह्मणीय है, जैसे ऋग्वेद का ब्राह्मण्य है ऐतरेय ब्राह्मणीय, यजुर्वेद का ब्राह्मणीय है, अगर आप देखोगे तो शतपथ ब्राह्मणीय अगर आपको दिख रहा है, यहाँ पे मैंने आपको हाईलाइट करके रखा है, ठीक है। तो बहुत लंबी कहानी है ये ब्राह्मणीय की, बहुत डिटेल के अंदर पढ़ाए जाते हैं अगर आप इसके ऊपर रिसर्च करोगे। बट हमको एग्जाम सेंट्रिक खाली कौन सा वेद का कौन सा ब्राह्मण्य है, आपको मैच द फॉलोइंग के अंदर क्वेश्चन आएगा तो एटलीस्ट आपको ये पता होना चाहिए कि which Brahman belongs to which Veda and what is the significance of that Brahmanya, ठीक है। तो आपको इतना पॉइंट पता होना चाहिए। जैसे उपनिषद मैंने आपको बहुत सारे बताए, देर आर 108 से ज्यादा उपनिषद है, तैत्तिरीय, छांदोग्य, जैमिनी, मुंडका उपनिषद, मांडू के Upanishad. So you can imagine कि how many number of Upanishad are there. ये तो खाली लिमिटेड है, 108 से भी ज्यादा आपको मिल जाएंगे, ठीक है। इस तरह से आपका वैदिक एज के अंदर डेवलपमेंट खत्म हुआ और वैदिक एज से एक स्टेप आगे चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं।
वैदिक एज के बाद क्या हुआ? अब देखो वैदिक एज के बाद इंडिया में क्या हुआ। वैदिक एज में आपके जनपद बनने शुरू हो गए थे। ये जनपद इकट्ठे होके होके लेटर ऑन टाइम्स में क्या बन जाएँगे? महाजनपद। क्या बनेंगे? महाजनपद। महाजनपद का मतलब क्या होता है कि बड़े-बड़े स्टेट्स बनने शुरू हो गए। तो कहते हैं कि करीबन 600 बीसी तक आते थे, 600 बीसी तक आते आते ये महाजनपद का डेवलपमेंट होना शुरू हुआ, ये महाजनपद का निर्माण होना शुरू हुआ। This was also the period जब महाजनपद बन रहे थे, उनके कंटेम्प्रेरी टाइम्स में सिद्धार्थ गौतम और वर्धमान महावीर, मतलब जिसे जैनिज्म और बुद्धिज्म के साथ हम लोग जोड़ सकते हैं, उसका भी डेवलपमेंट होना शुरू हो जाता है। बुद्धिज्म और जैनिज्म का डेवलपमेंट होना शुरू हुआ और उसी के कंटेम्प्रेरी टाइम्स के अंदर इंडिया में कंटिन्यूसली फॉरेन इन्वेजन्स हुए, जैसे पर्शियंस और ग्रीक लोगों ने कंटिन्यूस आक्रमण किए भारत के ऊपर। इन सब का पैरेलल टाइम्स, इन सब का पैरेलल डेवलपमेंट आपको हिस्ट्री के अंदर मिलता रहेगा। ठीक है, तो हम लोग देखते हैं अब महाजनपद और बुद्धिज्म जैनिज्म में क्या डेवलपमेंट हुआ। अब देखिए क्या हुआ कि अ, अ, करीबन 16 महाजनपद उस टाइम पे उभर के आए। जैसे एक अगर आप देखोगे तो नॉर्थ वेस्ट इंडिया के अंदर आपको कंबोज करके मिल रहा है, फिर गांधार मिल रहा है। उसी दौर के ऊपर अगर आप देखोगे तो कृष्णा और गोदावरी के बीच में आपको अमसक करके एक महाजनपद मिलेगा। मेजोरिटी महाजनपद आपको यहाँ पे मिलेंगे। कहाँ पे मिलेंगे? तो आपको foothills of Himalayas, foothills of Himalayas आपको मिलेंगे। दूसरे कहाँ पे मिलेंगे महाजनपद? तो आपको गंगा यमुना दोआब के अंदर मिलेंगे। कहाँ पे? गंगा यमुना दोआब वाले रीजन में मिलेंगे। और इस दौरान कंटिन्यूअसली जब महाजनपद बन रहे थे तो इंडिया के ऊपर फॉरेन इन्वेजन्स भी बने। ठीक है, तो सबसे पहले आपके पर्शियंस आएँगे इंडिया के ऊपर अटैक करने के लिए, और दूसरे अगर आप देखोगे तो कौन आएँगे? ग्रीक्स आएँगे। ठीक है, तो उनको भी याद रहेगा सब। ये हर्यंका डायनेस्टी की इंपॉर्टेंस ये है कि इसका राजा था, फाउंडर था बिंबिसार। बिंबिसार का बेटा था अजातशत्रु और उसका बेटा था उदयीन। याद रहेगा आपको। ये बिंबिसार और अजातशत्रु जब रूल करते थे तो इनका मेन प्लेस हुआ करता था राजगीर। क्या नाम था? राजगीर। इनफैक्ट मगध डेवलप हुआ या मगध के अंदर एक बहुत बड़ा एम्पायर बन पाया, उसके पीछे सिग्निफिकेंस क्या था? तो उसके पीछे का सिग्निफिकेंस कहीं ना कहीं अगर आप देखेगा तो आपको राजगीर जैसा सिटी के कारण ही आपको मिलेगा। ठीक है, क्यों राजगीर? क्योंकि मगध एक, एक ऐसा शहर के रूप में उभर के आया, मगध एक ऐसे प्लेस के रूप में उभर के आया जिसे हम लोग कह सकते हैं कि एक ऐसी जगह के रूप में उभर के आया जिसने कंप्लीटली हम लोग कह सकते हैं कि uh, उसको ज्योग्राफिकली काफी एडवांटेज था, क्योंकि राजगीर एक ऐसा सिटी था which was surrounded by hills, and because Rajgir was surrounded by hills, उसको जो सराउंडेड uh, बाय हिल्स की जो जो पूरी की पूरी मैं कह सकता हूँ कि एक फ्रेमवर्क थी, उसके कारण कोई विदेशी आक्रमण नहीं हो पाया, ठीक है। और बिंबिसार था, बिंबिसार के बाद अजातशत्रु है, अजातशत्रु के बाद उदयन। उदयन ने मगध का कैपिटल कहाँ शिफ्ट कर दिया, याद रखिएगा पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र लेटर ऑन फिर पटना के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। ये हर्यंका डायनेस्टी सबसे पहली डायनेस्टी हुआ करती थी मगध के अंदर। उसमें अजातशत्रु को हम लोग इंपॉर्टेंस ये देते हैं क्योंकि ये बुद्ध का फॉलोअर था, he was follower of Buddha. और कहते हैं कि जब बुद्ध का मृत्यु हुआ, व्हेन बुद्धा पास्ड अवे, तो अजातशत्रु ने फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल भी बनाई थी। फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल का मतलब क्या है कि बुद्ध के मृत्यु के बाद टोटल चार परिषद बनती है, उसमें से एक ये बनाता है, ठीक है। उदयन का इंपॉर्टेंस आपको पता होना चाहिए। हरियंका डायनेस्टी का डिक्लाइन हुआ और उसके बाद कौन सी डायनेस्टी है, शिशुनाग डायनेस्टी। कौन सी डायनेस्टी? शिशुनाग डायनेस्टी। शिशुनाग डायनेस्टी में दो ही राजा आए, दो ही राजा आए, एक तो शिशुनाग और दूसरे का नाम था काल अशोक। क्या नाम था? काल अशोक। कहते हैं कि इन्होंने भी पाटलिपुत्र के ऊपर रूल किया और काल अशोक ने सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल की स्थापना की। He establish the second Buddhist council regarding Buddhism. बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको टॉपिक मिलेगा, तो ये पता होना चाहिए आपको। उसके बाद नंदा डायनेस्टी पावर के ऊपर आती है। Nanda dynasty mainly if you try to understand, उसका जो जो फाउंडर था uh, उसे महापद्म नंदा कहते हैं। इन्होंने काफ़ी uh, मतलब मैं कहूँगा कि अच्छी तरह से और फाउंडेशन uh, को बिल्ड किया था नंदास के अंदर। और कहा जाता है कि ये जब नंदा डायनेस्टी पावर के ऊपर थी, ये नंदा डायनेस्टी के अंदर मेनली हम लोग कह सकते हैं कि इन, इनका जो पॉलिटिकल पावर था उसको एक्सपांड करने के पीछे बहुत सारे राजाओं ने रोल प्ले किया। कहते हैं कि नंदा डायनेस्टी में करीबन 10 से ज़्यादा राजा है। There are more than 10 kings belonging to the Nanda dynasty. और कहा जाता है कि नंदास के पास बहुत बड़ी सेना हुआ करती थी, बहुत बड़ी आर्मी हुआ करती थी। And it it is said कि नंदास के बारे में खास करके ये जो महापद्मा नंदा है, uh, इनके बारे में कहीं ना कहीं मेंशन किया गया है इन द उड़ीसा। और उड़ीसा के अंदर आपको एक जगह मिलेगी हाथी गुफा, अगर आपको थोड़ी बहुत जानकारी होगी। हाथी गुफा, ये हाथी गुफा नाम की जगह है। It's a inscription which is found in Orissa. और कहते हैं कि ये जो हाथी गुफा इंस्क्रिप्शन है, ये जो हाथी गुफा इंस्क्रिप्शन है, वहाँ पे ये नंदास के बारे में बोला गया है और शायद ये नंदास ने कलिंग के ऊपर आक्रमण किया होगा और इसके लिए उनका मेंशन वहाँ पे किया गया है। इंक्लूडिंग महाराष्ट्र में नांदेड़ करके जगह है, अगर आपको थोड़ी बहुत जानकारी होगी, ये नांदेड़ नाम की जगह भी नंदास के साथ ही जोड़ी जाती है, ठीक है। तो you will find बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती रहेगी। नंदास के बारे में बुद्धिज्म की एक बुक है, एक बुक है नंदास के बारे में आपको पता होनी चाहिए। ये बुक का नाम है महाबोधि वंश। क्या नाम है? महाबोधि वंश, याद रखेगा। ये महाबोधि वंश नाम की जो किताब है ये नंदास के बारे में, उनके पॉलिटिकल हिस्ट्री के बारे में भी हमको बताती है। And it gives us the detail about which were the Nanda rulers after the Mahapadma Nanda. ये महापद्मा को उग्रसेना करके भी बोला गया, क्या कहा गया है? उग्रसेना करके भी बोला गया है। और महापद्मा के बाद करीबन आठ या नौ राजा है, मतलब कहते हैं कि धनानंद सबसे नंदा डायनेस्टी का आखिरी राजा हुआ करता था। He was the last king. And during the period of Dhanananda, during the period of Dhanananda it is said Alexander नाम का जो राजा था वो एंटर करेगा इंडिया की तरफ, ठीक है। तो अलेक्जेंडर की स्टोरी कैसी है आपको थोड़ा बहुत समझाने की कोशिश करूंगा कि जब मगध के ऊपर नंदा डायनेस्टी पावर के ऊपर थी, मगध के ऊपर जब नंदा डायनेस्टी पावर के ऊपर थी, when the Nandas used to rule over the Magadh region, during this period, during this period Alexander will try to invade India, समझे। तो अलेक्जेंडर का जब इन्वेजन हुआ तो इस दौरान अलेक्जेंडर तो डायरेक्टली यहाँ से कहीं से आगे नहीं जा पाया, मतलब वो झेलम से ही आगे नहीं जा पाया, बट कहते हैं कि उस दौरान ये नंदाज रूल किया करते थे भारत के ऊपर, ठीक है। तो आपको इतना पॉइंट नंदाज के पर्सपेक्टिव में पता होना चाहिए। नंदाज को बहुत सारे लोगों ने याद रखा है क्योंकि नंदाज के दौरान जो इंडिया में पॉलिटिकल कंडीशन थी वो पॉलिटिकल कंडीशन के कारण ही, वो पॉलिटिकल कंडीशन के कार्य एंड कौटिल्य, आपको ये पॉइंट पता होनी चाहिए। दूसरा, अलेक्जेंडर क्यों आता है? क्योंकि अलेक्जेंडर की कहानी ये थी, उसको सिकंदर था तो he wanted to conquer the whole world. उसको ऐसा था कि मैं पूरा का पूरा दुनिया जीत जाऊँ, ठीक है। He wanted to explore the geography. अब ज्योग्राफी एक्सप्लोर करने का मतलब क्या था? तो उसको ऐसा लग रहा था कि बहुत सारे ग्रीक ज्योग्राफर्स ने उस टाइम पे ऐसा लिखा था कि भाई इंडिया के ईस्टर्न पार्ट में, मतलब यहाँ पे आ, समुंदर है, there is a sea, getting my point. अब टेक्निकली ऐसा तो है नहीं, आप समझो कि यहाँ तो ज़मीन है सब कुछ, समुंदर तो यहाँ पे आपको मिल जाता है, ठीक है, बे ऑफ बंगाल आ जाता है ना आपका, ठीक है। So you will find Alexander when he came via the land route, ये ज़मीनी रास्ते से आता है जब सिकंदर, तो दिक्कत ये थी कि he wanted to explore the geography, he wanted to conquer the whole world including wealth. India के पास पैसा भी ठीक ठाक था, गोल्ड कॉइन्स भी बहुत सारे थे, ये सब चीज़ों के कारण अलेक्जेंडर आया। अब क्या हो गया, अलेक्जेंडर आया, उसने नॉर्थ वेस्ट इंडिया को अटैक किया। अब नॉर्थ वेस्ट इंडिया में अटैक किया तो सबसे पहले उसने अम्भी नाम के एक राजा थे, उनका सामना किया, समझे कि नहीं समझे। अब कहानी क्या है, अब अम्भी कौन थे और अम्भी कहाँ रूल करते थे, उसको मैप के द्वारा समझाता हूँ। तो जब सिकंदर आया, when Alexander came to India, जब सिकंदर आता है इंडिया के अंदर, तो कहानी क्या चलती है उसको समझाने की कोशिश करता हूँ। Ambhi used to be the ruler around Gandhara and Takshashila. Ambhi जो थे वो तक्षशिला के रूलर हुआ करते थे। और आपके जो दूसरे राजा हुआ करते थे Porus. Porus used to rule between Jhelum and Chenab. किसके बीच में? झेलम एंड चेनाब के बीच में, ठीक है। तो कहा जाता है कि अम्भी के ऊपर उन्होंने अटैक किया, अम्भी ने सरेंडर कर दिया। अम्भी ने सरेंडर किया, उसके बाद ये पोरस के ऊपर अटैक करने आया। कौन आया? अलेक्जेंडर, ठीक है। तो when Alexander invaded in this regions around Porus और पोरस की झेलम और चेनाब के बीच में जो दोआब वाला रीजन है वहां पे उसका स्टेट हुआ करता था, वहां पे जब उसने अटैक किया, जब पोरस ने अलेक्जेंडर के अटैक का सामना किया, तो पोरस ने बहुत ही ब्रेवली फॉट किया। कहते हैं कि पोरस की जो जो बहादुरी थी, पोरस की जो शौर्यता थी, उससे अलेक्जेंडर बहुत ही प्रभावित होता है। और बहुत लोग कहते हैं कि शायद पोरस जीत भी गया था, बट अलेक्जेंडर इसके बाद आगे नहीं जा पाएगा। He will not be able to further cross the Porus region और the regions of Jhelum and Chenab. और इनफैक्ट झेलम की नदी के ऊपर जो लड़ाई हुई थी उसे हम लोग वितस्ता की लड़ाई भी कहते हैं। वितस्ता क्यों? क्योंकि अभी हमने लेटर वैदिक एज के अंदर देखा था, या वैदिक एज के अंदर मैंने आपको समझाया था कि आपकी जो झेलम नदी है उसी को ही वितस्ता भी कहा गया है। ग्रीक लोग उसको हाइडस पास भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हाइडस पास। तो आपको कभी कभी पूछेगा तो हाइडस पास की लड़ाई कहाँ पे होती है, तो आपको पता होनी चाहिए कि it was a battle which was fought between Porus and Alexander. Some theory, some book says that Alexander defeated Porus, but अभी कुछ नया पर्सपेक्टिव लोग ये भी कह रहे हैं कि भाई नहीं, यहाँ तो सिकंदर हार गया था और पोरस जीत गया था, ठीक है, whatever may be the case, but Porus was reinstated on the power, उसको पॉलिटिकल पावर दिया जाता है और पोरस uh, फिर से झेलम का राजा बन जाएगा। वहां पे अलेक्जेंडर वापिस चला जाएगा। अलेक्जेंडर वापिस जाएगा और अपना एक, एक सेनापति था जिसका नाम था सेलेकस निकोटर। क्या नाम था? सेलेकस निकोटर। उसको भारत के अंदर छोड़ के जाता है और अलेक्जेंडर इनको कहता है कि भाई तुम अब इंडिया को संभालो, मैं जा रहा हूँ, I am leaving India. And this is how Seleucus Nicator will be coming in power. Seleucus Nicator Bharat के जो नॉर्थ वेस्ट रीजन है, मतलब मैं कह सकता हूँ कि ये वाला रीजन है, this is the north west region, यहाँ पे सेलेकस निकोटर का एक स्टेट हुआ करता था। Getting my point? और सेलेकस निकोटर ने जब पावर कैप्चर किया तो वो करीबन 327 के आसपास का पीरियड था, 326 के आसपास। उस दौरान मगध में पॉलिटिकल चेंजेस हुआ। 325 के आसपास you will find Chandragupta Maurya will come to power. और चंद्रगुप्त मौर्य जब पावर के ऊपर आए मगध के ऊपर, तो उनकी लड़ाई सेल्यूकस निकोटर के साथ हो जाएगी, ठीक है। तो यू विल फाइंड कि Chandragupta Maurya will be fighting a battle against the Seleucus Nicator, और फिर उसके बाद लड़ाई बहुत लंबी चल जाती है। तो इस तरह से आपकी मौर्यन डायनेस्टी पावर के ऊपर आई।
और मौर्यन डायनेस्टी के साथ अलेक्जेंडर और अलेक्जेंडर का जो सेनापति था सेलेकस निकेटर, उसका क्या सिग्निफिकेंस है वो भी मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, ठीक है। तो इतना पॉइंट आपको यहाँ से भी पता होना चाहिए कि क्या-क्या चीज़ें चल रही है अलेक्जेंडर के साथ। अब थोड़ा बहुत देखते हैं कि एक साइड के ऊपर महाजनपद बन रहे थे, फिर से हम लोग चलते हैं और अब समझने की कोशिश करते हैं कि उस टाइम पे बुद्धिज्म और जैनिज्म का डेवलपमेंट कैसे हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद I will go to the topic of the Mauryas, उसके बाद हम लोग मौर्यस के ऊपर भी जाएंगे, ठीक है। अब देखो बुद्धिज्म जैनिज्म का सिग्निफिकेंस क्या था, what is the significance of Buddhism and Jainism, उनका क्या महत्व था, उनका क्या political, economic and cultural significance था, उसको भी समझाता हूं मैं। अब मेनली uh, अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो बुद्धा एंड महावीर जब उस टाइम पे हुए, उस टाइम पे पूरी दुनिया के अंदर कल्चरल चेंजेस हो रहे थे। जैसे ग्रीस के अंदर हेराक्लिटस करके एक फिलोसफर आए, ईरान मतलब आज का जो पर्शिया है या आज का जो ईरान है तब का पर्शिया, वहाँ पे जोरेस्टर उभर के आए, जिन्होंने पर्शियन रिलीजन की कहीं ना कहीं मैं कहूँगा पारसी समुदाय की स्थापना की। चाइना में कन्फ्यूशियस और लाओत्से जैसे फिलोसफर्स उभर के आए। तो ये सब चीज़ें दर्शाती है कि काफ़ी बड़ा चेंजेस हुआ था। अब प्रश्न ये होता है कि वर्धमान और सिद्धार्थ गौतम, मतलब महावीर एंड सिद्धार्थ गौतम जिन्हें हम लोग बुद्धा कहते हैं, उनका डेवलपमेंट कैसे हुआ, उनको थोड़ा बहुत समझाने की कोशिश करूंगा। अब देखो कहानी क्या है कि लेटर वैदिक एज के अंदर फिर से हम लोग चले जाएंगे। लेटर वैदिक एज के अंदर क्या हुआ, what happened as a part of later Vedic age. Later Vedic age के अंदर आपके रिचुअल्स बहुत बढ़ गए, बढ़े कि नहीं बढ़े। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपकी सोसाइटी के अंदर वर्ण सिस्टम उभर के आया, इंक्लूडिंग संस्कृत लैंग्वेज का बहुत बड़ा पॉलिटिकल डेवलपमेंट, मैं कहूँगा कि रिलीजियस डेवलपमेंट भी बढ़ जाता है। इसके साथ साथ, इसके साथ साथ अगर आप समझो लेटर वैदिक एज की ही एक इंपॉर्टेंस है, लेटर वैदिक एज की एक इंपॉर्टेंस है कि इंडिया की जो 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 मैं कहूँगा इकोनॉमी में भी चेंज आ रहा था। क्यों चेंज आ रहा था? क्योंकि आप समझो कि इकोनॉमिकली लेटर वैदिक एज के अंदर मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था आयरन का डेवलपमेंट हुआ, लोहे का। अब जब आयरन का डेवलपमेंट हुआ तो आपकी जो ट्रेडिंग कम्युनिटीज है वो ट्रेडिंग कम्युनिटीज का भी ग्रोथ हुआ। अब ट्रेडिंग कम्युनिटीज वाले अपने थॉट कर रहे हैं, इकोनॉमिकली डेवलपमेंट हो रहा है। संस्कृत कौन यूज कर रहा था sir? The Brahmins were using the Sanskrit. And common man की लैंग्वेज कौन सी हुआ करती थी उस टाइम पे? पाली लैंग्वेज चलती थी, और एट टाइम्स अगर आप देखोगे कौन सी लैंग्वेज चलती थी दूसरी, वो थी प्राकृत लैंग्वेज, ठीक है। तो पाली और प्राकृत जैसी भाषाओं का विकास होना, इंक्लूडिंग आपके रिचुअल्स का बढ़ जाना, सोसाइटी में वर्ण सिस्टम के अंदर रिजिडिटी आना, इन सब चीजों के कारण जो सिक्स सेंचुरी बीसी का पीरियड था, जब भारत में कंटेम्प्रेरी टाइम्स में ये सोलह महाजनपद बन रहे थे, इन्हीं के ही समकालीन समय में, इन्हीं के ही समकालीन समय में यू विल फाइंड कि नए नए रिलीजियस चेंजेस भी होने शुरू हो गए, ठीक है। तो न्यू रिलीजियस चेंजेस के अंदर आपको जो जो बुद्धिज्म और जैनिज्म है उसका डेवलपमेंट मिलता रहेगा, ठीक है। तो यू विल फाइंड कि बुद्धिज्म जैनिज्म का डेवलपमेंट के पीछे socio economical and political changes उभर के आए। पॉलिटिकल चेंजेस में भी आप समझो कि सिद्धार्थ गौतम एंड वर्धमान, मतलब जो बुद्धा है और महावीर है, ये दोनों की दोनों का इंपॉर्टेंस क्या है। यू विल सी कि Vardhaman and Siddharth Gautam both belong to the Kshatriya communities, ये दोनों के दोनों क्षत्रिय हुआ करते थे। और मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले वर्ण सिस्टम के बारे में बताया था और मैंने आपको बताया था कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्यस एंड शूद्रस, तो शूद्रस को धीरे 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 अगर आप देखोगे तो डिस्क्रिमिनेशन होना शुरू हो गया था, इंक्लूडिंग वैश्यस को भी डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था और क्षत्रियस को भी लग रहा था। और इसी के कारण जब क्षत्रियस ने क्वेश्चन किया तो over a period of time you will find कि एक नए प्रकार के रिलीजियस चेंजेस और मैं कहूँगा सोशल चेंजेस की शुरुआत हो जाती है, ठीक है। तो आपको इतना पॉइंट पहले पता होना चाहिए कि किस प्रकार से what reasons were responsible behind the uh, socio-religious changes that evolved uh, over a period of time and how they can be linked up to each other, इन दोनों को कैसे लिंक अप किया जा सकता है वो भी मैंने आपको समझाया हुआ है, ठीक है। तो आपको इतना पॉइंट समझ में आ गया कि why the Buddhism and Jainism evolved. In fact Buddhism Jainism के साथ साथ एक और समुदाय उभर के आया जो थी चार्वक की फिलॉसफी, ठीक है। ये चार्वक लोग ऐसे हुआ करते थे जो भगवान के अंदर मानते ही नहीं थे, ठीक है। तो आपको ये भी मिलेगा, इंक्लूडिंग अगर आप देखोगे तो उसके भी पहले चार्वक की फिलॉसफी भी पहले भी आपको एक, एक और समुदाय मिलेगा आजीविका। आजीविका लोग ऐसे हुआ करते थे जो फेट के अंदर मानते थे, ये फेट के अंदर मानते थे, ये कहते थे नसीब नसीब की बात है, एवरीथिंग इज रिटन और सब नसीब के आधार के ऊपर ही इंसान जीता है, ठीक है। तो all this things as a part of the Buddhist philosophies आपको मिलेगा। अब थोड़ा बहुत सिद्धार्थ गौतम के ऊपर चलते हैं और वर्धमान के ऊपर चलते हैं और उनको समझने की कोशिश करते हैं कि उनका क्या सिग्निफिकेंस है, उन्होंने क्या-क्या चीज़ें हमको बताई है और उनका आ, किस तरह से डेवलपमेंट चलता है, ठीक है। अब सिद्धार्थ गौतम की कहानी क्या है। ओरिजिनली नाम था सिद्धार्थ गौतम, उनका एक स्टेट हुआ करता था मेनली अगर आप देखोगे शाक्य, शाक्य स्टेट कहाँ पे हुआ करता था याद रखिएगा, it, it was located in the Nepal, present Lumbini करके जो जगह है वहाँ पे। It was one of the Gana Sangh और द गण राज्य that evolved as a part of the Mahajanapada. ये जो महाजनपद हुआ करते थे, ये महाजनपद अलग-अलग प्रकार के थे, मैंने आपको पहले भी बताया। और ये महाजनपद में कुछ-कुछ स्टेट्स ऐसे हुआ करते थे जहाँ पे आपके मेनली मैं कह सकता हूँ कि जो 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 सोसाइटी थी या पॉलिटी थी उसमें कभी-कभी आपको ओलिगार्की मिलेगी। ओलिगार्की का मतलब क्या होता है, यू विल फाइंड कि कुछ फैमिलीज पूरे के पूरे महाजन पद को चलाते हैं, ठीक है, तो उसे हम लोग ओलिगार्की के रूप में भी पहचानते हैं। Okay, so you will find कि सिद्धार्थ गौतम या गौतम बुद्ध करके जो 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 मेनली भगवान बुद्ध आज की तारीख में हम लोग पहचानते हैं, तो वो क्षत्रिय थे। उनका एक राजा था, राज्य हुआ करता था और कहते हैं कि उनकी मदर का डेथ हो गया था और लेटर ऑन उनकी जो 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 आंटी थी उनको उनको रेज करती है। अब कहा जाता है कि सिद्धार्थ गौतम के बारे में उन्होंने उनतीस साल की उम्र में अपना घर छोड़ दिया। उन्होंने घर छोड़ा, उसके पहले उनके घर वालों ने उनकी शादी करा दी थी। He also had a son called as Rahul, also wife called as Yashodhara, and 29 तक ये जीते हैं। 29 के बाद finally he will leave his house and then he will go for I I would say to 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 search for truth. ये सच्चाई की शोध में अपना संसार छोड़ देते हैं और संसार छोड़ने के बाद फाइनली छः साल तक for six years you will see ये यहाँ से वहाँ भटकते हैं और उसके बाद उनको एनलाइटनमेंट प्राप्ति होती है। ये एनलाइटनमेंट को ही हम लोग निर्वाण कहते हैं। निर्वाण प्राप्ति होने के बाद उनको बुद्ध का टाइटल दिया जाता है, ठीक है। तो आपको कभी-कभी पूछता है कि भाई उनको बुद्ध क्यों कहते हैं, क्योंकि बुद्ध इसके लिए क्योंकि बौद्धिक बन गए थे। ही बिकेम अ पर्सन जो काफ़ी वो बुद्धिशाली माने गए हैं over a period of time, और कब, जब उन्होंने घर छोड़ दिया, ठीक है। तो इस तरह से सिद्धार्थ गौतम की स्टोरी आपकी आगे चलती है। अब देखो मेनली कहानी क्या है, उनका जो टाइम फ्रेम है वो अलग-अलग किताब में अलग-अलग ईयर दिया हुआ है। किसी में 468 से 483 दिया है, 568 से 483 दिया है। कोई कोई बुक्स के अंदर ये मैंने आपको दोनों ईयर दिखाया है क्योंकि आपको बहुत सारी कंफ्यूजन होती है। It it is not absolutely necessary कि ये ईयर सही होगा, इसमें एक दो साल का कभी-कभी प्लस माइनस हो जाता है, जो मेरी स्लाइड्स के अंदर भी आपको कभी-कभी रिफ्लेक्ट करता हुआ मिलेगा, ठीक है। तो किसी में 568 से 483 होता है, किसी में 567 से 487 होता है। ये दोनों सही है क्योंकि कभी-कभी 19-20 चलता रहता है। अगर आप बुद्धिस्ट सोर्सेज को देखेंगे, मेनली जो बुद्धिस्ट लिटरेचर के हैं, उसमें भी शायद एक दो साल आगे पीछे हो जाएगा, ठीक है। चलो हम लोग आगे चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि बुद्धिज्म का इंपॉर्टेंस क्या था। उन्होंने घर छोड़ दिया और घर छोड़ने के बाद at the age of 35 he attain nirvana. उसके बाद uh, वो अपनी जो लास्ट ब्रेथ लेते हैं, मतलब उनका जो आखिरी सांस था, that will be at a place called as Kushinagar, अगर आपको जानकारी होगी। और कहा जाता है कि uh, उन्होंने जब अपनी आखिरी सांस ली थी तब तक till the remaining part of the life, मतलब उन्होंने निर्वाण अचीव कर दिया। उसके बाद उन्होंने uh, खाली uh, जो लोग हैं, जो सोसाइटी के अंदर प्रॉब्लम्स है, वो सोसाइटी के प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए काम किया है, ठीक है। तो सिद्धार्थ गौतम को हम लोग इसी के लिए याद रखते हैं कि भाई he try to solve the social problems and the societal problems that evolved over a period of time. जैसे वर्ण सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम था, वुमेन के साथ भेदभाव हो रहा था, और भी स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स हो रहे थे सोसाइटी के अंदर, उन सबको कहीं ना कहीं उन्होंने सेटल कराने की या सॉल्व करने की कोशिश की है। ओके, तो इस तरह से सिद्धार्थ गौतम का आपको एक सिग्निफिकेंस मिलेगा, इस तरह से सिद्धार्थ गौतम का आपको एक इंपॉर्टेंस मिलेगा सोशल प्रॉब्लम्स के पर्सपेक्टिव से। अब देखो सिद्धार्थ गौतम को क्यों याद रखते हैं, तो मेनली सिद्धार्थ गौतम को अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो जब, जब उनका मृत्यु हुआ तो उनको, उनके लिए कहा गया है कि उनकी कोई मूर्ति नहीं बनी थी, ना ही उनको अगर आप देखोगे तो याद करने के लिए उन्होंने कहा था कि आप मेरी पूजा करिएगा। तो सिद्धार्थ गौतम को हमेशा सिम्बॉल्स के रूप में याद रखा जाता है। He is always remembered in the form of symbols, और उनको अलग-अलग मैं कह सकता हूँ कि सिम्बॉल्स के रूप में याद रखा गया as a part of architecture जब उनका मृत्यु हुआ, ठीक है। तो ऑलवेज रिमेंबर कि आर्किटेक्चर के अंदर आपको पूछ सकता है कि what is the significance, why we remember Siddharth Gautam in the form of symbols. तो जैसे उनका बर्थ ऑलवेज दर्शाया जाता है in the form of lotus and bowl, ठीक है, तो आपको कमल के रूप में या बैल के रूप में दिखेगा। उसी तौर के ऊपर उन्होंने जब अपना घर छोड़ दिया तो घोड़े के ऊपर बैठ के भाग गए, चले गए थे, ठीक है, घर छोड़ के, और रात को छोड़ के चले गए थे, ठीक है। इसके लिए सिद्धार्थ गौतम के लिए कहा जाता है कि उन्होंने जब घोड़े के ऊपर घर छोड़ दिया तो हॉर्स को हमेशा याद रखा जाता है। बुद्धिज्म में ये घटना को महाभिनिष्क्रमण भी कहा गया है, याद रखेगा। When he left his house, when he left his house, that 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 moment in Buddhism is related as Mahabhinishkarma. फिर जब उन्होंने गया नाम की जगह है, अगर आपको जानकारी होगी गया, क्योंकि गया नाम की जगह के अंदर उनको झाड़ के नीचे बैठ के, एक बोधि ट्री है, वो बोधि ट्री के नीचे बैठ के उनको एनलाइटनमेंट प्राप्ति हुई थी। And this is one of the reasons कि any symbol which, which which depicts Bodhi tree as a part of architecture, वो, वो सिंबल हम लोग निर्वाण के रूप में ही याद रखते हैं, ठीक है। तो उसके लिए उसको निर्वाण के रूप में कहा जाता है। फिर उन्होंने जब अपना फर्स्ट सरमन दिया, उन्होंने जब अपनी पहली स्पीच दी, तो वो एक व्हील के रूप में था, उसको धर्म चक्र प्रवर्तन कहते हैं। उन्होंने फर्स्ट सरमन सिद्धार्थ गौतम ने सारनाथ नाम की जगह के अंदर से दिया था, ठीक है। आपको पूछ सकता है कहाँ कहाँ सारनाथ है, सारनाथ इज इन यूपी। और लेटर ऑन उनका जब डेथ हुआ, which is at a place called as Kushinagar, तो जब कुशीनगर के अंदर उनका डेथ होता है तो उनके मृत्यु के बाद उनकी जो भी अस्थियाँ थी उनके आजू बाजू में स्तूप बनाया गया। अब स्तूप क्या है वो भी समझा देता हूँ। देखो स्तूप क्या है, stupa is a hemispherical dome like structure which was created after the death of Buddha. Stupa is a dome like hemispherical structure जो, जो बुद्ध के मृत्यु के बाद बनता है। एक्चुअली ये आज ऐसा दिखेगा, इनिशियली ऐसा हुआ करता था, ये ज़मीन है और ज़मीन के अंदर एक छोटा सा बास्केट के अंदर उनकी अस्थियाँ रखी गई थी और लोग क्या करते थे, उनकी जो स्तूप है उसके आजू बाजू में प्रदक्षिणा करते थे, ठीक है। So people used to do pradakshina और परिक्रमा over a period of time. इस तरह से ये स्तूप की शुरुआत हो गई। ओके, तो इस तरह से बुद्धा के जीवन के साथ इंपॉर्टेंट प्लेसेस, इंपॉर्टेंट सिंबल्स को हमने समझने की कोशिश की। अब थोड़ा बहुत आगे चलते हैं और समझते हैं कि फर्दर डेवलपमेंट क्या हुआ। अब देखो, बुद्ध ने जीवन में चार सत्य बताए। उन्होंने कहा कि the world is full of sorrows, और दूसरा उन्होंने कहा desire is a root cause of sorrows. किसी ने बुद्ध को पूछा कि सर डिजायर को दूर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो उन्होंने कहा कि if you want to get rid of your desire then you need to follow something called as eight fold path. Eight fold path का मतलब क्या होता है कि आप अष्ट मार्ग, अष्ट मार्ग का मतलब है कि आप आठ ऐसे विचार करो, आप ऐसे रास्ते के ऊपर चलो जहां पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। उसको अष्टांगी का पथ भी कहते हैं, अष्टमार्ग भी कहते हैं। और जैसे ही आपने एट फोल्ड पाथ को फॉलो किया आपको कभी जीवन में दुख नहीं आएगा, ठीक है। तो you will find कि ये एट फोल्ड पाथ के अंदर उन्होंने आठ सिद्धांत दिए, right samadhi, right view, right resolve, right speech, right conduct, right livelihood, right effort and right mindfulness. आपको कभी-कभी पूछ सकता है कि इनमें से कौन से कौन से अष्टांगिका मार्ग के अंदर इंक्लूड किए जाते हैं और कौन से कौन से को नहीं किया जाता है, ठीक है। तो this can be a question, this can be a good question, आपको इसके अंदर से भी पूछा जा सकता है। राइट व्यू, राइट स्पीच का मतलब क्या है, झूठ नहीं बोलना। कंडक्ट का मतलब है आचरण करना। लाइवलीहुड मतलब खराब तरह से पैसे नहीं कमाना, ठीक है। एफर्ट्स का मतलब क्या है, अच्छे प्रयत्न लगाना। इस तरह की चीजें आपको इसके अंदर से मिलती रहेगी। बुद्ध ने तीन टीचिंग्स अपने दिए हैं। उन्होंने कहा बुद्ध, धम्म और संघ, इन तीनों को फॉलो करो तो कभी दिक्कत नहीं होगी। बुद्ध का मतलब यह है every person is enlightened to be, uh, entitled to become a Buddha. The only thing you, you need to have enlightenment. Enlightenment का मतलब ये होता है कि आपके अंदर कब, uh, वो जो है ना कि, uh, एक, एक चेतना जगेगी तब जाके आप आगे जाओगे। धम्म का मतलब क्या होता है कि आप मेरे टीचिंग्स को फॉलो करो, टीचिंग्स में यही आपके एट फोल्ड पाथ आएगा। संघ मतलब मेरा जो ऑर्डर बना है, मैंने जो ऑर्गेनाइजेशन बनाया है उसको फॉलो करोगे तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो Buddha, Dhamma and Sangha, this are the three teachings of Buddha. और कहते हैं कि ये तीन टीचिंग्स के द्वारा सिद्धार्थ गौतम ने समाज के अंदर जो प्रॉब्लम्स थे उसको भी दूर करने की कोशिश की है। ओके, तो ये पॉइंट आपको पता होने चाहिए। बुद्धा के बहुत सारे डिसाइपल्स थे, जैसे मैं कहूँगा कि इम्पोर्टेंट डिसाइपल्स के अंदर आपको दो तीन डिसाइपल्स का नाम पता होना चाहिए। एक तो थे पद्मपानी, पद्मपानी और दूसरे का नाम था वज्रपानी, याद रखिएगा, आपको कभी-कभी पूछ सकता है। और भी किंग्स भी हुआ करते थे, किंग्स और भी थे जो उनको फॉलो करते थे, जैसे प्रसन्नजीत, अभी मैंने आपको बताया ना, प्रसन्नजीत जो कोशाल का राजा था वो बुद्ध का शिष्य था। उसके बाद आपका बिंबिसार, एंड अजात शत्रु, ये दोनों भी बुद्ध के शिष्य हुआ करते थे, याद रखेगा। इंक्लूडिंग अदर किंग्स में अशोक जैसे राजा भी आपको मिल जाएँगे, ठीक है, जो बुद्ध के बहुत बड़े शिष्य हुआ करते थे, ठीक है। तो यू will find दूसरा बुद्ध के संघ का इंपॉर्टेंस क्या था, तो बुद्ध की इंपॉर्टेंस ये थी कि all people are allowed in the Sangha. All people का मतलब क्या है कि कोई भी इंसान होगा वो संघ को जोड़ सकता है, उसमें बुद्ध ने कोई भी भेदभाव नहीं किया था। अब क्या हो गया कि बुद्ध का डेथ हो गया ना, जब उनका मृत्यु हो गया तो उनके मृत्यु के बाद टोटल चार बार मीटिंग हुई, four councils took place, meeting of the the saints related to Buddhism. जो भी संत लोग थे, जो भी बोधिसत्व थे, बोधिसत्व मतलब जो ऐसे लोग जो संत लोग हुआ करते हैं बुद्धिज्म के अंदर, इन सब की मीटिंग हुई और इन सब के मीटिंग के बाद इन इनके जो आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस है, वो डिफरेंसेस होने के कारण बुद्धिज्म में डिवीजन हो गए। डिवीजन का मतलब क्या होता है कि बुद्धिज्म में आपके बंटवारे हो गए। ये डिवीजन के अंतर्गत बुद्धिज्म में तीन अलग अलग विचारधारा उभर के आई। You will find Hinayana, Mahayana and Vajrayana, ठीक है। ये तीनों की तीनों विचारधारा कैसे उभर के आई उसको थोड़ी देर के बाद समझाता हूँ। सबसे पहले काउंसिल्स को देखता हूँ, फिर हीनयान, महायान और वज्रयान को भी समझा दूँगा, ठीक है। अब मेनली अगर आप देखोगे टोटल चार काउंसिल होती हैं। चार काउंसिल का इंपॉर्टेंस ये है कि आपको पता होनी चाहिए कि आ, कैसे ये डेवलप होती है। सबसे पहली काउंसिल बहुत लोग कहते हैं राजगीर के अंदर हुई थी। ये कब होती है उसको लेके अभी भी कंफ्यूजन है। कोई किताब में 483 बीसी भी लिखा गया है, क्योंकि ये वही साल था जब बुद्ध का मृत्यु हुआ था और अजातशत्रु उस टाइम पे मगध का राजा हुआ करता था, उसने इसको पैट्रोनाइज किया था। महाकश्यप करके बुद्ध के एक शिष्य थे, वो वहाँ पे काउंसिल के अध्यक्ष बने थे और उस दौरान बुद्धिज्म के अंदर बुक लिखी गई, बुद्धिज्म के अंदर बुक लिखी गई the Vinaya Pitaka, the Vinaya Pitaka, कौन सी पुस्तक? विनय पिटक। और दूसरी किताब थी आपकी सुत्त पिटक, कौन सी थी? Sutta Pitaka. Vinaya Pitaka and the Sutta Pitaka, this two are the books, this two are the books, most important books is a part of Buddhism, ये डेवलप होते हैं। और ये दोनों की दोनों बुक्स जो है, ये दोनों की दोनों जो बुक्स है, इन दोनों बुक्स का सिग्निफिकेंस ये है कि ये पाली के अंदर लिखी गई थी। कौन सी लैंग्वेज के अंदर? याद रखेगा, they were written as a part of the Pali literature, ठीक है। तो पाली के अंदर लिखे वाली आपको ये दोनों बुक मिलेगी। सेकेंड काउंसिल करीबन 383 बीसी के आसपास होती है, ये सही टाइम फ्रेम आपको मिलेगा। काल अशोक करके राजा हुआ करते थे, और काल अशोक कौन से थे तो मैंने आपको बताया था शिशुनाग डायनेस्टी के अंदर जो राजा हुआ करते थे मगध के अंदर, मैंने आपको बता दिया अभी। आ, उस टाइम पे सबकामी करके एक बुद्धिस्ट सेंट हुआ करते थे, उनकी अध्यक्षता में ये मीटिंग होती है। और बुद्ध सेकंड काउंसिल का इंपॉर्टेंस ये था, सेकंड काउंसिल का इंपॉर्टेंस ये था कि इनकी बुद्धिज्म के अंदर डिवीजन होती है और पहली बार दो ग्रुप्स उभर के आए, एक का नाम था महासंगिका, महासंगिका और दूसरे का नाम अगर आप देखोगे तो थेरावादिन मिलेगा, दिख रहा है आपको। तो you will find कि two groups emerged as a part of Buddhism that is known as Mahasanghika and Theravadins, आपको ये भी पता होना चाहिए। उसके बाद तीसरा काउंसिल हुआ 250 के आसपास, अशोक ने वो मीटिंग कराई थी और Ashoka himself was a follower of Buddhism. ये पाटलिपुत्र के अंदर ही होता है, मैंने आपको बता दिया था। इनफैक्ट पाटलिपुत्र का बहुत इंपॉर्टेंस है। मोगालीपुत्र तिस्सा करके एक संत हुआ करते उनकी अध्यक्षता में। और बुद्धिज्म में एक तीसरी बुक लिखी गई जिसका नाम था अभिधम्म पिटाक। अब याद रखेगा, Vinaya Pitaka, Sutta Pitaka and the third book that is known as Abhidhamma Pitaka, ये तीन बुक इकट्ठी होके त्रिपिटाक की स्थापना करते हैं। क्या करते हैं? त्रिपिटाक की स्थापना की जाती है। आपको पॉइंट पता होना चाहिए, ठीक है। तो this three books will be eventually merge, merge मतलब क्या, इन तीनों को एक uh, साथ में देखा जा सकता है। और फोर्थ काउंसिल तक आते आते बुद्धिज्म में आपका बंटवारा हो गया। फोर्थ काउंसिल होता है कनिष्क के दौरान। कनिष्क कब पावर के ऊपर आया तो ये पोस्ट मौर्यन पीरियड के अंदर आता है, पोस्ट मौर्यस का भी टाइम है। और वासुमित्र की अध्यक्षता में ये मीटिंग होती है where Buddhism got divided into Mahayana and Hinayana, ठीक है। तो उसके बाद बुद्धिज्म के अंदर बहुत बड़ा डेवलपमेंट हुआ। अब कैसे डेवलपमेंट हुआ अब उसको थोड़ा बहुत समझा देता हूँ। महायान, हीनयान एंड तीसरा जो डेवलपमेंट था वो था वज्रयान का। ये कैसे चलता है उसको समझने से पहले जस्ट एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। Will continue with this session, just small break. Okay, मैं अभी जस्ट आपके साथ वापस जुड़ता हूँ और हम लोग समझते हैं हीनयान, महायान और वज्रयान के बीच में डिफरेंस क्या है। जाइएगा नहीं कहीं पे, हम लोग चालू ही रख रहे हैं इसको। एक छोटा सा स्मॉल ब्रेक लेके वापिस आ रहे हैं।
चलिए वापस शुरू करते हैं। हम लोग डिस्कस कर रहे थे how Buddhism got divided into three parts, the Mahayana, Hinayana and the Vajrayana. अब उसको थोड़ा बहुत डिटेल में समझाने की कोशिश करता हूँ। अब देखिए महायान, हीनयान एंड वज्रयान, ये तीनों के तीनों का डेवलपमेंट कैसे हुआ, इन तीनों को कैसे ब्रेकअप किया जाता है उसको समझा देता हूँ आपको, ठीक है। अब देखो हीनयान की कहानी क्या है। हीनयान वाले लोग ऐसा मानता था कि बुद्धा एक भगवान के रूप में नहीं है, बुद्धा एक, एक सेंट के रूप में है और उसके टीचिंग्स को हमको फॉलो करना चाहिए। महायान वाले लोग कहते हैं कि भाई नहीं, बुद्ध एक भगवान के रूप में है और इसके लिए उनके मूर्ति मूर्ति बनेगी, उनकी आइडल वर्शिप होगी। समझे कि नहीं समझे? वज्रयान जो लेटर ऑन डेवलप हुआ, काफ़ी बाद में डेवलप होता है, करीबन सेवेंथ एट सेंचुरी के आसपास, वो थोड़ा बहुत तांत्रिक कल्ट के साथ साथ मैं कह सकता हूँ कि जो बुद्धिज़्म था उन सबको मर्ज किया जाता है। खास करके तिब्बत वाले जो रीजन है वहाँ पे आपको काफ़ी पॉपुलर मिलेगा, ठीक है। तो ये तीनों का डिफरेंस आपको फंडामेंटल पता होना चाहिए। और भी डिफरेंस है बट हम लोग डिटेल के अंदर नहीं जा रहे हैं, बट आपको ये पॉइंट भी पता होना चाहिए। बुद्धिज़्म में लास्ट पॉइंट यहाँ से आता है कि बुद्धिज़्म आज की तारीख में हमको कहाँ कहाँ मिल रहा है। तो भारत के बाहर बहुत सारे विस्तार के अंदर हमको बुद्धिज़्म मिल रहा है। कभी कभी क्वेश्चन आ सकता है बुद्धिज़्म का इम्पैक्ट क्या रहा है, तो इसका आर्ट एंड कल्चर के ऊपर बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, इसका सोसाइटी के ऊपर बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, इसका पॉलिटिक्स के ऊपर भी बहुत बड़ा इम्पैक्ट है। Reasons behind the decline of Buddhism कि there can be multiple reasons, but mainly मैं कहूँगा कि एक रीज़न सोशल रीज़न है। क्यों? क्योंकि बुद्धिज़्म का डेवलपमेंट पाली के कारण हुआ था। अब क्या हो गया कि जब महायान बुद्धिज़्म डेवलप हुआ ना, महायान, तो because the development of Mahayana Buddhism took place over a period of time, तो जब महायान बुद्धिज़्म डेवलप होता है उसके कारण बुद्धिज़्म के अंदर संस्कृत का प्रभाव होना शुरू हो गया और उसके कारण जो कॉमन मैन की लैंग्वेज थी वो पाली या प्राकृत जो थी वो फिर से हट जाती है और संस्कृत का इंपॉर्टेंस बना। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट मेनली अगर आप बुद्धिज़्म के साथ देखने की कोशिश करोगे, मेनली अगर आप बुद्धिज़्म के साथ uh, समझने की भी कोशिश करोगे तो आपको क्या देखने को मिलता है as a part of Buddhism, the the fundamental reasons behind the decline is that कि बुद्धिज़्म के अंदर uh, एक एक इश्यू ये भी उभर के आ रहा था कि uh, वहाँ पे बहुत सारे रिचुअल्स बनने शुरू हो गए थे और बहुत लोग ने कहा कि बुद्ध जो है वो विष्णु के इनकारनेशन है, he might be one of the incarnation of of Vishnu, उसके कारण over a period of time उसका डिक्लाइन हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से पूरा का पूरा बुद्धिज़्म के बारे में पता होना चाहिए। अब सेम वे हम लोग वर्धमान के बारे में देख लेते हैं। वर्धमान महावीर 540 से लेके 468 बीसी तक हुआ करते थे। इनके बारे में भी आपको कभी-कभी सोशियो पॉलिटिकल कल्चरल हिस्ट्री पूछा जा सकता है। They can ask you about how the development of Vardhaman Mahavir took place over a period of time. और वर्धमान महावीर का इंपॉर्टेंस क्या है, मेनली अगर आप देखोगे तो ये भी क्षत्रिय हुआ करते थे और इनका भी अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो इनका भी जन्म मेनली you will see कि आज के बिहार वाले रीजन के अंदर होता है। और अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो कहते हैं कि इनके भी लाइफ के अंदर इन्होंने तीस साल तक एज अ प्रिंस काम किया and later on at the age of thirty he left his house और उसके बाद फोर्टी टू के एज के ऊपर उनको केवल ज्ञान मतलब हाईएस्ट नॉलेज की हासिल हुई, ठीक है? तो इस तरह से वर्धमान का भी केस मिलेगा। वैसा कहा जाता है कि वर्धमान के जब नॉलेज गेन किया उसके बाद उनको महावीर का टाइटल दिया गया, ठीक है? तो इनिशियली वर्धमान का जो टाइटल था वो महावीर नहीं था, बट उन्होंने जब सुख और दुख मतलब हैप्पीनेस और मिजरी इन दोनों के ऊपर अपना जो जो कह सकता हूँ कि एक एक कमांड हासिल किया, उसके बाद उनको वर्धमान का टाइटल भी दिया गया है और महावीर का टाइटल दिया गया है और उनके जो फॉलोअर्स थे उनको जिन कहा गया है, ठीक है? जिन का जिन सही शब्द है जैन, ठीक है? तो you will find कि जब हम लोग वर्धमान को देखते हैं तो उनकी जो आइडियोलॉजी थी वहाँ से ही जैनिज्म का डेवलपमेंट हुआ। कहते हैं कि 42 से लेके करीबन 72 तक एज तक आते आते उन्होंने अपना जीवन लोगों को समर्पित किया, लोगों को जो प्रॉब्लम्स थी वो दुख दर्द करने की कोशिश की और करीबन 30 साल तक इन्होंने अपने जो विचार थे, इनके जो डॉक्ट्रिन्स थे वो पॉपुलराइज कराए। अब मेनली क्या था, अब देखिए जैनिज्म है ना, तीन सिद्धांतों के ऊपर चलता है। Jainism works in three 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 main सिद्धांत और the three areas how the Jainism can be evolve. अब मेनली जैनिज्म के थ्री प्रिंसिपल्स क्या क्या है वो समझा देता हूँ। Three principles includes the right faith, the right conduct and the right knowledge. Right knowledge का मतलब ये है कि महावीर के जो टीचिंग्स है उसको आप फॉलो करिए। राइट फेथ का मतलब है कि आप महावीर के द्वारा जो दिया गया रास्ता उसको पालन करिए। और कंडक्ट का मतलब है कि कोई भी इंसान, कोई भी इंसान who wants to be a Jaini, उसको आगे जाना है जीवन के अंदर और केवल ज्ञान मतलब उसको जो नॉलेज हासिल करना है तो उसको पाँच व्रत लेने पड़ेंगे। फाइव व्रत that is known as Mahavrat, या उसी को ही मैं कहूँगा अनुव्रत। क्या कहते हैं? महाव्रत या अनुव्रत। ये पाँच व्रत कौन से कौन से है? तो एक का नाम है असत्य, एक का नाम है अहिंसा, एक का नाम है अस्तेय, एक का नाम है अपरिग्रह। अपरिग्रह का मतलब क्या है कि प्रॉपर्टी नहीं हासिल करना, और पांचवे का नाम है ब्रह्मचार्य। अब कहानी क्या है कि जैनिज्म को लेके अगर आपको थोड़े बहुत जानकारी होगी तो महावीर जो है वो तीर्थंकार में से एक है। अब who are तीर्थंकार, तो वो भी समझा देता हूँ। तो तीर्थंकार लोग के बारे में कहा जाता है कि महावीर से पहले तेईस तीर्थंकार और भी जैनिज्म के अंदर आ चुके थे। जैसे तेईसवें नंबर पे आपको पार्श्वनाथ मिलेंगे, सबसे पहले नंबर के ऊपर अगर आप देखोगे तो आपको ऋषभ देव मिल जाएँगे, ठीक है। So you will find Rishabh Dev, Shreyans Dev, आपको इस तरह से आपको जैन सेंट्स मिलेंगे। और कहा जाता है कि over a period of time जैसे जैसे समय आगे गया वैसे वैसे ही महावीर चौबीसवें तीर्थंकार के रूप में हमको पृथ्वी के ऊपर मिले। और कहते हैं कि उन्होंने जो सोसाइटी के अंदर कैसा आचरण, लोगों का कंडक्ट कैसा होना चाहिए, उसको लेकर उन्होंने पाँच व्रत दिए। ये पाँच में से जो चार व्रत है, the four I would say vows, उसको व्रत को क्या कहते हैं, वोज कहते हैं ना कि हमने I taken a vow that I will do this, okay. तो ये जो व्रत व्रत है या वोज है, उसमें से एक दो तीन चार जो चार वोज है मेनली अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो ये वोज को हम लोग ये ये कह सकते हैं कि ऑलरेडी जो तेईस तीर्थंकार थे उन्होंने दे दिए थे। असत्य का मतलब क्या है कि झूठ नहीं बोलना, अहिंसा का मतलब यह है कि हिंसा नहीं करना, अस्तेय का मतलब है चोरी नहीं करना, अपरिग्रह का मतलब क्या है कि आप प्रॉपर्टी हासिल नहीं करोगे, कोई भी प्रकार के है ना फिजिकल वेल्थ की तरफ नहीं जाओगे। ब्रह्मचार्य का मतलब यह है कि आप सेलिबेसी फॉलो करोगे, ठीक है। तो कोई भी जैनी होगा जो भी महावीर के आइडियोलॉजी के अंदर मानता है, उसको कहा गया है कि तुमको ये पाँच व्रत लेने हैं, you are suppose to take this five व्रत and based on this five व्रत, ये पाँचों के पाँचों व्रत लेने के बाद आपको अपना जीवन जीना पड़ेगा, ठीक है। तो यू विल फाइंड कि ये अहिंसा की थियरी क्यों देते हैं, अब उसको समझा देता हूँ। अब मेनली हाँ याद रखेगा कि जैनिज्म अहिंसा की थियरी के ऊपर क्यों फोकस करता है, उसके पीछे का कारण यह था कि इनका मानना यह है कि हर एक चीज के अंदर जीव होता है, every living thing possesses some kind of soul. तो अगर आप कोई भी छोटी से छोटी चीजों के अंदर सोल के अंदर आइडिया के बिलीव रखते हो, अगर आपको लगता है कि हर छोटी से छोटी चीज के अंदर कोई जीव है, उसका मतलब ये हुआ कि मेनली हम लोग ये इसको प्रिज्यूम कर सकते हैं कि आ, आपको कोई भी ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए जहाँ से किसी का जीव चला जाए। Getting my point? And this is one of the reasons जब हम लोग अहिंसा की बात करते हैं तो Jainism always believes into the idea of soul, और इसके लिए वो कहता है कि आपको कोई भी ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए जहाँ से कोई छोटे से छोटे जीव की हत्या हो जाए। And this is one of the reasons even agriculture people, the the persons who are belonging to agriculture society, they did not join Jainism. उन्होंने जैनिज्म को ज्वाइन नहीं किया, उसके पीछे का कारण ही आपको वर्धमान की ये थियरी भी मिलती रहेगी, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, what is the second important point regarding Jainism is that कि जैनिज्म की एक ऐसी थियरी है जो मेनली मैं कह सकता हूँ कि दो, दो, दो सिद्धांतों के ऊपर मानती है। एक का नाम है स्यादवाद, दूसरे का नाम है अनेकांतवाद। क्या नाम है? अनेकांतवाद और स्यादवाद। अब देखो ये दोनों की दोनों थियरी किसके ऊपर बात करती है, तो जैनिज्म कहता है कि there is no absolutely truth and false.
There is no absolute truth and false. Truth and false के बीच में एक कॉमन मैन को भी, भी डिफाइन नहीं कर पाएगा। अगर ट्रूथ एंड फॉल्स के बीच में डिफाइन करना है आपको तो वो खाली और खाली एक जिन कर सकता है। जिन का मतलब है जैनी कर सकता है, जो तीर्थंकर में से एक है। आपकी स्यादवाद की फिलोसफी के साथ अनेकांतवाद ये भी कहता है कि there are manyness of reality. Manyness of reality का मतलब ये होगा कि जीवन में जो सच्चाई है उसके आपको अलग-अलग दृष्टिकोण भी मिलते रहेंगे, ठीक है। तो mainly you will find as a part of manyness of reality, truth and false का जो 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 डिफरेंसेस है उन दोनों के आधार के ऊपर, उन दोनों के बेसिस के ऊपर यू विल रियलाइज कि uh, जो पूरा का पूरा जैनिज्म है वो बेस्ड है, ठीक है। तो आपको एक तो पहला तो पॉइंट जैनिज्म के अंदर आपको ये पॉइंट पता होना चाहिए कि स्यादवाद फिलोसफी और अनेकांतवाद क्या कहता है। दूसरा, जैनिज्म कर्मा के अंदर मानता है, याद रखिएगा कि कर्मा के अंदर हर एक मानते हैं। अब देखिए तो थियरी ऑफ कर्मा, उसको भी थोड़ा बहुत समझा देता हूँ। कर्म की थियरी का इंपॉर्टेंस क्या है, what is significance of the theory of karma. याद रखिएगा बुद्धिज्म हो, जैनिज्म हो, हिंदुइज्म हो, ये तीनों के तीनों मतलब जो वैदिक रिलीजन है, जो वैदिक रिलीजन है, जो वैदिक धर्म से उभर के आया था, जो मैंने आपको बताया, इन तीनों के अंदर कर्म के अंदर माना जाता है। याद रखिएगा कि all the three theories believes into the idea of karma. Buddha gave the concept of nishkam karma. क्या कहा गया था बुद्ध ने? निष्काम कर्म। निष्काम कर्म का मतलब क्या है कि कर्म करते जाओ, फल की आशा मत रखो, फल तो आपको दुकान पे भी मिल जाएंगे। चलो, जैनिज्म की कहानी ये है कि ये भी कर्म की बात करता है, हिंदुइज्म भी बात करता है। जब भगवान को बोला गया, किसी ने कहा कि सर भगवान एग्जिस्ट करते हैं कि नहीं करते हैं, तो बुद्धिज्म के अंदर बुद्धा ने एग्नोस्टिक पर्सपेक्टिव दिया था। एग्नोस्टिक का मतलब क्या है कि बुद्धा सेड कि गॉड एग्जिस्ट और God doesn't exist, I don't want to go into that detail. तो उन्होंने जनरली उसके ऊपर क्लैरिफिकेशन नहीं दिया, इसके लिए एग्नोइज्म कहा जाता है। जैनिज्म कहता है कि God exist but it is below the Tirthankar. Tirthankar आपके सबसे ऊपर है, जो 24 के 24 है, उनके नीचे भगवान आते हैं। हिंदुइज्म तो कहता है भगवान आते ही है, ठीक है। तो आपको ये दोनों थियरीज के बीच में कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि भाई कर्म का सिद्धांत कौन मानता है, भगवान है कि नहीं है, उसके ऊपर आपको कभी-कभी पूछता है, तो आपको ये पॉइंट आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, ठीक है। अब क्या हो गया sir, over a period of time Jainism flourish हुआ। महावीर ने भी अपना संघ बनाया, महावीर ने भी अपना संघ बनाया। संघ के अंदर बहुत सारे उनके डिसाइपल्स थे, उनके बहुत सारे शिष्य भी हुआ करते थे। And over a period of time जब महावीर का मृत्यु हुआ और करीबन 200-300 साल तक, मतलब करीबन आप पकड़ने की कोशिश करो 300 बीसी के आसपास का टाइम था। कब? 300 बीसी के आसपास का टाइम था। और उस दौरान जैनिज्म के अंदर पहला बंटवारा हुआ। अब जैनिज्म में क्या हुआ तो दो ग्रुप्स उभर के आए, एक का नाम था श्वेतांबर और दूसरे का नाम क्या था, Digambar. In Jainism two groups evolved over a period of time. The first one was called as Shwetambar and the second one was called as Digambar. अब what is the significance of Shwetambar and the Digambar, इन दोनों को भी थोड़ा बहुत समझाने की कोशिश करता हूँ। अब देखिए श्वेतांबर दिगंबर का इंपॉर्टेंस क्या था।
Mainly you will see, जब हम लोग श्वेतांबर और दिगंबर की बात करते हैं, जब हम लोग श्वेतांबर और दिगंबर की बात करते हैं तो उसका सिग्निफिकेंस ये था कि करीबन 300 बीसी के आसपास जो जैन कम्युनिटी है उस टाइम में मगध के अंदर चंद्रगुप्त मौर्य रूल किया करता था और चंद्रगुप्त मौर्य के दौरान आ, आ, कुछ संत हुआ करते थे, उसमें से एक थे भद्रबाहु। ये भद्रबाहु नाम के जो जैन संत थे उनके साथ चंद्रगुप्त मौर्य साउथ के अंदर चले गए। कहाँ चले गए? श्रवण बेलगोड़ा नाम की जगह है, वहाँ पे चले जाते हैं और कहते हैं कि when Chandragupta Maurya went to Shravana Belagola तो उसके बाद परिस्थिति बदल जाती है। एंड uh, जो जो एक दूसरे संत थे जिनका नाम था स्थूल बाहु, क्या नाम था? स्थूल बाहु। ये स्थूल बाहु की अध्यक्षता में एक पहली जैन काउंसिल होती है, फर्स्ट जैन काउंसिल। और जैन काउंसिल होने के बाद उनके नियम बदले जाते हैं, उनकी सोसाइटी के जो रूल्स थे वो बदले जाए। And this is one of the reasons the followers of Bhadrabahu came up with a new uh, identity that is known as Digambar. They continued with the old rules. Shwetambar, इन्होंने सफेद कपड़े, श्वेतांबर को अगर आपने देखा होगा व्हाइट क्लॉथ के अंदर आपको मिलेंगे, और दिगंबर को जनरली अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो आपको ये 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 मैं कह सकता हूँ कि विदाउट एनी क्लोथ्स आपको मिलते रहेंगे। फर्स्ट काउंसिल के दौरान ही जैनिज्म में बंटवारा हुआ श्वेतांबर और दिगंबर के बीच में, ठीक है। तो आपको जैनिज्म के अंदर जो फर्स्ट काउंसिल है उसका सिग्निफिकेंस भी पता होना चाहिए। मेनली दूसरी काउंसिल होती है वल्लभी में, कब होती है? 512 सीई के अंदर। और एक इंसान है देववर्धी क्षमा सेना, क्या नाम है? देववर्धी क्षमा सेना, उनकी अध्यक्षता के अंदर सेकेंड काउंसिल होगी और वहां से जैन लिटरेचर डेवलपमेंट हुआ। ये लिटरेचर दो पार्ट के अंदर डिवाइड किया जाता है, एक का नाम है पूर्व लिटरेचर और दूसरे का नाम है आगम लिटरेचर या अंग लिटरेचर भी हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो ये दोनों लिटरेचर पता होना चाहिए। There are many kings who supported Jainism. कौन से कौन से राजाओं ने जैनिज्म को सपोर्ट किया उनके बारे में थोड़ा बहुत बता देता हूँ। कौन से कौन से राजा ने किया याद रखेगा। तो एक तो आपको चंद्रगुप्त मौर्य खुद, जो मौर्य डायनेस्टी का राजा था, बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा आपको खारवेल करके एक राजा मिलेगा। कौन मिलेगा? Kharavela. Kharavela used to be the king of Orissa, Orissa Kalinga का राजा था, ठीक है। उसके बाद कोई और इंसान जिसने किंग जिसने जैनिज्म को सपोर्ट किया हो, तो जैनिज्म को सपोर्ट करने के पीछे Ancient India के अंदर आपको खास करके राष्ट्रकूट डायनेस्टी मिलेगी। Rashtrakuta dynasty used to rule in the southern part of the country, खास करके मालखेड़ नाम का जो जगह है वहां पे इनका शासन था। इलोरा की केव्स अगर आपने देखी होगी, Ellora caves has relevance of Jainism as well, ठीक है। तो इतना पॉइंट आपको जैनिज्म के अंदर पता होना चाहिए। जैनिज्म में लास्ट पॉइंट जो उभर के आ सकता है वो आपको पूछ सकता है कि what are the reasons behind the decline of Jainism, Jainism के पतन के पीछे के कारण क्या क्या है वो भी आपको पूछ सकता है। तो आपको पता होना चाहिए कि जैनिज्म के डिक्लाइन के पीछे के कारण क्या है, कि the fundamental reasons behind the decline of Jainism was what, कि it it over emphasized on the on the I I would say the the ahimsa, and because of the over emphasis on the ahimsa, the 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 Kshatriya and the Shudras, neither the Brahmins, और ब्राह्मण्स तो डेफिनेटली ज्वाइन नहीं करेंगे, उन्होंने ज्वाइन नहीं किया। And this is one of the reasons only the Vaishya community were able to join Jainism and they continued, uh, flourishing Jainism over a period of time. बहुत सारी इंपॉर्टेंट लोकेशन है इंडिया में जैनिज्म को लेके, uh, आपको लोकेशन पता होनी चाहिए, जैसे गुजरात में आपको मिल जाएगी, आपको पावापुरी मिल जाएगी। एक जगह है संवत शिखर, याद रखिएगा शिखर जी, कौन सी जगह है? शिखर जी, शिखर जी करके जगह है, वेरी इंपॉर्टेंट प्लेस, जो जैनिज्म के अंदर बहुत ही हिस्टोरिकल प्लेस के रूप में मानी जाती है। Shikhar ji is in Jharkhand, it's in Giridih district of Jharkhand, ठीक है। तो ये दोनों के बारे में आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। चलो, अब जैनिज्म डिक्लाइन हुआ, जैनिज्म खत्म हो गया, महाजन पद हो गए आपके, फॉरेन इन्वेजन्स हो गए। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट पीरियड में चलते हैं, that is the period of Mauryan India. Mauryan India का मतलब क्या है, हम लोग देखेंगे कि अब मौर्य काल में भारत की डेवलपमेंट कैसे होती है, ठीक है। तो इतना पॉइंट हमने पढ़ लिया है, अभी तक इतना ही पढ़ पाए हैं। लेट अस सी, हम लोग एक मैराथन क्लास कर रहे हैं, ये काफ़ी लंबा क्लास है अपना, तो आप बने रहिएगा मेरे साथ कि कैसे डेवलपमेंट चलता है फर्दर हिस्ट्री को लेके, कैसे आपकी वो है ना कि political and socio economical perspectives आगे चलेंगे। अब मौर्यस के बारे में आपको मेनली तीन राजा के बारे में पता होना चाहिए, Chandragupta, Bindusara and Ashoka. Three kings which are related to the Mauryan Empire and the Mauryan kingdom, Chandragupta Maurya, Bindusara and Ashoka. ये तीनों के तीनों राजा ऐसे राजा है जिनको लेके बहुत सारे आपको क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। और मौर्यस के बारे में हमको कोई बुक ने सबसे ज़्यादा जानकारी दी है तो आपको पता होनी चाहिए कि मौर्यस के बारे में हमको जो भी नॉलेज मिलता है वो नॉलेज हमको कौटिल्य की अर्थशास्त्र के द्वारा मिलता है। विशाख दत्त करके एक ऑथर था जो गुप्ता एज में बिलोंग करता था, he belong to the Gupta period but he wrote about Mauryas. Megasthenes करके एक डिप्लोमेट था जो चंद्रगुप्त मौर्य की कोर्ट में आया था, उसने बुक लिखी थी इंडी, इंडिका। और आपको अदर लिटरेचर भी मिलेगा। अदर लिटरेचर में कौन सी कौन सी बुक्स मिलती है, तो मेनली अगर आप देखोगे तो आपको बुद्धिज्म के साथ जुड़ी हुई बहुत सारी किताब मिलेगी। कौन सी कौन सी बुद्धिज्म के साथ मिलेगी याद रखेगा, तो यू विल फाइंड एक किताब है द्वीप वंश, द्वीप वंश की जो बुक है, और एक है महावंश। कौन सी किताब है? Dvipa Vansh and Mahavansh. These are the two books which were written uh, in the early period, and Dvipavansh and Mahavansh, both these books, they were they were denoting the Sri Lankan history. ये श्रीलंका की हिस्ट्री की बुक है और इनके दौरान आपको मौर्यस के बारे में लिखा गया है। You will also find the other books relating to the Mauryas तो आपको पुराण के अंदर भी मिल जाएगा। जो पुराण हिंदू साहित्य की जो किताबें हैं वहाँ से भी हमको बहुत सारी चीज़ें मिलती है। जैसे विष्णु पुराण है, वायु पुराण है, उसमें भी मौर्यस के बारे में कहीं ना कहीं लिखा गया है। और तीसरा पॉइंट मौर्यस के पर्सपेक्टिव में अगर आप देखोगे तो आपको एक बुद्धिज्म के अंदर दिव्य वादन करके एक किताब है। कौन सी है? दिव्य वादन, उससे भी पता चलता है, ठीक है। दूसरा मौर्यस के बारे में हमको क्या जानकारी रखनी है, तो you should know कि मौर्यस ने आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज बहुत छोड़ के गए थे। यहाँ से ही एक्चुअली इंडिया में आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज का भी इंपॉर्टेंस बढ़ेगा। तो आपको आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज के ऊपर से भी कभी-कभी क्वेश्चन आ सकता है कि मौर्यस ने कौन से आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज कब बनाए थे। अशोक के एडिक्ट्स आपको पता होने चाहिए। अशोक ने जो पत्थर बनाए और जो खास करके स्टोन के एडिक्ट्स थे, उसने जो रॉक बनाए हैं, जो पिलर बनाए हैं, वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको मौर्यस के अंदर आते रहते हैं, ठीक है। तो will discuss about that, हम लोग उसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे। चंद्रगुप्त, बिंदुसार एंड अशोक, ये तीन किंग्स थे। ये तीनों के तीनों किंग्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। और उसके बाद जो किंग्स आए वो लेटर मौर्यज आए। लेटर मौर्यज में जो आखिरी राजा था बृहद्रथ, वो बृहद्रथ को टॉपल करके पुष्यमित्र शुंग, जो उनका ही एक सेनापति था, उनका एक मिनिस्टर था, वो पावर कैप्चर कर देता है, ठीक है। तो इतना पॉइंट आपको मौर्यस के अंदर पता होना चाहिए। अब चंद्रगुप्त मौर्य का क्या इंपॉर्टेंस है, तो चंद्रगुप्त मौर्य जब पावर के ऊपर आया तो उसने किसको टॉपल किया था, याद रखिएगा, धनानंद करके राजा था, ये धनानंद को टॉपल करके पावर के ऊपर आया। दूसरा ही कन्वर्टेड टू जैनिज्म, अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, under the leadership of Bhadrabahu. तीसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसकी ही कोर्ट के अंदर सेलेकस निकोटर के द्वारा भेजा गया दूत भी आता है। अब सेलेकस निकोटर कौन था, तो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया कि सेलेकस निकोटर और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच में लड़ाई होती है। And in this battle, in this battle याद रखेगा, in this battle Seleucus Nicator उसको डिफीट करने के लिए अपनी सेना भेजेगा, पर चंद्रगुप्त मौर्य उसको हरा देगा। So when Chandragupta Maurya will be defeating Seleucus Nicator, तो सेलेकस निकोटर फिर मेगास्थनीस नाम के अपने एम्बेसडर को भेजता है into the court of Chandragupta Maurya, और इसी के बाद से आपका हिस्ट्री बदल जाएगा, ठीक है। तो इतना पॉइंट आपको इसके पर्सपेक्टिव में पता होना चाहिए। बिंदुसार की बात करते हैं तो बिंदुसार बेसिकली अगर आप देखोगे तो ही कन्वर्टेड टू आजीविका कम्युनिटी। आजीविका मैंने आपको बताया ये फेटलिज्म के अंदर मानने वाले लोग थे, ये नसीब के अंदर मानने वाले लोग थे। और बिंदुसार के बारे में कहा जाता है कि ही continued the diplomatic relation with the Syrians. और इसके दौरान uh, बहुत सारे लोग कहते हैं कि बिंदुसार को बहुत सारी किताबों में अमित्रघात भी कहा गया है। अमित्रघात इसके लिए क्योंकि इसने बहुत सारे लोगों की पिटाई की थी। और लेटर ऑन बिंदुसार ने अपना बेटा अशोक जो है उसको पहले गवर्नर बनाया था अवंती का। अवंती मतलब आज का जो आपका एमपी वाला प्रदेश है, वहाँ पे उसको अवंती का गवर्नर बनाया जाता है। लेटर ऑन जब बिंदुसार का मृत्यु हुआ तो अशोक पावर के ऊपर आया। अब अशोक को बहुत ही हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, बाकी सारे राजाओं को उतना डिटेल में नहीं पढ़ेंगे। अब what is the significance of the Ashoka? तो मेनली you will find कि इनिशियली चंद्रगुप्त मौर्य, ये जो एम्पायर देख रहे हो, the current empire that you are studying, the current empire that you are studying, ये जो आप एम्पायर देख रहे हो, ये एम्पायर पूरा का पूरा जो एम्पायर है ये चंद्रगुप्त मौर्य का एम्पायर है, ठीक है। वहाँ से एक्सपांड करते करते आप यहाँ पे आ गए, ठीक है। तो यू विल फाइंड कि मौर्यस का uh, जो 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 डेवलपमेंट है एम्पायर का वो रातों रात नहीं होता है। It's a very slow development of empire that took place in the Maurya. Popularise करे अपने आइडियाज को। तो अब अशोक का धम्म का आइडिया क्या है उसको भी समझा देता हूँ। अशोक का जो धम्म है वो मेनली बुद्धिज्म से इवॉल्व हुआ है। It evolved from the Buddhism only. And mainly Ashoka का ये जो धम्म है वहाँ पे अशोक ने प्राकृत लैंग्वेज का यूज़ करके अपने जो विचार है वो लोगों के अंदर फैलाए, जैसे नॉन वायलेंस, टॉलरेंस, ओबीडियंस, एक दूसरे को रिस्पेक्ट करना, अपने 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 दोस्तों को थोड़ा बहुत लिबरल देना, अपने सर्वेंट्स, अपने जो नौकर है उसको कहीं ना कहीं अच्छी तरह से ट्रीट करना। इनफैक्ट उस टाइम पे स्लेवरी सिस्टम हुआ करती थी कि नहीं हुआ करती थी उसको लेके भी थोड़ा बहुत क्लैरिटी आपको दे देता हूँ। स्लेवरी सिस्टम उस टाइम पे एग्जिस्ट किया करती थी। इनफैक्ट स्लेवरी सिस्टम आपको वैदिक एज के अंदर ही कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली मिलेगा, क्योंकि शब्द यूज किया गया दास, दास कहते हैं ना दासा, कि भाई मैं तुम्हारा दास बन गया हूँ। हाँ, तो दास का मतलब होता है कि मैं तुम्हारा इनडायरेक्टली तुम्हारे अंडर आ गया हूँ, तो तुम्हारी सेवा कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो ये भी चीज़ें आपको मिलती रहेगी। अशोक जब तक जिंदा था उसने धम्म विजय की पॉलिसी अपनाई and based on the Dhamma Vijay उसने बहुत सारे एरिया जो बुद्धा के साथ जुड़े हुए लोकेशंस थे वहाँ पे उसने रॉक्स और वहाँ पे उसने पिलर के इंस्क्रिप्शंस भी क्रिएट किए, ठीक है। तो Ashoka created many pillars and the rock inscriptions in this area, तो वो चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए अशोक के बाद तो बहुत सारे और भी किंग्स हैं, उन सब के अंदर हम लोग नहीं जाएंगे, बट मेनली हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि आ, क्या होता है मौर्यस के एडमिनिस्ट्रेशन के पर्सपेक्टिव में देखते हैं। अब Mauryas are known for the administrative setup. Mauryas को हम लोग एडमिनिस्ट्रेशन के लिए याद रखते हैं, क्यों? क्योंकि उनकी सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत ही मजबूत थी। मेनली ब्यूरोक्रेसी अगर आप देखोगे तो बहुत बड़ी थी। आर्मी करीबन छः लाख पचहत्तर हज़ार सैनिक होती है, उनके पास सेना हुआ करती थी। That was also including the naval force. उस टाइम पे एयरफोर्स नहीं थी पर नेवल फोर्स हुआ करती थी। ये भी चीज़ दर्शाती है कि अशोक कैसे पावरफुल हुआ करते थे। रेवेन्यू डिपार्टमेंट अलग था। इनफैक्ट कौटिल्य रेवेन्यू डिपार्टमेंट के बारे में हमको बताता रहता है कि इनका रेवेन्यू डिपार्टमेंट कितना पावरफुल था। इनफैक्ट कौटिल्य ने कहा कि कोष मूलो दंड, कोष मूलो दंड का मतलब क्या होता है कि great economy will make the great I would say empire. और आपको जितना बड़ा साम्राज्य कर रहा है उसमें पैसा चाहिए होगा आपको। अब जब आपके पास पैसा नहीं होगा तो आप आगे नहीं चल पाओगे, ठीक है। तो रेवेन्यू इसका बहुत ही पावरफुल हुआ करता था। कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के लिए एक अलग से डिपार्टमेंट था, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन के लिए था, जुडिशियल पर्सपेक्टिव में मिलेगा, और इंक्लूडिंग मौर्यस को अगर आप देखिए तो आपको प्रोविंशियल और लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के सापेक्ष में भी देखा जा सकता है, ठीक है। तो when we see the case of the Mauryas, जब हम लोग मौर्यस को समझते हैं तो मौर्यस के अंदर आपको बहुत सारे स्ट्रक्चरल डिपार्टमेंट्स मिलेंगे। कौटिल्य से लेके मेगास्थनीज जैसे लोग हमको बहुत सारी चीज़ें बताते हैं। उसमें ऑफिशियल्स के अंदर एक तो आमत्य करके जो ऑफिशियल थे, वो आमत्य का एक अपना ही सिग्निफिकेंस आपको मौर्यस एम्पायर के अंदर मिलता है। आपको ये भी पॉइंट पता होना चाहिए कि आमत्यस का क्या इंपॉर्टेंस था। दूसरा, Maurya were known for the decentralised kind of administration. Ashoka तक आते आते इन्होंने चार अपने अपने कैपिटल बना दिए थे। एक आपका तक्षशिला वाले रीजन में था, एक अगर आप देखोगे अवंत के अंदर था, एक आपका कलिंग के अंदर हुआ करता था, और चौथा अगर आप देखोगे तो आपको सुवर्णगिरी के अंदर मिलेगा। सुवर्णगिरी का मतलब क्या है कि आपका साउथ इंडिया, ठीक है। तो ये चार थे अलग-अलग, इनके चार अलग-अलग स्टेट्स हुआ करते थे। अशोक इनिशियली अवंती का ही गवर्नर था, जो मैंने आपको पहले भी बता दिया, ठीक है। मौर्यस को थोड़ा आगे समझते हैं और मौर्यस को थोड़ा फर्दर समझने की कोशिश करते हैं कि मौर्यस का डिस्ट्रिक्ट और लोकल एडमिनिस्ट्रेशन कैसा हुआ करता है। तो हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक अध्यक्ष हुआ करता था प्रदेशी का, और प्रदेशी का नीचे अंदर अगर अगर आप देखोगे तो आपको रजुका करके एक ऑफिशियल मिलेगा। उसके बाद तालुका लेवल के ऊपर आपको ब्लॉक लेवल के ऊपर युक्त मिलेंगे या गोपा मिलेंगे, और उसके बाद विलेज एडमिनिस्ट्रेशन का जो अध्यक्ष है उसको ग्रामीणी भी कहा जाता है, ठीक है। तो आपको फैक्चुअली थोड़ा बहुत इनके बारे में भी नाम पता होना चाहिए। साइमल्टेनियसली इनका सिटी एडमिनिस्ट्रेशन भी बहुत था। कहते हैं कि टोटल फाइव मेंबर्स हुआ करते थे और छह अलग-अलग कमिटीज हुआ करती थी which used to deal with this six subjects like industries, foreigners, births and death, trading, manufacturing, collection of the taxes. और ये जितनी भी uh, आपकी कमिटीज थी जो सिटी एडमिनिस्ट्रेशन को चलाती है, ये जितनी भी कमिटीज थी जो सिटी एडमिनिस्ट्रेशन को चलाती है, ये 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 कमिटीज के अंदर पाँच मेंबर हुआ करते थे और ये टोटल तीस लोग पूरे शहर को चलाते थे और सिटी का अलग से डेवलपमेंट चलता था compare to the local areas. ये भी चीज़ हमको अलग प्रकार से एडमिनिस्ट्रेशन बताती है। सिटी एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में ये पूरे की पूरी जो डिटेल है वो पाटलिपुत्रा का एडमिनिस्ट्रेशन है, और ये एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में हमको कोई सबसे ज़्यादा जानकारी देता है तो कौन देता है? मेगास्थनीज देता है। याद रखिएगा मेगास्थनीज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये उसके कोर्ट में रहा करता था, सात साल तक चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में भी रहा था। अब कहते हैं कि over a period of time मौर्यस ज़्यादा नहीं चल पाए और फाइनली मौर्यस का डिक्लाइन होता है। सो, जब मौर्यस का डिक्लाइन हुआ यू विल फाइंड कि जो आखिरी किंग था पुष्यमित्र शुंग, उसको मार दिया जाता है by Brihadratha. Sorry last king था बृहद्रथ, uh, उसको मार दिया जाता है बाय पुष्यमित्र शुंग। पुष्यमित्र शुंग ये इनका सेनापति था और पुष्यमित्र शुंग कहते हैं कि he was a Brahmin guy and being a Brahmin guy उसने फाइनली uh, अगर आप देखोगे तो फिर से ब्राह्मणिज्म को रिवाइव किया। अब ऐसा क्यों किया? तो अशोक को मैंने आपको बताया कि Ashoka adopted Buddhism over a period of time. कब उसने बुद्धिज्म को अडॉप्ट किया? कि जब उसने कलिंग के ऊपर आक्रमण किया, जब उसने कलिंग के ऊपर आक्रमण किया तो उसको है ना बहुत ही रिमोर्स फील हुआ, उसको बुरा लग गया कि यार मेरे से क्या हो गया। एंड बिकॉज उसने कलिंग के ऊपर आक्रमण किया, he converted to Buddhism under the leadership of Upagupta. Upagupta used to be a Buddhist saint and a Buddhist monk, जो जो अशोक को कन्वर्ट कराते हैं बुद्धिज्म के अंदर। And later on you will find कि अशोक थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल की भी रचना करेगा। तो मैंने आपको थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल के बारे में ऑलरेडी बता दिया है कि थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल का इंपॉर्टेंस क्या था, ये कैसे उभर के आई और कौन-कौन लोग ये थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल के साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। So mainly you will see कि अशोक ने जब थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल की, उसके बाद बुद्धिज्म का फैलावा बहुत हो गया। अब बहुत लोग कहते हैं कि Brahmins did not like that और उसके कारण पुष्यमित्र शुंग ने मार दिया। खैर Shunga was just a trigger, but there were other reasons behind that. एक तो थे इनके वीक किंग्स, इनके राजा बहुत कमजोर हुआ करते थे, इंक्लूडिंग uh, अगर आप देखोगे तो uh, मैं ये कह सकता हूँ कि ये फाइनेंशियली बहुत वीक हो गए थे एंड बिकॉज फाइनेंशियली ये वीक हो गए थे दे कुड नॉट सर्वाइव और इनका डिक्लाइन हो जाता है, ठीक है। मौर्यस को याद रखते हैं मेनली आर्ट एंड कल्चर के अंदर। आर्ट एंड कल्चर का एक अलग से सेशन ले लूंगा, बट ये जो आपका रॉक का जो आर्किटेक्चर है बहुत ही अद्भुत है, आपको इसके बारे में भी थोड़ा बहुत चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। मौर्यस का डिक्लाइन हुआ, इंडिया पॉलिटिकल डिसइंटीग्रेशन की तरफ चला जाता है। ये पॉलिटिकल डिसइंटीग्रेशन कैसे चला, किस तरह से चलता है, उसको हम लोग आगे देखने की कोशिश करेंगे। हमने ऑलरेडी एक बहुत ही डीप अंडरस्टैंडिंग के साथ uh, समझने की कोशिश किया है कि किस तरह से इंडिया का uh, जो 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 सोशियो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट मौर्यन एम्पायर के बाद चलता है। अब जो भी होगा वो आपका पोस्ट मौर्यन इंडिया की तरफ हिस्ट्री को लेके जाएगा, ठीक है। अब पोस्ट मौर्यन इंडिया कैसे चलता है उसको मैं आपको थोड़ा बहुत समझाता हूँ और उसमें फर्दर डेवलपमेंट कैसे हुआ वो भी आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। अब देखो पोस्ट मौर्यन इंडिया में क्या होता है समझा देता हूँ।
पोस्ट मॉडर्न इंडिया आपका इस तरह से आगे चलता है। कैसे आगे चला? तो मेनली अगर आप देखिए पोस्ट मॉडर्न इंडिया में आपकी पॉलिटिकल, सोसाइटल, इकोनॉमिकल कंडीशंस बदल गई। क्यों? क्योंकि ये मगध वाला रीजन है, this is the area of Magadh. यहाँ पे आपकी दो डायनेस्टी पावर के ऊपर आएगी, एक तो शुंग डायनेस्टी और शुंग के बाद कौन सी आएगी? कण्वा डायनेस्टी। कौन सी? शुंग डायनेस्टी, और शुंगा के बाद दूसरी कौन सी आती है? कण्वा डायनेस्टी। दूसरा पोस्ट मॉडर्न इंडिया के अंदर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको खारवेल करके एक राजा मिलेगा जो उड़ीसा के अंदर पावर के ऊपर आता है, कलिंग में। दूसरा आपको यहाँ साउथ इंडिया के अंदर डेक्कन के अंदर सातवाहन डायनेस्टी मिलती है इन द डेक्कन रीजन, ये अपने हिसाब से पावर के ऊपर आता है। और तीसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट मेनली अगर आप देखिएगा तो पोस्ट मॉडर्न इंडिया में आपके भारत के ऊपर कंटिन्यूसली फॉरेन इन्वेजन्स हुए। ये फॉरेन इन्वेजन्स में आपको चार डायनेस्टीज मिलेगी, Indo Greeks, Scythians, Parthians and Kushan. And finally down south अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो आपको तमिल लिटरेचर का डेवलपमेंट मिलेगा और तमिल लिटरेचर के अंतर्गत आपको संगम एज का भी एक पर्सपेक्टिव मिलता रहेगा। ठीक है, तो इतना पॉइंट हम लोग पोस्ट मॉडर्न इंडिया के अंदर पढ़ेंगे। और ये पोस्ट मॉडर्न इंडिया चलता है mainly from the period of I would say करीबन 200 बीसी से लेके 300 सीई तक का पीरियड। उसके बाद करीबन 320 सीई तक आते आते फाइनली गुप्ता एज पावर के ऊपर आता है। ये गुप्ता एज कैसे पावर के ऊपर आया, किस तरह से ऊपर पावर के ऊपर आता है, उसको मैं आपको नेक्स्ट सेशन के अंदर आपको कंटिन्यू कराऊंगा। हम लोग यहाँ पे ही ये, ये जो सेशन है उसको कंक्लूड करने की कोशिश करता है। ठीक है।